कि सबी सम्मानित सजलों, मंच पर बैठे हुए मेरे साथ सबी आधरणिय विद्धुजन मैं आप सब को इस बात के लिए आभार व्यत्थ करना चाहता हूँ कि आज आप सब मेरा व्याख्यान सुनने के लिए यहाँ इतने बड़ी संख्या में उतस्तित हुए मैं व्याख्यान के पहले टाना के माहेशोरी मंडल का विया भर व्यत्थ करना चाहता हूँ जिनोंने इस व्याख्यान को आयोजित किया और इस व्याख्यान के आयोजन में जिस भी साथी ने, जिस भी व्यत्थी ने जैसी भी मदद की है उस सब के में मैं उनको धन्यवा देना चाहता हूँ आज के इस व्याख्यान में थोड़ा सा हमारे देश के सामने फाल मैं खड़ी हूई एक राजने तिक चलोगी की बात जादा कहूँगा सामने रूप से मैं जब व्याख्यान देता हूँ तो उसमें आर्थिक मुद्वे की बात में पहले करता हूँ आज इस व्याख्यान में मैं राजने तिक संप्रोगता के मुद्वे की बात पहले करूँगा और व्याख्यान के पहले मैं आपसे निवेदन करना चाहता हूँ कि मेरा व्याख्यान खत्मोने के बाद का जो कारिक्रम होगा उसमें हम सब लोग यहां स्थामुह कुरूप से संकल पलेंगे सौगंद गुधी का कारिक्रम होगा तो आप से मेरा नुवेदन ये है कि व्याख्यान के अंप में बिना संकल पीए हुए बिना सौगन्ज विधी के कारिकरम को पूरा किये हुए आप नहीं से कोई यहां से जाएगा नहीं संकल विधी का कारिकरम मुश्किल से एक मिनट में पूरा हो जाएगा और वो संकल क्या लेना है और क्यों लेना है यो मेरे व्याक्ष्यान के विशे में मैं आपसे कहने की कोशिश करूगा जेश के सामने जो चुनोतियां खड़ी हुई है आज़बी के पचास साल में आर्थिक चुनोतियां हैं फिर राजने तिक चुनोतियां हैं और सांस्क्रितिक चुनोतियां भी हमारे सामने हैं अबी हाल में जो राजने तिक चुनूंती हमारे देश के सामने पैदा हुई है उसके बारे मैं आप से कुछ कहना चाहता हूँ पिछले लगभग दो सप्ताह पहिए लगभग दो सप्ताह पहिए भारत के वेज्ञानिकों ने पांच आनवित परिक्षन किये और यह जो पांच आनवित परिक्षन हुए जमीन के अंदर बहुत ही सफलता पूर रख हुए तो सबसे पहले तो मैं आप सब की तरफ से उन सभी वेज्ञानिकों के बढ़ाई देना चाहता हूँ जिनोंने यह पांच सफल आनवित परिक्षन करके भारत को अंदर राश्क्रिय परिधर्श में एक अच्छे स्थान पर नेजातर ख़़ा किया हमारे देश के वेज्ञानिकों ने यह जो पांच सफल आनवित परिक्षन की इसके बाद की गुर्भटना यह है कि अमरीका ने हमारे देश के उपर आर्थिक पावंदी लगा दी है अमरीका ने हमारे उपर आर्थिक पावंदी लगाई है उसके साथ साथ जापान ने भी लगा दी तो जापान और अमरीका जैसे देशों द्वारा लगाई गई आर्थित पाबंदी और भारतिय वैज्ञानिकों द्वारा किये गई पांच सफल आणविक परिक्षन इन ही दो प्रशनों के विश्लेशन को आपके बीज रखने की कोशिश कर रहा हूँ अमरीका को कौन सी परिशानी है जब हमारे देश के वैज्ञानिकों ने ये परिक्षन की है अमरीका की तक्लीफ क्या है कि उसने भारत पर आर्थित पाबंदी लगाने की बोचना की है तकलीफ अमरीका की ये है कि भारत के वैज्जानिकों ने जब ये पाँच आनविक परिक्षण के तो इससे सिद्ध हुआ है कि भारत के वैज्जानिक ना सिर्फ आनविक परिक्षण करके आनू बम बना सकते हैं बनके हाईवोजन बम भी बना सकते हैं और आप सब जानते हैं कि आणू बम से हजारों गुना ताकतवर हाइडोजन बम होता है तो हमारे वैज्ञानिकों ने जो तीन परिक्षण किये थे वो हाइडोजन बम बनाने के लिए थे और दो परिक्षण जो किये थे वो आणविक बम बनाने के लिए थे अमरीका को तक्रीफ इस बात की है कि भारत सरकार ने ये जो पांच परिक्षण कर लिए हैं और भारती वैज्ञानिकों ने इनको सफल्का पूर वब्बूरा किया है तो अब भारत स्वावलंबी हो जाएगा और भारत अगर हाइडोजन बम बना लेगा अनो बम बना लेगा तो अमरीका जैसे देशों से खरीबने की हमको जरूरत में पड़ेगी तो अब हम अमरीका के पास नहीं जाएंगे कभी बम खरीबने के लिए तो अमरीका को तकलीफ इस बात की है कि अगर भारत जैसे देश उनके पास बम खरीदने के लिए नहीं जाएंगे तो अमरीका के हत्यार और बम बिगना बंद हो जाएंगे और उनकी दुकान कुछ ठंडी पर जाएगी क्योंकि अमरीका दुनिया में सबसे बड़ा व्यापारी है जो बम बनाता है और हत्यार बेचता है तो एक तो उनकी तकलीफ और परिशानी ये है दूसरी अमरीका के राश्ट्रपती विल क्लेंटन को परिशानी ये है कि भारत के वैज्ञानिकों ने ये जो पांच परिक्षण किये इसकी जानकारी उनको नहीं दें पाई अमरीका के दो-दो सैटलाइट भारत में लगे हुए हैं जो रात दिन भारत की जासूसी करने का काम करते हैं अमरीका के हजारों सियाईए के एजेंट भारत में घूनते हैं जो हर दिन हमारे देश की महतुकू जानकारियों को अमरीका भीजने का काम करते हैं तो हजारों सियाईए के एजेंट और अमरीका के दो-दो सैटलाइट ये पता नहीं लगा सके कि भारत के वैज्ञानिक पोखरन में क्या करने जा रहे है और जब यहाँ आणविक परिप्षण हो गए तो उसके बाद अमरीका के सेटलाइट ने अमरीका के वैज्ञानिकों को सूचना ये जी तो इक पोखरन में धर्ती कंप हो गया है भूकंप हो गया है तो जब यहाँ से अमरीकी सेटलाइटों ने ये जानकारी भोजी कि पोखरन में धर्ती कंप हुआ है भूकंप हुआ है तो अमरीकी वैज्ञानिक चादरतान के सोग है दर्थी कम्प तो होते ही रहते हैं भूकम तो होते ही रहते हैं लेकिन जब प्रदान मंत्री ने घोशना की कि पोखरन में धर्थी कम्प नहीं हुआ है हमने आणविक परिक्षन किये हैं तो अमरीकी राश्च्रपती की नीध हराम हो है और उन्होंने खुले आम C.I.A. को डा करते हैं और आपको जिन्मेदारी दी हुई थी भारत की एक एक गद्विदी की जानकारी देने के लिए और आप सब के सब फेल हो गए भारत के वैग्जानिकों ने इतने सफलता पूर वक परिक्षन की तो अमरीका को तकलीफ ये है कि उनको जानकारी नहीं हुई और हमारे वग्जानिकों ने पांच परिक्षन कर लिये तो शायद ऐसा लगता था कि हम अगर अमरीका को बता के करतें तो शायद उनको संतोश रहता है तो विल क्लिंटन को ये कहने का मौका नहीं मिलता कि हमको माहिती नहीं थी हमको जानकारी नहीं थी एक तीसरी बात और है इसके तीसरी बात ये है कि अमरीकी सरकार को अब डर इस बात का लग रहा है कि भारत ने अगर ये बम बनाना शुरू कर दिया और अंतर राश्ट्री बाजार में बेचना शुरू कर दिया हाइडोजन बम बेचना शुरू कर दिया अनू बम बेचना शुरू कर दिया तो हमारे देश के वैग्यानिक जब एक बं तयार करते हैं तो उसमें मुश्किल से एक करोर रुपई का खरचाता है और अमरीका में यही बं जब तयार किया जाता है तो उसमें करोरों डॉलर का खरचाता है तो अमरीका द्वारा तैयार किये गए बम का खर्चा बहुत ज़ादा है भारत के वैग्जानिकों द्वारा तैयार किये गए बम का खर्चा बहुत कम है तो अमरीकी सरकार को अब ये लग रहा है कि कहीं भारत के वैज्ञानिकों ने और भारत की सरकार ने एक नई नीपी अजर बना दी कि जिस तरह से अंतराश्वी बाजार में अमरीका की कमपनिया हतियार बेचती हैं अमरीका की कमपनिया बम बेचती हैं जैसे ही भारत की तरफ से हत्यार बेचे जाएंगे, बम बेचे जाएंगे, तो अमरीकी धंडा ठप हो जायेगा, क्योंकि हमारे बम बहुत सस्ते हैं, बहुत अच्छे हैं, अमरीकी बम बहुत नहीं रहे हैं और बहुत अच्छे हैं, इसकी कोई गारंटी नहीं है एक और मिश्किल है अमरीका की, अमरीका अरसल दरसल तबसे परेशान है जब से हमारे देश में पूना के सीबेक के वैग्यानिकों ने सुपरकंप्यूटर बनाया परम 10,000 परम 10,000 पहले हमारे देश के पूना के वैग्यानिकों ने परम बनाया सुपरकंप्यूटर बनाया फिर उसके बाद परम 10,000 बना दिया तो बिना अमरीकी कमपनियों के मदद के परम बनाया था वैज्जानिकों ने और बिना किसी अमरीकी और विदेशी कमपनी के मदद के परम दसजार नाम का सुपरकम्प्यूटर भी बना है ये परम दसजार के इस तरका जो सुपरकंप्यूटर हमारे वैग्यानिकों ने बनाया ये एक नहीं बारे बनाये है अमरीका जापान के बाद दुनिया में अब हमारा तीसरा नंबर है जो हम इस तरके सुपरकंप्यूटर बना सकते हैं और बेच सकते हैं हमारे वैग्यानिकों ने जो सुपरकंप्यूटर तयार किया है उसकी लागत उसकी कीमत बहुत कम है यही सुपरकंप्यूटर जब अमरीका में तयार होता है तो हमारे वैग्यानिकों ने जितने दाम पर बनाया है उसका कम से कम तीन गुनादाम अमरीका में लगता तो अमरीकी सरकार को तब से परिशानी बढ़ गई है कि भारत के वेग्यानिकों ने बिना अमरीका की मदद के परम बनाया फिर बिना अमरीका की मदद के परम दसजार बना लिया फिर बिना अमरीका की मदद के परम एक लात भी बनाएंगे परम दस लात भी बनाएंगे और लगातार हम स्वावलम भी होते चले जाएंगे तो फिर अमरीका को कौन पूछेगा और हम अगर उनको नहीं पूछेंगे तो उनकी चौदराहट कम हो जाएगी उनकी जादा यहीं कम हो जाएगी तो उनकी तक्लीफ कुछ इस तरह की है अन्निता इस अमरीकी सरकार को ये बात कहने की नैतिक हिम्मत कैसे हुई कि वो भारत सरकार को कहे कि आपने ये अनू बम का परिक्षण क्यों किया हमारे देश के वैग्यानिकों ने ये अनू बम का परिक्षण जमीन के अंदर किया जानते हैं क्यों क्योंकि जमीन के ऊपर अनू बम का परिक्षण करने से नुकसान बहुत होता है और लाखों लोग मर जाते हैं जमीन के उपर जब आणू बम का परिक्षण किया जाता है तो उससे रेडियेशन इतना तेज होता है विकिरन इतना जादा होता है कि उससे लाखों लोग मर सकते हैं और वर्षों वर्षों तक उसका असर रह सकता है इसलिए हमारे वैग्यानिकों ने ये पांचों के पांचों पर इच्छड जमीन के नीचे किये जमीन के उपर नहीं किये कभी भी ताकि किसी को नुकसान ना होने पाए और नुकसान भी कितना हुआ है पोकरन नाम के गाओं में दो किसानों के घर की दीवार चटक गई है फूटी नहीं है बीच में से दरार पड़ गई मुझे बहुत खुशी हुई जब उन दोनों किसानों से टेलिविजन पे इंटरव्यू लिया गया और पूचा गया कि आपके घर की दीवार चटक गई है तूट भी सकती है गिर भी सकती है तो उन दोनों किसान भायों ने जवाब दिया कि मेरे घर की दीवार अगर गिर जाएगी तो दुवारा बन जाएगी लेकिन मेरे राश्क का संवान तो हुचा हुआ इतनी बुद्धिमानी की बात, इतनी बुद्धुमता की बात हमारे देश के दो साधरण किसानों ने करी वो हमारे देश के बहुत सारे बेवकूफ नेता नहीं कर रहे हमारे देश में कुछ ऐसे बेवकूफ नेता हैं ये कह रहे हैं कि गलत समय पर परिक्षन किया तो पूछिए कि सही समय कौन सा था फिर मुझे भी लगता है कि भारत सरकार ने थोड़ा गलत समय पर परिक्षन किया लेकिन मैं क्या मानता हूँ कि ये परिक्षन होना चाहिए था जिस दिन पाकिस्तान में गौरी मिसाईल का टेस्ट किया था ठीक उसके अगले दिन हो जाना चाहिए था परिक्षण के बाद ततकाल एक सर्वेक्षण किया गया तो सर्वेक्षण के नतीजे ये आए कि 92% लोगों ने कहा थी ये बहुत अच्छा हुआ है पांच प्रतिशत लोगों ने कहा कि उनको कुछ नहीं मालूम है और बाकी कुछ ये दो या तीन प्रतिशत लोगों ने ये कहा कि ये ठीक नहीं हुआ है तो 92% लोग इस देश में जो उटसाह दिखा रहे हैं जो गुद्धुलानी उन्होंने दिखाई है वो हमारे देश के बहुत सारे नेताओं से लिखने में नहीं आ रही है और एक गलत तरह का प्रचार पूरे देश में शुरू हो गया है और शायद आपके मन में भी उस प्रचार से कुछ प्रशन पैदा हुए होगे जैसे आजकल एक बहुत बड़ा प्रशन है रोज अख़ारों में चर्चा है कही न कहीं कोई न कोई लेख लिख देता है और कहीं न कहीं किसी न किसी नेता की कोई टिपणी आ जाती है तो इस तरह की टिपणी आ रही है अभी तो तीन दिन पहले में चौक गया जब आंदर प्रदेश के मुख्यमंत्री चंदरवावू नायगू ने ये कह दिया कि इस परिक्षण के बाद अमरीका द्वारा लगाई गई आर्थिक पावंदी का बहुत जादा नुकसान हमारे देश को होने जा रहा तो मुझे लगा कि ऐसी गलत वयानी पूरे देश में हमारे देश के दिन्मेदार नेता कर रहे है तो बादी साधरान लोगों का दिख ब्रहित होना बहुत स्वाभविक है तो मैं आज आपको इसी प्रशु पर गंबीरता से कुछ कहने के लिए आया हूँ कि अमरीका ने जो हमारे उपर आर्थिक पाबंदी लगाई है उसका क्या नुकसान होने जा रहा है हमको और अमरीका ने कितनी आर्थिक पाबंदी हमारे उपर लगाई है अमरीका में एक कानून है सन 1994 का बना हुआ है और 1994 का बना हुआ जो अमरीका का कानून है उसमें ये है कि अगर कोई देश आर्थिक परिक्ष, वो अंग परिक्षण करता है तो अमरीकी सरकार उस देश को अपने देश में से जाने वाली आर्थिक मदद बंद कर सकती है, रोक सकती है तो अमरीका की सरकार हमारे देश को कितनी आर्थिक मदद देती है एक साल में जो वो रोक सकते इस आर्थिक पावंदी के तहरे उस कानून की जानकारी अभी मैंने की यूएस लॉज जो 1994 मौनों ने सेनेट में पारिख किया था उस कानून के तहट अमरीका सिर्फ इत्वी पावंदी लगा सकता है कि भारत सरकार को वो प्रतिवर्ष जो आर्थिक मदद देते हैं जो एड़ देते हैं वो उसको रोक देंगे तो कितनी मदद देता है अमरीका हमको एक साल में हमारे देश में केंद्र सरकार के 40 लाख करमचारी हैं तो केंद्र सरकार के जो 40 लाख करमचारी हैं उनकी अगर एक एक दिन की तनखा एकठी कर ली जाए चालीस लाख केंद्र सरकार के करमचारीों की एक दिन की तनखा तो वो उतना ही पैसा है जितना अमरीका द्वारा आपको एक साल में आर्थिक मदद दी जाती है तो अमरीका द्वारा दी गई एक साल की आर्थिक मदद अगर हमको रुक गई तो क्या हमारे देश के 40 लाग केंडर सरकार के करमचारियों में इतनी शक्ति नहीं है कि वो एक दिन की तंखादान कर दें अपने इस देश के लिए इस नाश्र के लिए तो आपके बन में आये यह तो बहुत आसान काम है और है भी सच में है और ये काम शुरू हो गया हमारे देश में इस्टेट बैंक ओफ बीकानेर और जैपुर नाम की एक बड़ी बैंक है उसके करमचारियों ने अभी कुछ दिन पहले एक मीटिंग की और उस मीटिंग में उन्होंने ये फैसला किया कि अमरीका द्वारा आर्थिक पाबंदी जो लगाई गई है भारत के उपर इस आर्थिक पाबंदी का विरोध करने के लिए इस्टेट बैंक ओफ बीकानेर और जैपुर के पूरे देश में जितने करमचारी हैं वो सब के सब एक दिन की तंखा दान करेंगी तो मैं आपकी तरफ से उन सभी करमचारीयों को बढ़ाई देना चाहता हूँ जिनों ने ये कदम उठाने का फैसला किया और अभी कुछ दिन पहले में पूना में था तीन चार दिन पहले तो पूना में मेरा एक जाहिर व्याठ्चान हुआ था और उस जाहिर व्याठ्चान को फूना के एक बैंक में आयोजित किया था उस बैंक का नाम है जनता सहकारी बैंक तो जनता सहकारी बैंक के करमचारी मेरे व्याठ्चान में मेरे सामने बैठे हुए थे मेरे साथ मंच पर उनके मैनेजर्स बैठे हुए थे तो मैंने उनको कहा उधारा देते हुए कि अगर स्टेट बैंक, बीकानेर एंड जैपुर के करमचारी अपने एक एक दिन की तंखा दान कर सकते है तो जनता सहकारी बैंक के करमचारी क्यों नहीं कर सकते है तो आपको बताते हुए मुझे बहुत खुशी है कि उसी छुण जनता सहकारी बैंक के सभी करमचारी ने हाथ उठा कर इसका समर्थन किया कि हम भी अपने एक एक दिन की तंखा प्रधान मंत्री कोश में दान करेंगे ताकि इस देश की सरकार के सामने आर्थिक पावंदी का कोई असर ना आने पाए तो अगर सारे देश के केंदर करमचारी इसी फैसिये को लगातार आगे बहाते चले जाएंगे तो चालीस लाग केंदर सरकार के करमचारीों के एक एक दिन की तंखा अगर इकटी कर ली जाएगी और देश के किसी काम में लगा दी जाएगी तो अमरीका द्वारा दी गई आर्थिक मदद की परपाई हो जाएगी उसकी पूर्ती हो जाएगी अब प्रशन आता है जापान हमारे उपर कितनी आर्फिक पावंदी लगा रहा है जापान की सरकार में हमारे उपर आर्फिक पावंदी लगाने की गोशना कर घूँ है तो मैं आपको एक दूसरी छोटी सी जानकरिदेना चाहता हूँ कि जापान द्वारा भारत सरकार पर लगाए गई आर्थिक पावंदी का भी जवाब हमारे पास है आप सब जानते हैं हमारे देश में एक करूर लोग इंकम टेक्स देने वाले हैं साल बर तो ये एक करूर लोग जो साल बर में इंकम टेक्स देते हैं अगर ये स्वेक्षा के साथ एक टका इंकम टेक्स बढ़ा कर अगर दे देंगे एक करोण लोग इस साल तो भारत सरकार को जापान से जितनी आर्थिक मदद लेती है उसकी पूरी बरबाई हो जाएगी तो एक करोण इंकम टेक्स पहरी अगर एक टका टेक्स बढ़ा कर देंगे जितना वो दे रहे हैं उसमें फिर्फ एक टका बढ़ा दें तो हमारे पास इतना पैसा हो जाएगा कि जापान द्वारा लगाई गई आर्थिक पावंदी का भी हम पूरी तरीके से मुकावला कर सकते और तीसरी जानकारी मैं आपको देना चाहता हूँ यह बहुत खुशी की बात है कि हमारे देश के लोग जो विदेशों में रहते हैं जिनको हम नॉन रेजिडेंट इंडियन्स कहते हैं अनिवासी भारतिय कहते हैं उन सभी नॉन रेजिडेंट इंडियन्स लोगों के एसोसियेशन ने ये गोशना की है कि वो इस साल भारत सरकार को 15 अरव डॉलर अपनी सरफ से दान करने जा रहे हैं तो ये 15 अरव डॉलर एतना पैसा है कि अमरीका और जापान द्वारा लगाई गई आर्सिक पाबंदियां अगर 5 साल तक चलती रहें तो भी भारत सरकार को कोई तकलिफ होने वाली नहीं है ये सब बाते मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ ताकि हमारे देश के कुछ बेवकूफ नेताओं द्वारा दी गए बयानों से आप ब्रमितना हो जाए कुछ नेताओं ने ये जो कहना शुरू कर दिया है कि देश को बड़ा भारी नुकसान हो जाएगा गलब समय पर ये परिक्षा हुआ है इस बात से धवराने की कोई जरूरत नहीं है हम इस पूरे के पूरे आर्फिक नुकसान की भरपाई करने में सक्षम है और अभी बहुत सारा ऐसा इलाका बाकी है जिसका जिक्र मैंने आपसे नहीं किया है उधारण के लिए आप सब जानते हैं हमारे देश में इस समय लगबग 20 लाक छोटे छोटे कार खाने हैं Small Scale Industries हैं पूरे देश में लगबग 20 लाक एक दिन में हिताब लगा रहा था कि हमारे देश में लगब दियोग कहते किसको है Small Scale Industry कहते किसको है तो सरकार के आख़ों के अनुसार जिस कार खाने में तीन करोर रुपए का उतपादन होता है एक साल में उसको हम Small Scale Industry कहते हैं तो तीन करोर रुपए का उतपादन करने वाले हमारे देश में 20 लाख कारखाने हैं तो कुल उत्पादन कितना बैचता है 20 लाख इंटू 3 करो 20 लाख गुणा 3 करो अभी आप कैल्कुलेशन करना शुरू करिए तो 0 लगाते चले जाएंगे आप तो एक दिन में सोच रहा था कि अगर ये सारे के सारे कारखाने अपने एक एक घंटे का उत्पादन एक दिन का भी नहीं एक एक घंटे का उत्पादन अगर राष्ट की कोशनी दान कर देंगे तो 15 साल की आर्थिक पाबंदी का इलाज हमारे पास है इसलिए इस बात की चिंटा करने की कोई जरूरत नहीं है कि अमरीका ने हमारे उपर आर्थिक पाबंदी लगा दिय तो हमारे देश का क्या होगा कुछ भी नहीं होने वाला है बल्कि इसका उल्टा मैं देख रहा हूं कि अमरीका और जापान द्वारा लगाई गई आर्थित पावंदियां हमारे देश के रास्ट्रिय स्वाविमान को जगाएंगी जो इस देश में वर्षों वर्षों से मरत प्राय हुग गया थी वो रास्ट्रिय स्वाविमान अगर हमारा जगेगा राश्ट्रिय सम्मान अगर हमारा जगेगा तो हम इन सभी पावंदियों का डट कर मुकाबला कर सकेंगे और ऐसी किसी भी चुनोंती से लड़ने में हम सक्षम हैं हम गए गुजरे नहीं हैं और इन सब बातों का संदेश अमरीका पहुँचेगा तो उनको भी ये समझ में आएगा कि भारत वो नहीं है जो इराख है इराख के उपर अमरीका ने आर्थिक पाबंदी लगा रखी और इराख की हालत उन्होंने बहुत खराब कर दी तो इराख जैसे देश पर अमरीका ने आर्थिक पाबंदी लगाई है सूडान लीबिया जैसे देशों पर अमरीका ने आर्थिक पाबंदी लगाई है इरान जैसे देशों पर अमरीका ने आर्थिक पाबंदी लगा रखी है खीवा जैसे देशों पर अमरीका ने आर्थिक पाबंदी लगा रखी है तो इन तमाम देशों पर अमरीका ने आर्थिक पाबंदी लगाई है निकारागुआ नाम का एक देश है वहाँ पर अमरीका ने आर्थिक पाबंदी लगाई है तो इन सारे देशों पर अमरीका ने जो आर्थिक पाबंदी लगाई है तो उन देशों की हालत थोड़ी खराब है लेकिन भारत इरान नहीं है भारत इराथ नहीं है भारत निकारागुआ नहीं है भारत ऐसा कोई भी देश जैसा नहीं है जैसे ये देश है तो अमरीका को इस बात का एहसास और अंदाजा हो जाना चाहिए कि भारत वैसा देश नहीं है जैसा वो समझ कर बैखा हुआ है तो इसलिए अमरीका या जापान द्वारा आ लगाई गई आर्थिक पाबंदी का हमारे देश की अर्थ विवस्था पर एक भी पैसे का वुपरी कसर नहीं डालने वाना है बशर्ते कि हम हमारे राष्ट्रिय स्वाविमान को पीछे हटने न दें तो हमारे देश के लिए ये एक अच्छा सुनहरा मौका बनने वाला है आप सब जानते हैं जब किसी दूसरे देश का आक्रमन होता है किसी देश पर तो राश्ट्रीय साविमान पैदा होता है और सारे लोग जाती भूलकर, धरम भूलकर, पंत भूलकर, संप्रदाय भूलकर एक तरह की भाशा बोलते हैं जैसे आज बोल रहे हैं मुझे बहुत खुशी हुई यह जानकर अभी कुछ दिन पहले पूना में मेरे जाहर वे अख्यान में कुछ लोगों ने इस बात का विरोध करने के लिए अमरीका का विरोध करने के लिए सिटी बेंक के कार्ड सरेंडर कर दी पूना में 25 से जादा नोजवानों ने भरे जाहर वे अख्यान में सामने से आकर सिटी बैंक के कार्ड खाल कर फेग दी और का कि राजी भाई इस अमरीका द्वारा लगाएगी आर्थिक पाबंदी का ये जवाब हमारे पास है कि हम अमरीका की सिटी बैंक की कोई भी सेवाए नहीं लेंगे और उन 25-25 भाई ओने जो सिटी बैंक के कार्ड सरिंढर किये है उसके बाद पूना में एक लखर जैसी चली है और अगले 28 माई को पूना में मैं एक रैली करने जा रहा हूँ उस रैली में कम से कम पाँच सो से एक हजार दूसरे भाई अपने सिटी बैंक का कार्ड सरेंडर करने जा रहे ऐसा ही एक भाई है जो धर्म से संप्रदाय से मुसल्मान है और उसमे सिटी बैंक के चीफ एक्ज Tapi्टिव आफीसर यहां जो बंबली में बैठता है उसको चिट्वी लिखी और उसमे कहा है कि मेरा जितना Switch Deposit सिटी बैंक में है वो सम्मुझे वापस लेणा है तो City Bank के Chief Executive Officer ने उस भाई को कहा कि अगर आप समय के पहले अपना fix deposit निकालेंगे तो आपको interest नहीं मिलेगा आपका सारा interest ढूब जाएगा तो उसने जवाब दिया भाड में जाए आपका interest और आप वो ले लीजे मुझे मेरा muldन वापस कर दीजे तो ना जाती होती है ना धर्म होता है ना संपरदाय होता है जब देश के सामने कोई संकट खड़ा होता है तो लोग अपने सारे जाती धर्म संपरदाय के भेदों को भूम कर एक साथ राष्ट के साथ खड़े हो जाते है वही समय हमारे देश के सामने आया है और वो एक लहर पूरे देश में चल भी रही है इसलिए अमरीका द्वारा लगाई गई आर्थिक पाबंदी का एक भी पैसे का असर भारत की अर्थ व्यवस्था पर और भारत की किसी भी मीती पर पढ़ने नहीं जा रहा है इसके दूसरी तरफ एक दूसरी बात मैं आपसे और कहना चाहता हूँ कि अमरीका ने ये कहा कि भारत सरकार ने ये गलत किया है तो प्रश्न ये उटता है कि अमरीका को ये कहने की हिम्मत कैसे हुई क्योंकि हमारे वैग्यानिकों ने तो सिर्फ अब तक छे आनविक परिक्षण ही किये है पाँच अभी किये हैं एक 1974 में किया था तो हमारे वैग्यानिकों ने कुल मिलाकर छे आनविक परिक्षण किये हैं और सारे के सारे आनविक परिक्षण जमीन के नीचे किये 1974 में जो किया था वो भी जमीन के नीचे था और अभी जो हमने परिच्छों किये हैं वो भी जमीन के नीचे है तो हमारे सारे के सारे वेग्यानिकों ने अपने सभी आणविक परिच्छों जमीन के नीचे क्यों किये ताकि किसी भी आदमी की जान का नुकसान ना होने पाए हम तो हमारे हाँ चीटी मारने में भी पाप मानते हैं इसलिए किसी भी आदमी की जान लेना तो हमारे लिए और भी मुश्किल है तो ये जान बूच कर सारे के सारे परिच्छों जमीन के मेंचे किये गए क्योंकि बारत एक शान विप्रिये देश है हम शान विप्रिये हैं उसका ये सबसे बड़ा नमूना है हम अहिंसा वाले देश हैं उसका ये सबसे बड़ा नमूना है कि हम ये परिच्षण जमीन के अंदर किये इसके विप्री अमरीका ने जब अपना सबसे पहला आणविक परिक्षण किया था तो वो जापान के लोगों के उपर किया था 6 अगस 1945 को अमरीका ने अपना पहला आणविक परिक्षण किया था जापान के हिरोशिमा नाम के शहर पर और उसके ठीक तीन दिन के बाद अमरीका ने अपना दूसरा आणविक परिख्षण जापान के एक दूसरे शहर नागा साखी के ऊपर किया था 9 अगस 1945 को तो 6 अगस 1945 को जापान में बम गिराया था अनु बम गिराया था हिरोशिमा पर और 9 अगस 1945 को अमरीका में बम गिराया था नागा साखी पर तो 6 अगस्त 1945 को हिरोशिमा पर गिरा अमरीका गद्व का अनुबम और 9 अगस्त 1945 को नागा साथी पर गिरा अमरीका का अनुबम और उन दोनों अनुबम के गिरने के बाद साले 6 लाख जापानी तड़ब तड़ब कर मर गए इतना बड़ा अत्याचार अमरीकी सेनाओं ने जापान के उपर किया था और वो जो साड़े छे लाग जापानी तड़ब तड़ब कर मरे हैं उससे ज़्यादा कई गुना जापानी अब तक बरबाद हुए हैं उन दो परिक्षणों के कारव पिछले साल इसी वर्ष 30 जनवरी को बंबई में एक प्रदर्शनी हुई थी जापान की सरकार के वारा बंबई में वो प्रदर्शनी लगाई गई थी मैं उस प्रदर्शनी को देखने गया था मैं जनवरी के महिने में यहां था बंबई में तो उस प्रदर्शनी को देखने जब मैं गया था तो वो प्रदर्शनी जापान की सरकार के द्वारा लगाई गई वो प्रदर्शनी थी जिसमें उन्होंने फोटोग्रेफ्स के माध्यम से ये दिखाने की कोशिश की थी कि 6 अगस्त और 9 अगस्त थिरोशिमा और नाला साकी के उपर जो दो अंगभम गिराए गए थे उसका नुकसान जापान को क्या क्या हुआ है और उस प्रदर्शनी को लेकर जो जापनीज लोग आये थे उन जापनीज लोगों के साथ उन्हें से एक वेग्यानिक था मैंने जब कुछ बात करने की कोशिश की तो 15-20 मिनट मेरी उससे चर्चा हुई ज़ादा बात नहीं हुई तो उसमें बताया कि आज भी जापन में उन दोनों अनुबं का इतना बुरा असर है कि आज भी जापन में बच्चे विकलांग पैदा होते हैं उस इलाके में हिरोशिमा नागा साथी के इलाके में वो जैपनीज विग्यानिक मुझे बता रहे थे कि कुछ ऐसे बच्चे हमारे यां पैदा होते हैं जिनका सिर बहुत बड़ा होता है शरीर बहुत चोटा होता है कुछ ऐसे भी बच्चे होते हैं जिनका शरीर बहुत बड़ा होता है सिर बहुत छोटा होता है बहुत सारे ऐसे बच्चे पैदा होते हैं जो बच्चपन से ही सुन नहीं पाते देख नहीं पाते बोल नहीं पाते बहुत सारे ऐसे बच्चे होते हैं जो बच्चपन से जॉन डिस का कैंसर का बीमारी लेकर पैदा होते तो आज भी जापान के हजारों लाखों बच्चे उस मुरी घटना से प्रभावित हैं जो घटना आज से लगबख 55 साल पहले घटित होई थी उसका असर आज भी खतम नहीं हुआ है तो जिस अमरीका ने अपने दो आनम एक बम गिराकर साड़े छे लाख से जादा जैपनीज लोगों को मारा हो जिस अमरीका ने जापान की लाखों लाखों लोगों को पिछले 55 साल में बरबाद कर दिया हो अपने दो आनमी बम के कारण जापान की पीडियों को बरबाद कर दिया हो वो अमरीकी सरकार को ये चहने का अधिकार किसमें दिया कि भारत में ये पांच आनवे परिशन के होगी और इससे भी महतुकूर एक दूसरा प्रश्न है कि जब 6 अगस 1945 को ये अनू बम जिरा था 9 अगस 1945 को अमरीका द्वारा बम जिराया गया था तो उसके बाद एक संधी हुई थी और उस संधी में से युनाइटेज नैशन्स का जनम हुआ था और वो संधी किस बात की हुई थी दूसरे विश्युद में ये जो बरबादी आई थी इस बरबादी को देखकर बहुत सारे देशों के राश्क्रपती कांप गए थे दूसरे विश्युद में सबसे जादा बरबादी हुई थी जापान की दूसरे नंबर पर सबसे जादा बरबादी हुई थी फ्रांस की तीसरे नमबर पर सबसे ज़्यादा बरबादी हुई थी जर्मनी की और ऐसे तमाम देश्टों जो इस विश्व उद्ध में बरबाद हो गए थे तो इन सारे देशों ने आपस में समझोते किये थे और किस बात के समझोते किये थे कि हम कभी भी भविश्व में युद्ध नहीं लड़ेंगी फ्रांस की सरकार ने जर्मनी से समझोता किया कि फ्रांस की सेनाएं कभी जर्मनी पर आक्रमन नहीं करेंगी जर्मनी की सरकार ने फ्रांस से समझोता किया कि कभी भी जर्मनी की सेनाय फ्रांस पर आक्रमन नहीं करेंगी और ऐसे जितने बारे यॉरप के देश हैं जिनको हम Central European Countries कहते हैं मद्ध यॉरप ये देश कहते हैं ये बारे देश वही हैं जो अगले पाच्छे महिने के बाद एक Common European Market बनाने जा रहे हैं और सन 1999 के बाद उनका Common European Market जब बन जाएगा तो उसमें वो Common European करेंसी भी लाने जा रहे हैं यूरो डालर नाम की उनकी करेंसी आ रही है जन्वरी 1999 से और यूरो डालर नाम की जब करेंसी आ जाएगी किसी पर आक्रमा ना करने की कसम खाई दे और अमरीका का भी इन देशों के साथ एक समझोता है बारे देशों ने आपस में समझोता किया हुआ है यूद ना करने का लडाई ना करने का और अमरीका ने अलग से इन बारे देशों के साथ समझोता किया हुआ है युद्द ना करने का ललाई ना करने का तो प्रश्वी यह है कि इन देशों ने अपनी सुरच्छा तो कर ली अपनी विवस्था तो कर ली कि हम कभी आपस में युद्द नहीं लड़ेंगे और हम कभी एक दूसरे पर आक्रमा नहीं करेंगे क्योंकि युद्द में खर्चा बहुत होता है बर्बादी बहुत होती है नुकसान बहुत होता है फाइदा बहुत कम होता है और अमरीका ने भी इंगेशों के साथ समझता किया है युद्द नलने का लडाई ना करने का तब आपके मन न परशना सकता है कि तो क्या अमरीका चुप बैठ गया उस दिन से 1945 में दो अणों बम गिराकर यॉरप के देशों के साथ ये समझोता करके कि कभी युद्ध नहीं लड़ेंगे कभी हत्यारों का विवसाय नहीं करेंगे यॉरप के देशों की कमपनियों के साथ तो क्या अमरीका चुप बैठ गया है ऐसा नहीं अमरीका ने उस दूसरे विश्युद में शान्ती के समझोते के बाद दुनिया में 325 युद्ध कराए हैं गरीब देशों की जमीनों पर इन अमीर देशों ने तो आपस में समझोते किये हैं कि वो युद्ध नहीं करेंगे लेकिन उन्होंने एक ऐसी रणनीती भी बनाई हुई है कि वो आपस में कभी युद्ध नहीं करेंगे लेकिन गरीब देशों में हमेशा उसके लिए युद्ध होते रहेंगे क्यों होते रहेंगे जब ये शान्ती का समझवता चल रहा था तो उस समय फ्रान्स का एक राश्च्टुपती था उसका नाम था Charles Daugall तो Charles Daugall ने एक प्रश्ण उठाया था और नैतिक प्रश्न उठाया था उसुने उसने ये प्रश्ण उठाया था कि अगर हम बारे के बारे यूरपिय देश आपस में आक्रमन ना करने की संभी करते हैं हम बारे के बारे देश आपस में समझवता करते हैं कि कभी युद्ध नहीं करेंगे और अमरीका भी अगर इस संभी को मारने को तैयार है तो चार्ल्स दा गॉल ने प्रशू उठाया था कि फिर हम हतियार भी नहीं बनाएंगे हम हतियारों का धंडा भी बंद करेंगे क्योंकि जब हमको युद्ध करना ही नहीं है तो हतियार बनाने से फाइदा क्या बंदू के बनाने से फाइदा क्या बंबनाने से फाइदा किया और चारल्सто गौल बहुत इंटेलिजेंट आदमी था तो हो ये कहता था कि जतने रुपए में हम हत्यार बनाएंगे जतने धन्न में हम हत्यार बनाएंगे उससे बहुत कम धन्न में हम पूरे यॉपप की गरीबी दूर कर सकते है पूरे यॉर्प में जो असिक्षा है, जो असिक्षा फैली हुई है, उसको हम दूर कर सकते हैं, मजबूरों को रोजगार दे सकते हैं, लोगों को सामजित मियाय दे सकते हैं, वगरा वगरा ये सारी सुन्धाएं दे सकते हैं, अगर हम हमारे हत्यारों का उत्पादन कम कर दे या खतम कर दें तो जिस समय चार्जबा गौल ने ये सवाल उठाया था उस समय अमरीका का राश्टपती था उसका नाम था हैरी टुमेन तो हैरी टुमेन ने चार्जबा गौल को ये कहा था कि हम आपस में युद्ध नहीं करेंगे लेकिन हत्यार बनाना भी बंद नहीं करेंगे आप देखिए अमरीका का चेहरा कि युद्ध नहीं करेंगे वो आपस में सारे के सारे अमीर देश लेकिन हत्यार भी बनाना बंद नहीं करेंगे तो हैरी टुमेन ने क्या गोश्बा की थी हैरी टुमेन ने ये कहा कि हम हतियार बनाएंगे गरीब देशों में युद्ध करवाने के लिए माले गरीब देश मरेंगे वो आपस में युद्ध करेंगे उनमें हतियार बिचेंगे अमरीका के तो गरीब देशों में युद्ध होते रहेंगे, हत्यार बिकते रहेंगे, वहां के लोग मरते रहेंगे, वहां के लोगें को इसका नुकसान होता रहेगा लेकिन वो हत्यार अमीर देशों की कमपनियां बनाती रहेंगी और गरीब देशों में बेचती रहेंगी तो मैं आपको जानकर ही देना चाहता हूँ कि 1945 में युनाइटेग नेशन्स बन गया सारी दुनिया में शांती बगा कराने के लिए शांती की इस्थाफना करने के लिए सभी देशों ने हपस में समझोते करी है कि हम कभी युद्ध नहीं करेंगे लेकिन 1945 के बाद अमरीका ने दुनिया में 325 युद्ध कराए है गरीब देशों की जमीनों के और उन सारे के सारे युद्ध कराने के पीछे अमरीका का क्या स्वार्थ था अमरीका का उसमें एकी स्वार्थ था कि अमरीका खुद युद्ध नहीं करता है लेकिन अमरीका के हतियार सबसे जादा बनते हैं पूरी दुनिया में तो अमरीका के हतियार तभी भी केंगे जब दुनिया के दूसरे गरीब देशों में युद्ध होते रहेंगे तो दूसरे देशों में युद्ध होते रहें उद्देश ये था कि कभी भी दो देशों में आपस में युद्ध की इस्तिती नहीं प्रदा होने देगा ऐसी एक संस्था हम बनाएंगे बादचीत के मातनें से सारी समस्याओं का हल करेंगे लेकिन वो संयुक्त राश्र की संस्था पूरी तरह से फेल हुई जब अमरीका की कंपणियों ने उ मिरीकी सरकारों ने 325 युद कराये पूरी दुनिया में अपने हत्यारं को बेचने के लिए कुछ उदारन दूँ तो आपको याद आएगा यह अमरीका ही टी सरकार थी जिसमें युद कराया नौर्थ कोरिया साउथ कोरिया में साथ के दशक में कोरिया नाम का एक देश था इस देश को दो टुकडों में बाट दिया अमरीका ने उत्तरी कोरिया अलग हो दिया दक्षुनी कोरिया अलग हो दिया ये अमरीका ही था जिसमें जिद्ध कराया सूडान और लीबिया के बीच में ये अमरीका ही था जिसमें जिद्ध कराया एरान और एराग के बीच में ये अमरीका ही था जिसमें जिद्ध कराया वियत नाम में साथ से दशक में ये अमरीका ही था जिसमें युद्ध कराया चिली कोस्टारिका में ये अमरीका ही था जिसमें युद्ध कराये लेटिन अमरीकी देशों में ये अमरीका ही था जिसमें साउटीस तेशिया के तमाम दरीब देशों में सेकों युद्ध कराए हैं पिछले पचास साल के अंदर पच्पन साल के अंदर तो दुनिया के तमाम देशों में युद्ध कराना और अपने हत्यारों की विक्री कराना और उन हत्यारों की विक्री से दुनिया के करोनों लोगों की जान ले लेना और दुनिया के करोनों लोगों को खतम कर देना ये अमरीकी सरकार का सबसे बड़ा गंदा है और आपको जान कर ये आश्यर होगा कि अमरीका की जो टोटल एकॉनमी है आमरीका की जो पूरी की पूरी अर्थ विवस्था है, उस अर्थ विवस्था में एक साल का जो सकल राष्ट्री उत्पाद है, अमरीका का जो GDP है, जो gross domestic product है, उसका लगबग दो तहाई हिस्सा सिर्फ हतियारों की विक्री से आता है। माने अमरीकी सरकार की जो आमंदनी है उस आमंदनी का लगबग दो तहाई हिस्सा हत्यार की बिक्री से वो कमाते हैं सिर्फ एक तहाई आमंदनी उनकी दूसरे सामानों की बिक्री से वो कमाते हैं तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि सारी दुनिया में अशांती पैदा करने वाला अगर कोई देश इस समय है तो वो अमरीका है और हमेशां अमरीका ने बं बनाये हैं दूसरे देशों में लडाईयां करवाने के लिए अशांती करवाने के लिए जब कि हमारे वैग्जानिक पर आकरमन नहीं किया पिछले 5000 साल का इतिहास इस बात को बताता है और पिछले 5000 साल का इतिहास तो हमारा लिखित इतिहास है जब कोई भी एक ऐसा उधारन हमको नहीं मिलता अपने इतिहास में जब हमारे देश का कोई राजा दूसरे देश के राजा पर आकरमन करने के लि ये हमारे देश का सबसे बड़ा और ताकतवर राजा माना जाता है समराथ अशोग तो समराथ अशोग की सेनाए कभी भी किसी दूसरे देश पर आक्रमन करने के लिए नहीं गई समराट अशोग के बाद हमारे देश का जो दूसरा सबसे बड़ा ताकतवर राजा माना जाता उसका नाम था हर्श वर्धन हर्श वर्धन भी कभी नहीं गया कभी किसी दूसरे देश पर आक्रमन करने के लिए हर्श वर्धन के बाद हमारे देश का जो तीसरा सबसे बड़ा ताकत और समराथ माना जाता है जो था चंद्रगुप्त विक्रमादित वो भी कभी नहीं गया किसी देश पर आक्रमण करने के तो देश हजार साल का लिकिति पिहास भारत का ये बताता है कि हमारी सेनाए कभी भी किसी दूसरे देश पर आक्रमण करने के लिए नहीं गई हमारे देश में से साधू संत दूसरे देशों में गए धर्म का प्रचार करने के लिए संस्कृति का प्रचार करने के लिए लेकिन हमारी सेना कभी नहीं गई किसी दूसरे देश पर आकरमन करने के लिए हमारे देश के बड़े बड़े व्यापारी दूसरे देशों में गई व्यापार करने के लिए लेकिन हमारे व्यापारियों ने कभी भी किसी दूसरे देश को गुलाम नहीं बनाया जैसे की इस्ट इंडिया कम्पोनी के व्याक पारियों ने हमारे देश में किया तो इतिहास इस बात का गवा है और आज भी हमारी नीती वही है जो 1.5 हजार साल से है जो 5.000 हजार साल से है कि भारत कभी भी सामने से किसी दूसरे देश पर आक्रमा नहीं करेगा लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि भारत अपनी सुरक्षा विवस्ता के प्रतिला पर वार्वी हो जाए हमने कभी किसी पर आक्रमण नहीं किया लेकिन थर्ड सेंचुरी बीसी से लेकर तीसरी शतावदी ईसा पूर्व से लेकर सिकंदर के आक्रमण से लेकर और इस इंडिया कमपणी के जमाने तक भारत के उपर एक हजार से ज़्यादा आक्रमण हुए हैं परवेशी हमने कभी किसी पर आक्रमण नहीं किया लेकिन दूसरे देशों से हमारे देश के ऊपर एक हजार से ज़्यादा आक्रमण हुए है तो इन एक हजार आक्रमण से अपने देश की सुरच्छा को करने के लिए या अपनी अस्मिता बचाने के लिए राजने तिज्वस्ता बचाने के लिए शायद हमने कभी-कभी हिंसा की होगी लेकिन वो अपनी आत्म रच्छा में की थी हमने किसी दूसरे पर आक्रमन करके नहीं की थी तो भारत हमेशा से शान पिप्रिय देश रहा है इसलिए आज भी हमारी नीती वही है जबकि अमरीका इसके ठीक उल्टा काम करता रहा है अमरीका की हमेशा से नीती रही है दूसरे देशों पर आक्रमन करना दूसरे देशों के गुलाम बनाना दूसरे देशों की लूट करना दूसरे देशों के बरबाद करना ज्यादा से ज्यादा हिंसा करना ज्यादा से ज्यादा सारे दुनिया में अपनी बरबादी फैलाना और अपने ज्यादा लूट करना ये अमरीका की पॉलिसी रही हमेशा से तो उस अमरीकी सरकार में ये नैतिक हुम्मत कहाते आई जो वारत सरकार को कहती है कि हम शानती पूर्वक परिक्षण दिना करें और अमरीका दुनिया के तमाम करोड़ों लोगों को मारने के लिए आनविक परिक्षण करता रहे और अंग बम बनाता रहे आपको मालूम है 1945 के बाद अमरीका ने 1045 अंग परिक्षण किये और अमरीका ने ही अकेले नहीं थी सोवियत संग नाम का एक देश था जो अब खतम हो गया है अब रूस है रूस की सरकार में लगबग 700 से ज़्यादा आनविक परिक्षण किये हैं 700 चीन की सरकार में 47 आनविक परिक्षण किये फ्रांस की सरकार में सेक्णों आनुविक परिच्छन किये हैं ब्रिटेन की सरकार में खुद किये हैं तो ये सारे के सारे वो देश हैं जो कई बार आनुविक परिच्छन कर चुके हैं और अपने भंडारों में उन्होंने अनुबम बना के रखे हुए हैं और वो ही सारे देश हैं, जो हमारे खिलाफ पाबंदी लगाने की गोचनाई कर रहे हैं, या पाबंदी लगाने के लिए दूसरे तमाम देशों को उपसा रखेंगें। हमारे हिंदी में एक कहवत होती है, अगर आप उसको समझ सकें तो मैं जरूर कमूगा। हमारे हिंदी में कहा जाता है सो सो चुहे खाए बिली हज को चनी माने पहले सो चुहे खाओ फिर हज की आत्रा करो कवित्र हो जाओ अमरीका जैसे हालत ऐसी ही अमरीका चुए कि 1047 परिक्षण कर चुका है अमरीका दुनिया के करोन लोगों को मौत की घाट उतारा है उन्होंने अपने परिक्षण के दौरान और वो अमरीकी सरकार कह रही है कि भारत को ये नहीं करना चाहिए हमने हमारी आत्मरक्षा में किया है क्यों? क्योंकि हमारे अवल्कुल परोसी देश है चीन जो 47 परिक्षण कर चुका और चीन के साथ हमारा जगडा है बहुत लंबे समय से हमारी 72,000 वर्गमी जमीन चीन के कबजे में है और चीन के बाद हमारा दूसरा परोसी देश पाकिस्तान है जिसके साथ हमारे रिष्टे अच्छे नहीं है जब से पाकिस्तान बना है तक से रिष्टे अच्छे नहीं और पाकिस्तान तीन बार आक्रमर कर चुका है हमारे उपर एक छोटा साथा दो बड़े थे चीन भी एक बार आक्रमर कर चुका है हमारे देश के उपर तो पाकिस्तान के आक्रमा के बाद इस किपी कुछ ऐसी है कि हमारा पूरा का पूरा पाक उकुपाइट काश्मीर उनके कबजे में है पाक अधिकरत कश्मीर भारत का हिस्ता है लेकिन वो पाकिस्तान के कबजे में और 72,000 वर्गमी जमीन हमारी चीन के कबजे में जब चीन ने हमारे देश की इस 72,000 वर्ग मील जमीन को हड़क लिया था तो हमारे देश में पंडित जवाला नहरू हिंदी चीनी भाई-भाई का नारा लगा दे था तो हिंदी चीनी भाई-भाई करते करते 72,000 वर्ग मील जमीन दे दिया चीन को और एक दिन पार्लिमेंट में ये सवाल उठा कि ये बात्तर हजार वर्वी जमीन आपने चीन को क्यों दे दिया आप सब जानते हैं नहीं जानते हैं तो मैं आपको बता दू कि जब चीन का आक्रमन हुआ था भारती सेना इंकजार कर रही थी कि कब हमको आदेश मिले और कब हम जाएं अटेक का जवाब देने के लिए तो पंडिक जवारला नहरू ने अटेक करने के बगाए उनको कहा था कि तुम पीछे चले आओ और इतिहास इस बात को जानता है कि जब भारती सेना हमारे नौर थीस्टर से चली आई थी तो अरुनाचल प्रदेश के लोगों ने सिक्किन के लोगों ने अपनी अपनी लाटियों से चीनी सरकार का मकाबला किया ये अरुनाचल प्रदेश बचा है वहाँ के लोगों की दम पर ना कि भारती सेना हम की दम कि जब पार्लेमेंट में एक दिन सवाल आया कि ये 72,000 वर्मी जमीन जो देश की चली गई है चीन के कब्जे में इसको वापस लोने की कोई योजना बनानी चाहिए तो पंडिक जवारला लेहरू ने एक दिन पार्लेमेंट में का कि वो 72,000 वर्मी जमीन बेकार की थी उसमें कुछ भी नहीं उपता था एक घास का तिनका भी उसमें नहीं उपता था उसर जमीन थी, बंजर जमीन थी, बैरेल लेंग थी अगर चली गई तो क्या नुक्सान हुआ तो हमारे पार्लेमेंट में एक MP ने खड़े होकर पंडिक नहरू को कहा के पंडिक तुम कह रहे हो के उस जमीन पर घास का एक तिनका भी नहीं उपता था इसलिए वो बेकार थी तो तुमारे खोपड़ी पर भी एक भी बाल नहीं उपता है इसको भी काट के चीन को दे दे तो पंडिक जवाला नहरू के पास इसका कोई जवाब नहीं था इसका मतलब क्या है हमारे देश की कुछ जमीन में अगर कुछ नहीं होता तो हम क्या परदेशी को दे देंगे उसको ये कमजोडी की बाते है ये उन नेताओं की बाते हैं जो इस्पाइन लैस थे जिनमें रीड की हड़ी रही अगर रीड की हड़ी होती तो हिंदुस्तान की जमीन का एक एक तुकड़ा वो चाहे जितना हमारे लिए बेकार का हो लेकिन जर रावजनेतिक संप्रहुता का सवाल आता है तो ये बेश्की इंसी हो जाता है अगर यही प्रश्मी इसराइल के लोगों के सामने होता तो इसराइल नाम का राश्व तो कभी दुनिया में बनता नहीं अगर यही प्रश्मी तिब्बत के लोगों के सामने होता तो तिब्बत के लोगों ने तो अपनी लड़ाई कपकी बंद कर दी होती क्योंकि तिब्बत की बहुत सारी जमीन ऐसी है जिसके कुछ नहीं हो सकता तो तिब्बत के लोगों ने अगर पंडित महरू वाली दिशा को अपनाया होता तो वो ये फैसला कर चुके होते हैं कि हमारी सारी जमीन लेने में तो चीन को तो तिब्बत के लोग तो लगाई नहीं लड़ रहे होते हैं अपने लास्फ़की कभी भी और यही बात अगर फिलिस्टीन के लोगों ने कहीं होती या सर अराफा जैसे लोगों ने जो फिलिस्टीन रास्फ़ बनाने के लिए नड़व हैं अगर वोई बात वो कहने लगे कि हमारे पास तो कुछ भी आती जमीन नहीं जिसमें कुछ हो सके सारी की सारी बेरन लेंड है जादा लेंड तो वहाँ पर उसर है बंजर है या तो रेकिस्टान है वो भी यही कहते थे कि हमारी जमीन तो बेकार है हमको तो कुछ करना नहीं तो यह तो राश्ट बनते नहीं है इस तरह के प्रश्णों से इस तरह के प्रश्णों से राष्ट तूपते हैं, कमजोर होते हैं, पीछे जाते हैं, कभी आगे में जाया करते हैं तो ये तो तकलीफ थी हमारे देश की, उस स्पाइनलेस लीडर्शिप की, जिनों ने इस तरह की बाते कहना शुरू किया और वैसी ही स्पाइनलेस लीडर्शिप आज भी दिखाई दे रही है, जो कह रही है कि गलत समय पर परिक्षण किया ये उनी के वंशज हैं, जो कहते थे कि 72,000 वर्मी जमीन में एक तिंका नहीं उतागास का, उनी के वंशज कह रहे हैं, कि गलत समय पर परिक्षण हुआ है, तो उनको चिट्टी लिखकर पूछिए कि सही तुम्हें कौन सा था परिक्षण करने का, तुमने क्यों नहीं कर ल उसरे तरह की है, कि कोई भी बड़े से बड़े राश्ट्री अप्रश्न को पार्टी के मुद्वे में घजीच कर उसका सत्यानाश करना अगर सीखना हो, तो ये कॉंग्रेशी वंसजों से सीखना चाहिए, इनको इतनी भी अकल नहीं है कि ये राश्ट्री अप्रश्न है, ये कोई पार्टी गज़ प्रश्न नहीं है, ये निहित स्वार्थ के प्रश्न नहीं है, और राश्ट्री अप्रश्नों पर जो लोग राश्ट्र के साथ नहीं खड़े होते, समय आने पर इतिहास उनको अच्छा सबक सिखाता है, और इनको भी सबक सीखने के, अब दिन द देखने ही पड़ेंगी, अगर इस देश की जनता ने ये समझ लिया है, 92% लोग कह रहे हैं कि बहुत ही अच्छा किया है, और उसमें से कुछ लोग सेक्शली टाइप के कह रहे हैं कि नहीं गलत किया है, या गलत समय पर परिक्शन किया है, तो इनको भी इतिहास आने वाले समय में वैसे ही सबक सिखाएगा, जैसे दुनिया में ऐसे लोगों के साथ होता ही रखा है, इसलिए इस बात से दरने की कोई जरूरत नहीं है, कि ये परिक्शन गलत समय पर हुआ है, या इसके कोई बड़ा नुकसान हमारे उपर होने वाला, बलकि इसके विप्रीत एक ती अमरीका ने ये आर्थिक पाबंदी नहीं लगाई है, जापान ने ये आर्थिक पाबंदी नहीं लगाई है, हमारे राश्रुती असमिता को चुनोती दी, हमारी राश्रुय संप्रहुता के सामने उन्होंने चुनोती खड़ी की, और मैं मानता हूँ कि राश्रुय संप्र प्रवता के साथ किसी दूसरे देश को खिलवार करने का मौका नहीं दे सकता किसी भी दूसरे देश को चुनावती देने का मौका नहीं दे सकता ताहर जापान जैसे देशों ने हमारे उपर जो आर्थिक पाबंदी लगाई है उसका भरपूर जवाब देने की जरूरत है और ये भरपूर जवाब हम कैसे दे सकते हैं ये जवाब देने के दो तरीके हैं एक तरीका तो उपर का है कि सरकार के इस तर पर जवाब दिया जाएं तो अमरीका अगर हमारे उपर आर्थित्पाबंदी लगा सकता है तो भारत सरकार भी अमरीका पर आर्थित्पाबंदी लगा सकती है तो आप पूछेंगे वो कैसे संबब है उसका रास्ता बिल्कुल सीधा है कि अमरीका से आने वाले सामान को भारत में बिकने से रोग दिया जाए अमरीका हमारे उन पर आर्थिक पाबंदी लगा रहा है तो हम अमरीका पर आर्थिक पाबंदी लगा सकते और उसका एक दूसरा तरीका और है कि अमरीका से आने वाले सामानों पर चुन-चुन कर टेक्स इतना बढ़ा दिया जाए कि भारत के बाजार ने उनका बिकना मुश्कुल हो जाए एक और तीसरा तरीका है अमरीका से भारत में आने वाले सामानों पर एंटी डंपिंग टेक्स लगाया जाए और उनको एंटी डंपिंग टेक्स लगाकर ऐसा किनारे कर दिया जाए कि वो भारत में बितने मुश्कुल हो जाए यह सब संबा है एक तरीका और है कि अमरीका से आने वाले सामानों पर हम नॉन टैरिफ बेरियर भी लगा सकते हैं दो तरह के बंदी लगाई जाती है बाहर से आने वाले सामानों पर एक तो टैरिफ बेरियर होता है दूसरा नॉन टैरिफ बेरियर होता है एक तो टेक्स बढ़ा कर हम उतको रोग सकते हैं दूसरा उनकी मात्रा मिश्चित करके हम उनको रोग सकते हैं क्वांटिफेटे विस्टिक्शन हम लगा सकते हैं उनके उपर और ये सारे करीके खुले हुए हैं और मैं तो भारत सरकार से अपील करना चाहता हूं कि ऐसी परिस्तिकीन भारत सरकार के पास अब एकी रास्ता है कि वो अमरीका के खिलाफ आर्थित पावंदी लगाने की गोशना करें और अमरीका के खिलाफ आर्थित पावंदी लगाने का काम भारत सरकार कैसे कर सकती है सबसे अच्छा तरीका है कि अमरीकी सामानों पर टेक्स बढ़ा दिया जाए तरिक बेरियर लगा दिये जाए दूसरा तरीका है अमरीकी साना और सामानों को क्वांटिटेटिव रिस्टिक्शन के तहट ले आया जाए तीसरा तरीका है कि अमरीकी सामानों पर भारत में एंटी डंपिंग गिंटी इतनी जादा लगा दी जाए चौता तरीका है भारत में आने वाले अमरीकी सामानों को जो छूट मिली है सरकारों की तरफ से पिछे साथ-ाथ वर्चों में ये छूट वापस ले ली जाए ये सबसे अच्छा जवाब है अमरीका को आर्थिक पाबंदी लगाने का और फिर एक-एक करके उन अमरीकी कमपनियों के खिलाफ आर्थिक पाबंदी लगा दी जाए जिनकी हमको कोई जरूरत नहीं है और जो भारत में आके वेकार का धंडा कर रही है जिसकी हमको कोई जरूरत नहीं है उदारण के लिए पेपसी कोला क्या जरूरत है हमको पेपसी कोला की हमको क्या जरूरत है कोका कोला की हमको क्या जरूरत है कॉलगेट पामोलिट की हमको क्या जरूरत है अमरीकी कमपनी आईटी सी की हमको क्या जरूरत है अमरीकी कमपनी फाइजर की हमको क्या जरूरत है अमरीकी कमपनी मैट डॉनाईड की हमको क्या जरूरत है अमरीकी कमपनी अमेरिकन लिबरेटरीज की हमको क्या जरूरत है अमरीकी बैंक, सिटी बैंक की ये सब वो हैं जिनके उन पर अगर हम पावंदियां लगाना शुरू करें तो जो नुकसान अमरीका हमारा नहीं कर सकेगा उससे हजार गुना जाला नुकसान हम अमरीका का कर दें तो एक तरीका तो होगा कि सरकार के स्थर पर ये सारी पावंदिया लगाई जाए और एक तरह का जो आर्थिक युद्ध अमरीका ने हमारे खिलाफ भोशिब किया है उस आर्थिक युद्ध का पूरी शक्ती के साथ पूरी ताकत के साथ जवाब दिया जाए एक दूसरा इस तर और है आजकर हर व्यक्ति हमसे एक ही वरशु पूचता है राजी भाई बोलिए मैं क्या करूँ अपने देश को लिए जब भी ऐसा समय आता है राज्ट का अभिमान खड़ा हो जाता है सो अभिमान आदमी में जादा आ जाता है तो जहां भी मैं जाता हूं गाउं में गली में खेड़े में हर जगे एक ही सवाल कि राजी भाई इस समय बताईए हम क्या करें तो जो मैं सभी लोगों से कहता हूं वो आप से भी मैं कहने आया हूं कि इस समय अपने राश्व के अगुमान को बचाने की खाते है अपनी राश्वी असमिता को बचाने की खाते है हम भी चाहें तो सब के सब मिलकर अमरीकी कंपणियों के खिलाफ पाबंदी लगा सकते तो आप पूछेंगे वो कैसे बहुत आसान तरीका है कि हम सब भारत के लोग अगर एक ही प्रतिग्या कर ले कि अमरीका को हम सबक सिखाएंगे क्योंकि अमरीका ने हमारी गैरत को ललका रहा है हमारे असमिता को चुनोती दी है तो हम सब अपने अपने जीवन से अमरीकी कमपनियों का वहिशकार करेंगे इनका सामान खरीदना बंद करेंगे हिंदुस्तान का हर व्यक्ति क्या कर सकता है इस देश का हर व्यक्ति क्या कर सकता है उसका ये सबसे अच्छा तरीका है कि हम सब अपने अपने जीवन से अमरीकी कमपनियों का जैपनी कमपनियों का सामान खरीबना बंद करें तो अगर इन सारी की सारी अमरीकी कमपनियों का जैपनी कमपनियों का सामान ही हम में खरीदेंगे तो जनता की तरफ से ये सबसे बड़ा जवाब होगा जो जनता अमरीकी कमपनियों को दे सकती है तो सरकार जवाब देगी सरकारी इस तरपर जनता जवाब देगी असरकारी इस तरपर समझ रहे हैं असरकारी ज़्यादा होता है ज़्यादा असर होता है उसका जनता जो जवाब देगी उसका जो असर होगा वो सरकार के दोरा जवाब देने से ज़्यादा असरकारी होगा तो हम सब चाहें तो ताकतवर तरीके से अमरीकी चुनाउती का सामना करेंगे और अमरीका को उसकी चुनाउती का जवाब देंगे तो आप पूछेंगे उसके लिए क्या करना होगा सीधासा एक सूत्र अपने जीवन में लागू करना होगा कि आज के बाद कल से हमारे जीवन में किसी भी अमरीकी कमपनी का सामान नहीं आएगा किसी भी Japanese कमपनी का सामान नहीं आएगा तो वो कौन-कौन सी कमपनिया है जिनका सामान आपके जीवन में नहीं आना चाहिए कल से सबसे बदमाश, बेइमान और खतरनाक अमरीकी कमपनी है पेपसी कोला तो पेपसी पीना बंद कर दीजिए कोका कोला पीना बंद कर दीजिए हम कोका कोला नहीं पियेंगे, हम पेपसी कोला नहीं पियेंगे क्योंकि पहले ये थमसप हमारा था, स्वदेशी था, अब ये अमरीकी हो गया पहले पारले प्रोड़क्ट हमारे देश का था, स्वदेशी था, अब ये पारले प्रोड़क्ट अमरीकी कमपनी कोका कोला ने खरीद लिया तो हम पैपसी नहीं पीएंगे, कोका कोला नहीं पीएंगे, थमसप नहीं पीएंगे, लिंका नहीं पीएंगे, सिप्रा नहीं पीएंगे, ये तब पीना बंद करें क्योंकि ये सब का सब अमरीकी कमपनियों का सामान है और इसलिए नहीं पीएंगे कि इसके पीने के बाद जो मुनाफ़ा है वो अमरीका जाता है और अमरीका आज हमारा दुश्मन है दोस्त नहीं तो हमारा एक एक पैसे का मुनाफ़ा हमारे दुश्मन के हाथ में जाना नहीं चाहिए और आप जानते हैं, जब भी दुश्मन के साथ लडाई होती है, जब भी किसी दुश्मन की सेनाओं का सामना किया जाता है, तो मिलिटरी का एक सिध्धान्त होता है, जब कोई दूसरा देश अटेक करता है किसी देश पर, तो एक रक्षा का सिध्धान्त होता है, मिलिटरी का अटेक करने के साथ साथ दुश्मन की सेनाओं की जो सप्लाई लाइन होती है वो काटी जाती है अगर किसी दूसरे देश की सेनाओं को पराजित करना है और उनको मुझी मात देनी है उनको हराना है तो दुश्मन देश की सेनाओं की सप्लाई लाइन काटनी चाहिए उनको जो रसद मिल रही है उनको जो सामगरी मिल रही है वो सामगरी मिलना बंद करा दीजिए तो अमरीका को सप्लाई लाइन बनी हुई है हमारे देश से थूरू पैपसी कोला, थूरू कोका कोला, थूरू थंसप माने ये जितनी अमरीकी कमपनिया है इनके माध्यम से हमारे देश की सप्लाई लाइन अमरीका जाती है माने हमारे देश का हजारों करोर रुपया अमरीका जाता है ये पेपसी कोला, कोका कोला जैसी कमपनिया एक साल में हमारे देश में दो हजार करों रुपए का धंदा करती तो ये दो हजार करों रुपए हम दुश्मन की कमपनियों के हाथ में क्यों दें जब दुश्मन हमारे खिलाफ आर्थिक पाबंदी लगाया हुआ है तो इसका सबसे अच्छा तरीका है और सबसे ताकतवर तरीका है कि सारा देश पेपसी कोला पीना बंद करे, कोका कोला पीना बंद करे, थमसब पीना बंद करे, लिमका सिट्रा पीना बंद करे और हम सब ये तीना बंद करें इसके साथ साथ हमारे देश में जो व्यापारी भाई हैं जो पेपसी बेच रहे हैं, कोका कोला बेच रहे हैं, थमसब बेच रहे हैं, लिंका बेच रहे हैं वो राश्व की खातिर, राश्व के सम्मान की खातिर, इन सब को बेचना बंद करें मैं इस देश के सारे व्यापारी भाईयों से अपील करना चाहता हूँ कि एक तरफ राश्व की जनता अगर पेपसी, कोका कोला का बहिशकार कर रही है तो हमारे देश के व्यापारी भाईयों को भी ये बेचना बंद करना चाहिए उनको भी इसका बहिशकार करना चाहिए तो फिर आप पूछेंगे वो क्या बेचे गन्य का रस बेचे सबसे अच्छा नारियल का पानी बेचे उससे भी अच्छा संतुरे का रस बेचे हैं, मुसम्मी का रस बेचे हैं, गही की लसी बेचे हैं, गही की छाच बेचे हैं, पोकम बेचे हैं रुआवजा का शर्वत बिखता है नीबू का शर्वत बिखता है और कुछ नहीं है तो ठंडा पानी पिलाएं गर्मी के दिनों में बहुत पाप नहीं पुन्य का काम है तो ठेंडा पानी पिलाएं सबको शीतल जल पिलाएं कहीं कुछ नहीं मिलता है तो इससे अच्छा और कोई दूसरा तरी काने तो हम खरी देंगे नहीं और वो बेच मेंगे नहीं ये दो संधियां अगर इस देश के लोगें में हो जाएं तो अमरीका को उनकी चनौती का बहुत ताकतवर तरीके से जवाब दिया जा सकता और मुझे खुशी है कि ये काम शुरू हो गया है पूना में दक्छुनी पुने का जो सबसे बड़ा डिस्क्रिब्यूटर है पैपसी कोला का उस दिन मंच पर आकर तीन दिन पहले उसने सामने से पूना के लोगों के सामने कसम खाई कि मैं आज के बाद इस पैपसी कोला की डिस्क्रिब्यूटर शिप छोड़ दूगा उसने पैपसी कोला बेचना बन करती उसी पूरे शहर में एक दुकानदार है आप देखिए कैसे कैसे स्वामी भक्त देश भक्त लोग इस देश में एक दुकानदार है जिसमें आकर मंच पर गोचना की कि उसकी दुकान ही चलती है परदेशी माल बेचता है उसकी पूरी दुकान में परदेशी सामान बेचता है और उस दुकानदार के शब्दों के अनुसार उसने कहा कि मेरी एक दिन की बिक्री कम से कम चारलाथ रुपए की है लेकिन मैं आज कसम खाता हूँ आपके सामने कि मैं इस दुकान को ताला डाल दूँगा और मैं गया दूसरे दिन देखने उसमे दुकान पर ताला ही दाना है तो ऐसे लोग भी इस देश में निकल रहे हैं मैं पंदरपूर गया था अभी पंदरपूर में मेरा जाहिर व्याक्षाम था तो पंडरपुर के मेरे जाहिर व्याठ्थामने पंडरपुर का एक व्यापारी भाई आया मंच पर जो दवाएं बेचने वाला वहां का सबसे बड़ा व्यापारी है सबसे बड़ा कैमिस्ट और ड्रगस्ट है वो उसमें मंच पर आकर घोशना की, राजी भाई मैं चसम कहता हूँ आज से कि मैं अमरीकी कमपनियों की दवाई नहीं बेचूँगा अपनी दुकान से तो फाइजर की दवाई नहीं बेचेगा वो, अमेरिकन लिबरेटरीस की दवाई नहीं बेचेगा यה जتनी अमरीकी इन कमपनियों की दवाई नहीं बेचेगा तो हमारे डाकर भाईों को भी यह संकल फ्रेयना चाहिए कि वो अमरीकी कमपनियों की दवाई लिखेंगे नहीं किसी भी मरीश को तो हमारे डॉक्टर अगर अमरीकी कंपनियों की दवाएं लिखेंगे नहीं तो व्यापारी बेचेंगे नहीं तो ये बरावर संज़ता बैठता है और ये संदी बैठती है और हम अमरीकी चुनोती का जवाब देने में सक्षम है तो इसलिए मैंने आपसे अपील की कि आपके महले में आपकी गली में जो पेपसी कोला के बिक्री करने वाले हैं कोका कोला की बिक्री करने वाले हैं उनका धंडा करने वाले व्यापारी है उनके पास आप जाई हैं उनके निवेदन करिए और उनकी राष्ट भक्ती को थोड़ा सा हिक करिये और कहिए कि आज राष्ट के सामने ये जो संकत खड़ा हुआ है उसमें हम चाहते हैं कि आप राष्ट के साथ खड़े हो ना की पेपसी कोला के साथ ना की कोका कोला के साथ तो ऐसे लोग मिलेंगे आप और ये लहर अगर पूरे देश में चली गई तो हमारे देश में वो हो जाएगा जो करने का सफना कभी इस देश में लोकमाने तिलग देखते थे या महात्मा गांदी देखते थे वो चाहते थे कि सारा का सारा देश संपूर स्वदेशी बने वो बनने में थोड़ी रुकावट आ गई थी अब इस रुकावट को दूर करने का एक बहुत अच्छा मौका हमको मिला है इसलिए ये सारा का सारा भ्यान पूरे देश में चलाने की आज जरूरत है तो आप नहीं पिएंगे पेपसी, कोका, थंसा, प्लिंका, सिप्रा और व्यापारी भाई उसको बेचेंगे नहीं ये दो काम करने हैं हमको और इसलिए नहीं पीना है पेपसी कोला और इसलिए नहीं बेचना है पेपसी कोला क्योंकि ये पीने लायक नहीं है और बेचने लायक नहीं है पैपसी कोला में ऐसी कोई भी चीज नहीं है कोका कोला में ऐसी कोई भी चीज नहीं है जो पीने लायक है क्या है इसमें? कारबंडा यॉकसाइड नाम की जहरी लिगे ऐसे सोडियम गूटा में एक नाम का जहर है पोटेशियम सॉर्बेट नाम का जहर है लेड एसिटेट नाम का जहर है ब्रॉमीनेटेड वेजिटेबल आईल नाम का जहर है और चारों के चारों जहर जिस बोतल में मिले हो वो लेहर पेपसी नहीं है जहर पेपसी इसलिए मत पीजिये क्योंकि ये पीने लायक नहीं और ये जितने जहर के नाम मैंने आपको लिए सोडियम गूटामेट, पोटेशियम सॉर्बेट, लेड एसिटेट, ब्रॉमिनेटेड वेजिटेबल आईल या कार्बंडा यॉकसाइट ये सब के सब जहर कैंसर करते हैं और आपकी दोनों की दोनों किड्मिया फेल कर सकते आपके शरीर में दो किड्मी हैं और अगर वो दोनों खराब हो गई तो आपका जीवन बहुत मुश्किल पर जाएगा यॉरप और अमरीका में बहुत पैपसी पीते हैं लोग बहुत कोगा खुला पीते हैं, साफ ड्रिंग बहुत पीते हैं, इसलिए वहाँ किड्नी भी सबसे ज़्यादा फेल होती है, और अमरीका में जब किड्नी फेल हो जाती है किसी की, तो कोई किसी को दान नहीं करता, क्योंकि अमेरिकन सुसाइटी में दान करने की परंपर नहीं है, वो स्वार्थी समाज है, पूरा का पूरा, उनके लिए सिर्फ डॉलर भगवान है, बाप बेटे को दान नहीं करता, बेटा बाप को दान नहीं करता, इतना स्वार्थी समाज है, अमरीकी समाज, मा बेटे एक दूसरे को मरते हुए देख सकते हैं, लेकिन अपने भाई किड्नी डान करे तो पांच लाग दे देंगे, आठ लाग दे देंगे, दस लाग दे देंगे, तो हमारे देश में कुछ ऐसे नालाइक डॉक्टर पैदा हुए है, जो यहां के मजदूरों के गरीब आद्मियों की किड्नी निकाल निकाल के अमरीका ले जाकर बीचते मेरे उत्तर प्रदेश में अभी एक भंड़ा फोर हुआ है, तीम नर्सिंग हम थे, गाजिआबाद नामका एक शहर है मेरे उत्तर प्रदेश में, दिल्ली के बाॉ wandर का, तो गाजिआबाद में ऐसे तीम नर्सिंग हम अभी बंद हुए हैं कराई गए हैं, जहां पर रोज गरीब मजदूरों को लाकर, गरीब किसानों को लाकर उनके एक एक हजार रुपए दे कर उनकी किड्मी निकालते थे और अमरीका में ले जाकर उसको चार लातесь हुं, पांच लात crisp. लाते थे क्या कश्ट होगा अगर ये आपको महसूस करना है तो हमारे पूर प्रदान कोटा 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 तो आप profit percentage अगर calculate करेंगे तो आपको पता चलेगा हजारों प्रतिशक का मुनाफ़ा है इसमें उनको इसलिए नहीं पीजिए उसको और इसलिए भी मत पीजिए कि 10 रुपए में पैपसी या कोका कोला की बोतल आती है उसमें 300 मिली लीटर पानी है पानी ही है कार्बंडा यॉक्साइड बिला हुआ कार्बोनेटिड वाटर है और कुछ नहीं है तो 300 मिली लीटर पानी 10 रुपए का तो 1000 मिली लीटर पानी बैठता है लगब 23 रुपए का तो 33 रुपए का एक लीटर टेपसी कोला दिखता है और दस रुपए का एक लिटर गाय का दूब मिलता है काहे को पी रहे हैं पेपसी कोला कोका को दस रुपए लिटर का गाय का दूब पीजी दो हजार करोर रुपए का पूरे साल में हम पेपसी कोका कोला पीते हैं अगर वो 2000 करोρα रुपय का गाय का दूट पिये तो हिंडुस्तान की कम से कम 10-20 लाख गायों को हम जीवन दे सकते हैं इतना बड़ा काम हम कर सकते हैं उतने ही पैसे में जितने पैसे में हम पेप्सी कोला पी रहें कोका कोला पी रहें क्योंकि अगर 2000 करोन का गाय का दूद पीना शुरू किया आपने जितने पैसे में आप पैपसी कोला कोका कोला पीते हैं तो कम से कम 10-20 लाख गाय कतलकार खाने जाने से बच गाएगी और वो हिंदुस्तान के किसानों के लिए जो गोबर पैदा करेगी और हिंदुस्तान के लोगों को गवाय देने के लिए जो मूत्र पैदा करेगी वो भी इसी देश के काम आएगा तो पैपसी बन करिए कोका कोला बन करिए थमसफ लिंका बन करिए गाय का दूद पीना शुरू करिए इस देश में एक नए तरह की आर्थिक वोस्ता बनाने में हम सब अपना योगदान दे सकते हैं इसलिए मत पीजिए ये पैपसी कोका को और इसलिए मत पीजिए कि पैट्रोll लिखता है हमारे देश में 25 रुप्या लिटर और पैपसी कोला बिखता है 33 रुप्या लिटर पैट्रोll से महगा है पैपसी कोला काहे को सब्के sollten आश कर रहे हैं अपने देश की अरफिया वस्ता का अर इसलिए भी बत दिए परेप्शी कोला, कोका कोला, थंसंप लिंका, सिट्रा कि हमारे देश के रीच बेज़ के 200 गाहों में पीने का पानी ने मिलता आज़ादी के 50 साल कुरे हो गए आज़ादी के 50 साल के बाद ये इस थेश की शोकान की का है कि हमारे देश के दोलाक गाओं में पीने का पानी नहीं करोना लोग हमारे देश में पीने के पानी से प्यासे है तो जैसी परिस्थिती हमारे देश में है कि करोना लोग पीने के पानी से प्यासे है वैसी परिस्थिती में अगर हम पेपसी कोला पी रहे हैं, कोका कोला पी रहे हैं तो मैं मानता हूँ कि आप राश्ट्री अपराद कर रहे हैं इसलिए ये मत करिए और कभी कभी जब आपके मन में लालच पैदा हो अभी आज तो मैं इस कहके जा रहा हूँ 10-15 दिन के बाद कोई आपसे कहेगा लो भाई पीलो, राजी भाई थोड़ी देख रहे हैं अभी वो तो गर्य कहके तो उस समय आपके मन में लालच आएगा पीऊं कि ना पीऊं, लेलूं कि ना लेलूं और जब इस तरह का लालच आपके मन में पैदा हो जब धरम संकट में आप फच जाएं तो क्या करें वैसी इस्तिती के लिए मैं आपको एक सूत्र दे कर जा रहा हूँ उसका इसमरण करें आपके जीवन में जब आपको कोई पैपसी कोला, कोका कोला आफर करें और आपके मन में लालच पैदा हो जाए कि लाओ थोड़ी देर के लिए पी लें क्योंकि अभी कोई देखने वाला नहीं है तो अपने दिल से दो ही प्रश्न पूछिए सबसे पहले एक मिनट रुकिए और पहला प्रश्न पूछिए अपने मन से कि जिस अमरीका ने मेरे देश पर आर्थिक पाबंदी लगाई है वो समरी की कमपनी का पानी में पीलू और अपने देश के साथ गगदारी करू तो आप में कहीं भी थोड़ी सी राष्ट बख्ती जिंदा होगी तो वो बोतल आपके गले के नीचे उतर नहीं पाएगी दूसरा प्रशन अपने मंग से पूछिए सिर्फ एक मिनट कि मेरे देश के करोण लोगों को पीने का पानी नहीं मिलता इस देश में पीने का पानी ना मिलने के कारण प्यासे मर जाते हैं कुछ में मैं अभी यवतमाल गया था व्याक्षान देने जिस दिन मेरा यवतमाल में जाहिर व्याक्षान था उस दिन मैंने यवतमाल के अकवार में पढ़ी एक खबर कि यवतमाल में एक 25-26 साल का नौजवान पानी ना मिलने के कारण तलब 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 तर प्यासा मर गया यवतमाल में ये ख़वर मैंने पढ़ी ती लोकमत समाचार नाम का एक अखवार निकलता उसका मराथी अडिशन निकलता लोकमत उसमें मैंने पढ़ी तो मैंने उस समाचार को लिखने वाले समबाददाता से बात की और मैंने उससे पूछा कि भाई आपको इस नوجवान के बारे में ख़बर मिली आपने अख़वार में छापा लेकिन ऐसे तो कितने लोग मर जाते होंगे जो कहीं दूर गाउं में रहते हैं जंगलों में आजवासी बनवासी रहते हैं जिन को पीने का पानी नहीं मिल पाता होगा तो संबाद दाता ने कहा कि राजी भाई आपकी बात बिल्कुल बराबर है हम तो सब गाउं में जाकर खबर लेने ही पाते क्योंकि हर गाउं में तो हमारा कोई नेटवर्क नहीं है और दूर दराब जंगलों में कोई आजवासी बनवासी रहते हैं जो वैंकर गरीवी में जिन्दा रहते हैं उन मेंसे कितने लोग मर जाते होंगे हमको खुद खबर नहीं मिल पाती कर दो ये तो हमको पता चला क्योंकि शहर में घटना हुई थी इसलिए हमने इसको अफ़ार में च्छब दिया तो ऐसे तो कितने लोग हैं जिनको पीने का पानी नहीं मिलता इस दोश में वैसी परिस्तिती में अगर आपके हमन में लालच आ रहा है पेपसी पीने का कोका कोला पीने का तो अपने मन के लालच पर काबू पाने के लिए एक ही मिनट का प्रशन पूचिए कि मेरे देश के करोणों लोगों को पीने का पानी नहीं मिलता मैं इस परदेशी कंपनी का पानी प्यूँ क्या तो बोतल आपके हाथ से छूट कर गिर जाएगी और आपके मन से जवाल आएदा कि मत पीओ पीना ही है तो नारियल का पानी नीबू का शर्बत गन्य का रस संत्रे का रस मुसम्मी का रस दही की चाच दही की लसी ये सब हम पीएंगे लेकिन पैपसी नहीं पीएंगे कोका कोला नहीं पीएंगे थमसब नहीं पीएंगे और हम नहीं पीएंगे अपने किसी महमान को भी पीने के लिए नहीं देंगे ये दोनों बातें एक साथ चलेंगी और इससे भी एक कदम आगे तीसरी बात मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि आप जिस भी सामाजिक कारिक्रम में जाएंगे सोशल फंक्शन में जाएंगे जो शादी हो व्या हो बरात हो किसी की जनम दिन का कारिक्रम हो और अगर वहां कोई पैपसी बांट रहा है कोका कोला बांट रहा है थमसब बांट रहा है तो ऐसे सभी सामाजिक कारिक्रमों का आप बहिशकार करिए और उनको ये कहिए कि आज हमारे देश पर इतना बड़ा आर्थी संकत अमरीका की तरफ से लादा गया है वैसी परिस्थिती में आपको ये पैपशी कोला बाटते हुए शर्म नहीं आती कोका कोला बाटते हुए शर्म नहीं आती तो हमारे देश के जो शर्म ही लोग है जो समवेदन ही लोग है उनकी समवेदना थोड़ी सी जबजोरिये और उनमें थोड़ी सी समवेदना लाने का काम खरिये तो मेरा आपसे पहला निवेदन है कि आपके घर में ये आएगा नहीं पेपसी, कोकाकोला, थमसपलिंका, सिद्रा व्यापारी भाई उसको बेचें ये नही और हम किसी भी ऐसे सामाजिक कारिकरम में जाएंगे जहां पेपसी, कोकाकोला बटेगा तो हम उन कारिक्रमों का वहिशकार करेंगे और अपने किसी महमान को भी पीने के लिए उफर नहीं करेंगे ऐसे ही मेरा आपसे दूसरा निवेगन है कि आपके घर में एक और अमरीकी कमपनी का माल सबसे ज़ादा आता है उसका नाम है कॉलिडेट पामोलिव इसका टूथ पेस्स आपके घर में आता है साबून आपके घर में आता है शेविंग क्रीम आपके घर में आती है इस कमपनी और ये कॉलिडेट पामोलिव वो अमरीकन कमपनी है जो हमारे देश में धंडा करने के लिए आई थी मातर पचास हजार रोपया लेकर और आज इस कंपनी का एक साल का मुनाफ़ा लगबग 70 करोर रुपए का है तो मेरा आपसे दूसरा निवेदन है कि आपके घर में कॉल गेट पामुलिफ का कोई भी सामान आएगा नहीं तो आप पूछेंगे क्या राजी बाई क्लोज अप खरीब लें फिर सिवाका ले लें, फॉरहंस ले लें, पैप्सोडेंट ले लें, ये भी मतली जी क्योंकि कॉल गेट अमरीकी कंपनी का है तो क्लोज अप भी विदेशी कंपनी का है सिवाका भी विदेशी कंपनी का है, फॉरहंस भी विदेशी कंपनी का है ये सब के सब परदेशी कमपनियों के टूथ पेस्ट है तो किसी को लेने की जरूरत नहीं है क्योंकि ये टूथ पेस्ट करने लायक नहीं है किसी में भी कोई क्वालिकी नहीं है कॉल गेट बनाने वाली कमपनी कभी नहीं बताती कि वो कॉल गेट कैसे बनाती मैं आपको अभी एक जानकरी देना चाहता मैं अभी दमन गया था गुजिरात में दमन नाम का एक छोटा सा गाओ दमन गाओं में एक भारतिय नौजवान है जो कॉलगेट कमपनी को तूठपेस बना के देता है पैपसुडेन कमपनी को बना के देता है और ये कमपनीया क्या करती है आपको मालूम हमारे देश के लोगों से सामान उत्पादन करवाती है अपना सिर्फ ठपा लगाती है पैकेट में बन करती है और मार्केट में बीचती है इनका सिर्फ नाम दिखता है इनका कोई उत्पादन तंत्र नहीं ज्यादातर Zero कम्पनिया हमारे देश में 70 किका उतपादन सब कंट्रैक्टिंग में कराती है हमारे जेश के लोगों से कराती है तो जो आदमी कॉलगेट के लिए उत्पादन करता है और पेपसोडेंट के लिए उत्पादन करता है उस भाई से मैंने पूछा कि तुम जरा ये बताओ मुझको बगल पे मेरे बैठ गया मंच पर आके मुझे मालूम नहीं था दमन में मेरा जाहिर रैक्षान था अब वो बगल में आके बैठ गया किसी ने कान में आजे का राजी भाई आपके बगल में जो बैठा यही आदमी कॉलगेट और पेपसोडेंट का सबसे बड़ा सप्ला आया रहा तो मैंने का भाई सभी बात है तो कहने लगा हाँ बात तो सही है तो मैंने का फिर यहां क्यों बैठे हो मेरे पास आकर और अगर यहां बैठना है तो इसकी कीमत देनी पड़ेगी कहने लगा क्या कीमत आपको चाहिए उसको लगा कि कुछ पैसा मानेंगे राजी भाई आपको बात बात में गंविर का से विचार करूंगा मैंने का विचार करना जल्दी से मुझे बताना लेकिन तब तक इतना तो बता दो कि तुम और तुम्हारे परिवार के लोग किस से दाथ साथ तरको तुम कभी पैप सुडेंट लगाते हूँ या कॉल्डेट लगाते हूँ उसने तब कभी नहीं लगाता जो खुद बनाता है वो कह रहा है मैं खुद कभी नहीं लगाता है मैंने क्यों नहीं लगाते तो कहले लगा मुझे मालूम है कि मैं उसमें क्या-क्या मिलाता हूँ उसलिए मैं कभी नहीं लगाता हूँ तो मैंने उससे पूछा क्या-क्या मिलाते हूँ उसने कहा कि हम लोग डाई केल्शियम फॉस्पेट इस्तेमाल करते हैं और वो डाई केल्शियम फॉस्पेट आता है मरे हुए जानवरों के हड़ियों के चूरे से तो मरे हुए जानवरों के हड़ियों के चूरे से जो पेस्ट बनता है वो हम रोज सवेरे ही सवेरे अपने-पने मुह से नगलते है और फिर कहते हैं कि हम सब शाकाहरी दिMay आप का शाकाहर तो दो मिन्ट में जवस्त हो गया और पता नहीं कैसे हम सब सवेरे ही सवेरे उठकर मरे हुए जानवरों का हड्डियों का चलुड़ा अपने भूं से रगड़ सकते हैं, कैसे सब बगए इतना भी सेंस आपने बहुत लोग ऐसा कहते हैं, कि राजी बाई इनमें बहुत अच्छी क्वालिटी है, तो मैं उसे पूछता हूं कि क्या क्वालिटी है, तो कुछ लोग ऐसा कहत हूं कि अगर बहुत ज्यादा ज्ञाग बनाना तो रिंग से दाथ साफ करो, और आपको मैं जानकारी दे दू, कि जो चीज ज्ञाग बनाने के लिए रिंग में मिलाई जाती है, सर्फ में मिलाई जाती है, वोई कॉलगेट में भी मिलाई जाती है, प्रफुदेंट में भी और हम सब इतने बेवकूफ हैं सवेरे सवेरे सामने शीशे में अपना चहरा देखते हुए पेस्ट रगलते मुझ से इधर से सफेज सफेज निकलता है इतना गंदा लगता है तो भी सामने शीशे में देख देख के ब्रश करते हैं आदा आदा गंदे तक क्या यूडियोसिटी तो इसलिए मेरा आपसे निवेगन है कि ततकाल छोड़ दीजे कॉल गेट, क्लोज अप, सिबाका, फॉररंस, पेट्सुडन ये सब करने लायक नहीं है क्योंकि ये डाई केल्शियम फॉस्फेट से बनते हैं और वो मरे हुए जानवरों के हड़ियों के चूरे से आता है और मरे हुए जानवरों की हड़ियों के चूरे मिलते कहां से है हिंदुस्तान में आजादी जब नहीं मिली थी तो साड़े तीन सो कतल कार खाने थे पुल मिलाकर सारे देश में चर्टीस जार कतल का रखाने है साड़े चार लाथ पश्वों का रोज कतल होता है इस देश उनका मास बिकने के लिए चला जाता है एक्सपोर्ट हो जाता है उनकी जो हड़ियां बच्चती है उनको ये सब कमपनिया खरीदती है उससे पाउडर बनता उस पाउडर से पेस्ट बनता इसलिए करने लायक नहीं है और इसलिए भी करने लायक नहीं है कि उनमें सिंथेटिक डिटरजेंट है और वो शरीर में कैंसर जैसी बीमारी पैदा कर सकता है और इसलिए भी करने लायक नहीं कि इन सारे तूछ फेस्ट में फ्लोराइट नाम का जहर है जिससे फ्लोरोसिस बीमारी होती है इसलिए पेस्ट करना बंड करिए और इसलिए बंड करिए कि ये अमरी का पैसा नहीं जाना चलिए हमारा तो आप पूछेंगे फिर क्या करें नीम का दातुन करिए ठाना इस्टेशन के बाहर मिलता इस्ट में भी मिलता वेस्ट में भी मिलता और कुछ भी महना नहीं है पचास पैसे का है मैंने पूछा था तो पचास पैसे का एक नीम का दातुन आपके ठाना इस्ट वेस्ट दोनों इस्टेशन में मिलता वो खरीब लिया यह नीम का दातुन करिये या बबूल का दातुन करिये बेस्ट क्वालिटी है दोनों और नीम का दातुन करेंगे तो आपको पता चलेगा आप मीम का दातुन करते रही है कभी भी आपके सांस में से बद्बू नहीं आएगी और आप मीम का दातुन करते रही है कभी भी आपको ऐसा नहीं लगेगा कि मुँ जो है हमारा गंदा हो गया बहुत freshness रही नीम के पेड़ में ऐसी अदवुत छमता है कि वो 300 तरहे के तमाम दुर्गुणों को जो शरीर के अंदर पनप सकते हैं या वातावरों में पनपते हैं उनको कंट्रोल करने की छमता रखता है नीम ने जबरजस्त छमता है तो नीम का दातुन करिए उससे आपको जो सुरक्षा चक्र मिलेगा वो कॉलगेट से मिलने वाला नहीं कर दो तो सुरक्षा चक्र नीम के दातुन में है कॉलगेट में नहीं है इसलिए नीम का दातुन करिए बबूल का दातुन करिए और आप जब मीम का दातुन करेंगे तो आप उस दातुन को खरीदेंगे ठाणा इस्टेशन के बाहर बेचने वाले गरीब आदमी से जब आप उस गरीब आदमी का दातुन खरीद कर अपने घर में लाएंगे तो आपका पैसा उस गरीब आदमी के पास जाएगा जो अभी चला जाता है अमरीका कॉल्गेट खरी देंगे तो आपका पैसा अमरीका जाएगा हमारे दुश्मन के हाथ में जाएगा हीम का दातुन खरी देंगे तो आपका पैसा हमारे देश के उस गरीब आदमी के पास जाएगा और एक दिन मैंने हिसाब लगाया कि पूरे देश के लोग कॉल्गेट खरीदना बन करें क्लोजब खरीदना बन करें सिवाका, फॉरहंस, पैफ्रेंट सब खरीदना बन करें और नीम का दातुन खरीदें बबून का दातुन खरीदें वो दंत मंजन करें काला दंत मंजन आता है लाल दंत मंजन आता है धेर तरे के दंत मंजन इस तेश में बिखते हैं और कोई दंत मंजन अगर आपको अपने घर में बनाना हो बाहर का नहीं खरीदना हो तो सबसे आसान तरीका है किसी भी आयरवेट की दुकान पर जाईए त्रिफला चून खरीब लाईए हर बहेडा आगला से जो त्रिफला चून बनता है वो आप खरीब लाईए और उस चून में थोड़ा सा नमत मिलाईए बहुत अच्छा दंतमंजन बनता है और उससे दात साफ करना शुरू कर दीगे दंतमंजन से जब आप दात साफ करेंगे तो आपके शरीर की दो चीज़ें बहुत अच्छे तरीके से होगी एक तो जब आप उड़ी इस्तेमाल करते हैं दंतमंजन करने के लिए तो दातों की सफाई होती है उससे भी बड़ी बात मसूरों की मालिश होती है जो हम नहीं कर सकते टूथ ब्रश से कभी भी टूथ ब्रश से मसूरों की मालिश नहीं हो सकती और मसूरों की मालिश अगर नहीं होगी तो मसूरे आपके ठीक से काम नहीं करेंगे तो सबसे अच्छा काम कि आपके मसुर्य की मालिश होती है दूसरा उससे भी बड़ा काम ये है कि जब आप दंतमंजन करने के लिए दाइने हाथ की पहली उंगली इस्तेमाल करते है तो इसमें एक मेरिडियन पॉइंट होता है एक्यू प्रेशर का विग्यान बताता है कि दाइने हाथ की पहली उंगली में एक मेरिडियन पॉइंट है लार्ज इंटेस्टाइन का बड़ी आँट का तो जब आप इस उंगली को इस्तेमाल करते है तो आपकी बड़ी आँट की मालिश होती है large intestine के मालिश होती है अतना वेग्यानिक काम है उगली से दात साथ करना इसलिए हमारे देश के पूरखे हमारे पूरवज हजारों साल या तो दातिं करते थे या दंकमंजन करते थे उगली से कोई तूथ बरश नहीं करता था बेवकूश तो हम हैं जिन्होंने ओबली छोड़कर ब्रश करना शुरू कर दिया जितना जादा टूथ ब्रश करेंगे दांत आपके खराब होते चले जाएंगे दांतों के बीच कैविटी बनती चली जाएगी उनमें कीड़ा भी लग सकता है पचास तरे की दूसरी बीमारिया हो सकती है इसलिए कभी भी ब्रश मत करेंगे तब आपके मन में ये भी आ सकता है अगर आजी ब्रश नहीं करेंगे तो हमारे देश में कुछ लोगों को ऐसा लगता है कि दांतों में कभी खाते खाते कोई चीज जब फस जाती है तो वो बाहर कैसे निकलेगी अगर ब्रश नहीं करेंगे तो वो तो फस जाएगा दाथ में वो कीला भी बने तो आपको मैं ये पूछना चाहता हूँ कि जब भी आप कोई चीज खाते हैं और खाते खाते आपकी दाथ में फस जाती है तो बताईए क्या होता तब आपकी जो जीब होती है वो बार बार लगातार उसको निकालने की कोशिश करती है और जब तक वो निकलेगा नहीं तब तक आपकी जीब शांती से नहीं बैखेगी और जितनी देर वो फसा रहेगा आपको भयंकर टेंशन रहेगा और जैसे ही वो निकल जाएगा आप एकदम relax feeling करेगे इसका मतलब क्या है? इसका मतलब बहुत साफ है दातों में छिपे हुए अनकड़ों को बाहर निकालने का काम जीव खुद करती है तूथ ब्रश नहीं करता इसलिए ये गलत सेमी अपने मन से निकाल दीजिए कि टूथ ब्रश से ही हमारे दातों में छिपे हुए अनकड़ बाहर निकल सकते है ये टेलिविजन की बेवकूफी है, इडियोसिती है एड़टिस्मेंट के माध्यम से आपके दिमागों में घुसा दी गई है, घुसा दी गई है, बिटा दी गई है इसलिए आप ब्रश खरीगते हैं पेस्ट खरीगते हैं, उसको करने की कोई जरूरत नहीं और आप जानते हैं, सारी कमपनिया टेलिविजन पर जब विग्यापन देती हैं तो कहती है कि हमारा टूथ बेश इतना मुलायम, उसका टूथ ब्रश उससे भी ज़ादा मुलायम। केमपनिया आगे थिया। हमसे सबसे ज़ादा मुलायम हमारा है, कोई कहते हैं दभाने से भी डब जाता है, एसे पचास सरे के विग्यापन वो AAPCO दिकाते हैं और उसका एक ही कहना है कि हमारा टूट ब्रेश खरी दिया जो सबसे ज़्यादा मुलायम है। तो मैं आपको बता दू कि नीम के दातुन में जो मुलायम टूट ब्रेश बन सकता है वो दुनिया के किसी दूसरे प्लास्टिक टूट ब्रेश में नहीं बनेगा। आप थोड़ी देर नीम का दातुन चबाईए उसमें जो ब्रेश बनेगे वो इतने मुलायम होंगे कि किसी दी प्लास्टिक ब्रेश में नहीं बन सकते। तो प्रकरती द्वारा दीवेई जो चीज हमारे लिए इस रात में मौझूद है उसका इस्का इस्केमाल करीए तो देश का हर साल हम 70 करोण रुपया बचा सकते हैं। सिर्फ मैंने आपको कॉलगेट का उधारन दिया था। कॉलगेट अमरीका से आया 50,000 रुपय से इसने धंडा शुरू किया हमारे देश में। आज ये कमपनी 70 करोण रुपया कमाके ले जा रही है हमारी बेवकूफी का है जो हम दे रहे हैं। तो ये सब बंद करिए हम लोगे। तो आपके घरों में ये नहीं आएगा और दातून आएगा या मंजन आएगा दंक मंजन आएगा तो अमरीका जो पैसा जा रहा है वो जाना रुकेगा और ये अमरीका की पाबंदी का हमारी इजाब से सबसे अच्छा जवाब है। ऐसे ये तीसरा और आपसे निवेदन करना है कि आपके घर में एक अमरीकी साबून आता है उसका नाम है जॉनसन एंजॉनसन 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 खरीदना बन करिये प्रॉक्टर एंजॉनसन खरीदना बन करिये तो आप पूछेंगे तो क्या लक्स खरीद लाइब वाइ भी मत लीजे, वैक्सोना भी मत लीजे, लेरी भी मत लीजे, पियर्स भी मत लीजे, कैमे भी मत लीजे, पामोलिब भी मत लीजे, जॉंसन एंजॉंसन भी, कोई सावन ऐसा मत लीजे, ये सब परदेशी कमपनियों के हैं, और ये परदेशी कमपनियों के हैं उन्हों में कुछ भी क्वालिटी नहीं यह सब साबून बनते है कास्टिक सोडा से और कास्टिक सोडा शरीर की तुचा के लिए बहुत खराब माना जाता है कास्टिक सोडा के किसी भी साबूनसे आप नहाईए नहाने के 10 मिनट के बाद शरीर पर माथों से लाइन खीची सफेद रंगी लाइन खीची और सरदी के दिनों में जाड़े के दिनों में अगर आप साबून रगड़ कर नहाएं तो 10 मिनट के बाद आपका पूरा चेहरा सफेद सफेद हो जाए फिर हम क्या करते हैं कि पहले साबुन रगड़ते हैं चहरा सफेद बनाते हैं फिर कहीं से कोल्ड क्रीम खरीद कर लाते हैं और चहरे को ऐलेश बनाते हैं क्या बेवकूफी है कि पहले साबुन रगड़ो और चहरा बरबाद करो शरीर बरबाद करो फिर कहीं से कॉल प्रीम खरीद के लाओ और शरीर को ऐलेश बनाओ दोनों ही पैसा हिंदुस्तान से अमरीका जाएगा तो आप पूछेंगे राजे भाई फिर इसका इलाज क्या है इलाज बहुत अच्छा है और बहुत सस्ता है और सबके घर में हो सकता है ऐसा इलाज में आपको बताता है आप नहाईए चने के आटे में दूद की मलाई मिलाकर बेसन हम सब के घर में हैं दूद की मलाई भी हम सब के घर में तो बेसन में दूद की मलाई मलाईए और उसको पेस्ट बना लीजे और उसको शरीर पर लगाईए जैसे साबून लगाते हैं और हलके गरम पानी से नहा लीजिए घंडे पानी से भी नहा सकते हैं हलके गरम पानी से भी नहा सकते हैं आपका शरीर एकदम साफ हो जाएगा और आपकी तुचा में कभी भी रफनेस नहीं आएगा दूसरा तरीका एक और है कि चने के आटे में दूद भी मिला सकते हैं चने के आटे में दही भी मिला सकते हैं जैसी आपकी सुमिदा है दूद की मलाई मिलाईए, दूद भी मिलाईए, दही भी मिलाईए एक और तरीका मैं आपको बताता हूँ हर एक दुकान पर चले जाएए मुल्तानी मिट्टी मिल्ती आप ले आईए उसको और मुल्तानी मिट्टी को पानी में डाल दीजे पांचे गंटे के बाद वो एकदम मुलाइन हो जाती है और उस मुल्तानी मिट्टी को पेस्ट बनाके शरीर पर लगाईए जैसे साबून लगाते हैं और ना लीजे एक दम शरीर साफ हो जाए एक और तरीका आप इस्तेमाल कर सकते हैं मुलतानी मिट्टी लाइए, अरीठा का पाउडर लाइए, शीका का ये पाउडर लाइए और ये तीनों बरावर बरावर मात्रा में मिला लीजिए और इस पाउडर को नहाने से थोड़ी देर पहले पानी में डाल दीजिए उसका पेस्ट बनाईए, शरीर पर लगाईए, शाबून की तरह से ना लीजिए, एकदम शरीर साफ हो जाएगा और ये पाउडर आपके लिए बालों के शैम्पू का भी काम करेगा आपके बाल टूपने बंद हो जाएंगे अगर आप इससे बाल दोएंगे अपने तो केमिकल से जो शरीर के लिए बहुत नुकसान दायक है, बालों के लिए भी नुकसान दायक है तो जितने आप केमिकल शैम्पू इस्तेमाल करेंगे, सब आपके बाल तोड़ देंगे इसलिए बाल आपके कीम्ती हैं, क्यों उनको बर्बाद करना चाहते हैं, नहीं तो एक दिन गंजे हो जाएंगे, तो विक खरीद ना पुड़ेगा ने के लिए आप तो उससे अच्छा ये है, कि आप ऐसा तरीका इस्तेमाल करें, जिसके आपके बाल भी ना टूपे हमारे देश का पैसा भी देश के बाहर में जाए, आपको बेस्ट क्वालिटी भी मिले, औरीजनल चीज मिले, प्रकरती से मिले वाली सीबी चीज़े हैं, आप इस्तेमाल करिए, उन में जो क्वालिटी है वो किसी भी चीज में नहीं तो ये सारे तरीके हम अपनाएंगे, तो कितना प्रसा बचेगा इस देश का एक ही उधारन से मैं समझाता हूँ आपको जॉनसन एं जॉनसन एंपरी की कंपणी है, इसका धंदा चलता है हमारे देश में, इस कंपणी का सावन बिता है कीस रुपए का पचास ग्राम साथ रुपए का सौ ग्राम, छेसो रुपए का एक किलो ग्राम अब आप बताईए च्छे सो रुपई की एक किलोग्राम दूसरी कौन सी चीज में इती है इस देश गाय का घी खरी दिये देवर सो रुपई का एक किलोग्राम काजू की बर्फी खरी दिये धाई सो रुपई की एक किलोग्राम बादाम की बर्फी खरीगी ए 280 रुपई की एक किलो ग्राम, सब सस्ती है, सावन महणा है, गाय का घी सस्ता है, बादाम की बर्फी सस्ती है, काजी की बर्फी सस्ती है, और जित Wyatt बेसे अब 4 किलो गाय का घी खाएंगे, उतने पैसे में 1 किलो सावन आता है, Johnson & Johnson. अब आपकी मुश्किल ये है कि चार किलो गाय का घी खाएंगे तो शरीर को टाकत मिलेगी वो एक किलो साबुन तो का भी नहीं सकते तो उसका आप करेंगे क्या शरीर पर लगाएंगे पानी में बहाएंगे और हिंदुस्तान का सत्यानाश करें इसलिए मेरा आपसे निवेदन है कि ये सब साबुन बंद करिये बेसन आपके घर में है चने का आटा आपके घर में है दूद की मलाई आपके घर में है हल्दी का पाउडर आपके घर में है चंदन का पाउडर खरीद करते हैं मुल्तानी निखती है आहला है अभी ताय, शीका टाई है देर सारे तरीके हैं इस देश में नहाने के उन सब कात्रिस्तेमाल करिए असली स्वदेशी तरीके वोई है फिर भी आपको लगता है नहीं राजी भाई हमको तो साबून ही चाहिए तो कभी भी साबून खरीद ना हो तो खादी ग्राम उद्योग की दुकानों से खरीदिये वहाँ हमेशा स्वदेशी साबून मिलता उसका पैसा कभी देश के बाहर नहीं चाहिए और वो हमारे देश के स्थानी उठपादकों दुआरा बनाया गया साबून है तो मेरा माने तो प्राकर्टिक चीजों का इस्तेमाल करीए लेकिन अगर साबून की ही जरूरत है तो खादी ग्राम उद्योग का साबून करीदिये या ऐसे साबून करीदिये जो पूरी तरह से निरापद है और सुरक्षित है हर साल हम सैकलों हजारों करोर रुपया इस देश का बचा सकते है ऐसी मिराप से एक और मेजेदन है कि हमारे देश में बहुत तेजी के साथ नौजवानों में गिरावट आ रही है और एक अजीब सी चिंटा की बात इस देश के नौजवानों में जो दिखाई दे रही है वो ये कि आज के नौजवानों में संकल्प की बहुत कमी है संकल्प नहीं दिखाई देता है कमजोरी इतनी है शरीर की नहीं मन की कमजोरी शारीर कमजोरी कमजोरी हो सकता है यह गलत भी हो इस دेश की नौजवान पीनी ज्यादा तर फसी हुई है किसी ना किसी तरह की व्यसंग में या तो शारीजिक व्यसंग में या तो कोई मानसिक व्यसंग और शारी रिक्रसन क्या है मानक्षन का रहे हैं पान पराग खा रहे हैं गुटका खा रहे हैं बीनी पी रहे हैं सिग्रेट पी रहे हैं मिले तो तंबा कुखा रहे हैं मावा खा रहे हैं नहीं तो शराब ही पी रहे है एक बार एक व्याक्षान में मैं कह रहा था तो एक मुझे नहीं को अब मुझे यह बताइए किकल्स में विदेशी शराड नहीं प्यूनगा देशी पूंगा और ये मेरे साथ अबी चंडरुपुर में भुआ बरी सब्हामे केहने लगा कि बताइए विदेशी कुम सी प्यूनगा थे दोनों खतर ना के शराबी खतर ये एक बड़ी समस्या है हमारे समाज की और महात्मा गांदी अक्सर कहा करते थे कि व्यसन होता है वो आदमी के शरील की बरबादी तो करता ही है उसकी आत्मा का सत्यानाश भी करते है और आत्मा का सत्यानाश कैसे होता है कि कोई भी आदमी संकल्प हीन हो जाता है और संकल्प हिन आदमी जब हो जाता है तो ना तो राष्ट का काम कर पाता है ना देश का काम कर पाता है ना समाज का काम कर पाता है खुद अपना भी काम नहीं कर पाता है अपने परिवार का काम भी नहीं कर पाता तो मेरा इस सबहा में जो भी बैठे हुए लोग है वो नौजवान हो या बुजुर्ग उनसे मेरा निवेदन है कि जितनी जल्दी संब्भ हो इस व्यसंद से अपने आपको मुट करीए तो व्यसंद से आप जब अपने आपको बाहर मिकालेंगे तो आपको अपने संकल्प शक्ती का इस्तेमाल करना पढ़ेगा और ये संकल्प शक्ती बढ़ती तभी है जब आप इसका बार बार इस्तेमाल करें हमारे देश के सांग के दर्शन में एक सिध्धान्त है नेती-नेती का ना इती-ना इती मानि ये नहीं ये नहीं तो ये नेती-नेती का सिध्धान्त है आपको ये लग सकता है जिराजी भाई ये मिगेटिव प्रिंसिपल है नकारात्मत मैं इसको बहुत सकारात मत मानता हूँ कि जब ये नहीं कहता है आदमी ये नहीं ये नहीं ना कहना जब सीखता है आदमी तो मन में जो संकल्प तैदा होता है वो हाँ करने में नहीं होता है कभी तो व्यसन को ना कहिए तो पान पराग नहीं, गुटका नहीं, मानक चन नहीं, बीडी नहीं, सिगरेट नहीं, शराब नहीं, कुछ भी नहीं और आप अगर संकल्ब कर लेंगे तो दुनिया का कुछ भी चीज असंभव नहीं संकल्बान व्यक्ती एवरेस्ट की चोटी पर चल सकता है, तो शराब पीना नहीं चून सकता संकल्बान व्यक्ती दुनिया में क्या-क्या नहीं कर लेते, तो हम बीडी फिगरेट गुटका तंबा को नहीं चून सकते और एक दिन मैं हिसाब लगा रहा था, मैंने पिछली बार जब सरकार चलती थी यहां, चिदंबरन फाइनेंस मिनिस्टर था, उस समय एक सवाल पुछवाय था लोग सभा में, सवाल ये था, कि पूरे देश में कितना गुटका बिकता, मानक चन, पान पराग वगरा वगरा सब मिलाँ पूरे ओरे, झान, झाल पराग वगरा तो मुझे बहुती आश्यर हुआ, जब सरकार का जवाब आया, कि पूरे देश में एक साल में पांच हजार करोल का, तो मैंने उस दिन हिसाब लगाना शूरू कि yes और न इन में सब में इतना संकल पा जाए कि वो गुटका खाना बंद कर दें और कुछ सद्विद्धी उनमें पैदा हो जाए तो क्या फाइदा होगा राश्क का तो राश्क का कितना फाइदा हो सकता मैंने हिसाब लगाना शूरू किया तो एक साल अगर इस पेश के लोग गुटका ना खाए तो पांच हजार करोर रुपया बचेगा ये पांच हजार करोर रुपया इतना है कि हमारे देश में जानवर भी रोजन नहीं करते हम गुटका खा जाते हैं पांच हजार करोर का गुटका खाना बंद एक साल में ही, सिर्फ हिसाब बता रहा हूँ आपके तो एक साल का हम गुटका नहीं खाएंगे तो पांच हजार करोर बचेगा अब इसका हम करें इस पांच हजार करोर को M.S.C. में डाल दीजे National Saving Certificate ले लीजे तो पांच साल में दो गुना हो जाता है तो पांच हजार करोर का पांच साल में दस हजार करोर हो जाएगा दस साल में बीस हजार करोर हो जाएगा पंडरे साल में चालीस हजार करोर हो जाएगा बीस साल में असी हजार करोर हो जाएगा पच्चीस साल में एक लाख साथ हजार करोर हो जाएगा और 30 साल में 3,020,000 करोड हो जाएगा और 35 साल में 6,040,000 करोड हो जाएगा पता है किटना प्ईसा है यह दारग के उनकर जितना प्रदेशी कर्ज है वो सब चुकाया जासकता है अगर एक साल हम गुटकाखाना बनी कर दें सारा परदेशी कर्ज हम चुका सकते हैं तो जिस दिन से मुझको ये समझ में आया मैंने नौजवानों को कहना शुरू किया जे भाई ये बरबादी मत करो ये बरबादी तुमको बरबाद कर रही है देश को भी बरबाद कर रही है हमारे देश की वरवादी क्या हो रही है कि पैसा डूग रहा है फाल्टी के काम में अन्प्रॉडक्टिव है बेकार का है इससे ज़्यादा प्रॉडक्टिव डूखरे काम है जिनमें हम पैसा लगा सकते है और उससे भी महत्वपूर्ण है कि जब गुटका नहीं खाएगा कोई नौजवान बीडी सिगरेट नहीं पीएगा कोई नौजवान तो मनने जो संकल्प तैदा होता है वो महत्वपूर्ण है और वो संकल्प किसी भी आदमी को कहीं से कहीं पहुँचा सकता वालमी की जैसा व्यप्ती जो डकैति डालता था चोडी करता था संकल्प लिए तो रामाय्य निख्टा लिए दोस्वामी तुलसिदास जैसा बेवकूफ आदमी शादी के पहले ऐसी बेवकूफियां किया करता था एक बार संकल पलिया और रामचरिक मानस लखता दिया महात्मा गानभी ने एक दिन संकल पले लिया जब अफ्रीका के एक रेलवे स्केशन पर उनको विद्वे में से निकाल कर फेग दिया तो उस आदमी ने पूरी अंग्रेजी सामराजी को भिला दिया दुनिया में ऐसे एक हजार एक उधारण है कि आदमी जब छोटे से छोटा संकल कर लेता है तो दुनिया की बड़ी से बड़ी ताकत से टकराने की उसमें हमत पैदा होती है एक आदमी काफी है एक व्यक्ति का संकल पूरी दुनिया को बचा सकता है एक व्यक्ति का संकल पूरे राष्ट को कहीं से कहीं ले जा सकता है एक व्यक्ति का लिया हुआ संकल पूरे राष्ट की दुशा बदल देता है तो मेरा आपसे गट्टि का पिले दन है कि आप संकल पूलीजिए कि आपके जीवन में व्यसन नहीं आएगा और आप व्यसन से दूर रहेंगे तो आपका संकल पिस देश के इस समाज के इस राष्ट के काम में आने वाला है तो मेरा आपसे एक और निमेदन है और ये आप बीडी, सिगरेट, तंबाकू, गुटका, पानपराग, मावा, स्तरशराब, सब पीना छोड़े एक और खतरनाग वसन है, उसको भी छोड़े, उसका नाम है चाए और कॉफी रोज सबेरे इसबेरे हम पीते बिना सोचे समझे कि हम क्या पी रहे हैं और क्यों पी रहे हैं आपको मालूं नहीं है कि ये चाय और कॉफी दोनों ही चीज़ें हमारे पीने के लिए नहीं है हमारा देश बहुत गरम देश है एक साल में नौ महीने हमारे यां गर्मी पढ़ती है और साल में नौ महीने गर्मी जिस देश में पढ़ती हो उस देश में चाई काफी पीना बहुत बिवकुफी का काम है ये चाई काफी उन देशों के पीने की चीज़ है जहां बहुत सर्दी पढ़ती है और इतनी जादा सर्दी पढ़ती है कि साल में छे मही में बरफ जमी रहती है कभी भी सूरच के दर्शन नहीं होते काफी में कैसी नाम का चाहिए और ये दोनों जहर कैंसर करते हैं तो आप मत पीजे चाय काफी अपने मेहमान को भी मत पिलाईए क्योंकि अतिती देवता होता है तो देवताओं को जहर नहीं पिलाया करते करें तो आप पूछेंगे इससे फाइदा क्या होगा हमारे देश का हर साल साथ हजार करोन रुपया बचेगा कैसे बचेगा हम चाय पीते हैं ब्रुकबोन की लिप्तन की रेड लेवल की टी सिटी की आई टी सी की गौडफरे फिलिप्स की काफी पीते हैं विच्बू की या नैसल कंपनी हमारे या काफी बेच रही है जानते ही किस भाव में 120 रुपय की 100 ग्राम 1200 रुपय की 1 किलो ग्राम काफी जरा सोचिए 1200 रुपय किलो की काफी पी रहे हूं जिसको पीने की कोई जरूरत ने हैं तो ये सारा पैसा बचेगा साथ हजार करोन का और इस देश की अर्थ वस्था के काम आएगा तो आप फिर कहेंगे राजी बाई आदत इतनी बुरी पढ़ गई है चाए काफी की अगर एक दिन ना पियें तो सिर्मा दर्द होने लगता है शरीड में दर्द होने लगता है काम करने का मन नहीं करता तो जान लीजिए आप विसन के शिकार हो रहे क्योंकि शराब पीने वाले आदमी को रोज शराब चाहिए एक दिन शराब नहीं मिलेगी तो उसके भी सिर्मा दर्द होगा शरीड में दर्द होगा काम नहीं करेगा तो चाए काफी भी ऐसा ही विसन है तो इस विसन को छोड़िए तो छोड़ने का तरीका में आपको बता डालते हैं वो मैं डालिए पानी उबाल कर सीधे उतारिए कप में डालिए और उसको दीमे दीमे पीना चुरू कर दीजे जैसे चाय पीते हैं सिप करके ना काफी सिप करके पीते हैं तो उस सिप करके पीना एक संसकार बन गया है तो शरीर बार बार उसकी दिमांड करता है कि इसको अपनाओ इसको अपनाओ तो गरम पानी सिप करके पीना शुरू कर दीगे आपके चाय कॉफी की तलबी खतम हो जाएगा फाइदा क्या होगा गरम पानी पिएंगे आपको कभी भी अर्थराइटिस की तक्लीफ नहीं होगी जोडों की बीमारी होती है लो कभी नहीं होगी आप पीते रहिए गरम पानी पीते रहिए कभी भी आपको जॉंडिस नहीं होगा हेपिटाइटिस नहीं होगा पीलिया नहीं होगा गरम पानी पीते रहिए कभी भी आपको डाइविटीज नहीं होगा गरम पानी पीते रहिए कभी भी आपको कॉंस्किपेशन की तकलीफ नहीं होगी कब जियत नहीं होगी गरम पानी पीते रहिए कभी भी आपके शरीर पर मोटापा नहीं चड़ेगा चर्वी नहीं बढ़ेगी गरम पानी पीते रहिए आपके शरीर को कभी भी हर्कटेक की तक्लिफ नहीं आएगी गरम पानी के बहुत फाइदे हैं तो आप पीजिए अपने महमान को भी बिलाएगे तो साथ हजार करोर रुपया हम देश का बचाएंगे और इस देश की आर्थिक आजादी को जो चुनोती पैदा की गई है अमरीका और जापान जैसे देशों की तरफ से उसके लिए हम इस देश में एक बड़ा भीयान चलाएंगी और ऐसे धेर सारे उधारन हैं जो अगर मैं देता रहूँगा तो सारी रात निकल जाएगी लेकिन मैं सिर्फ आप से संख्षित में ये कहना चाहता हूँ कि ऐसे जितने परदेशी कमपनियों के सामाने हम सब खरीबना बंड करें तो हमारे देश का हर साल हम सब्तर हजार करोर रुपया बचा सकते हैं और एक साल में अगर हम हमारे देश का सब्तर हजार करोर रुपया बचाएंगी तो प्मयानते हूं ये पैसा कितना है भारब सरकार की एक साल की जो कुल आमंदनी है उसका ये आधा बैट था हमारे केंडर सरकार की एक साल की आमंदनी लगवग 1,53, 40,000 करोर के आसपास है टेक्स के कलेक्शन से जो रेवन्यू आता है सरकार को वो सरकार की आमंदनी कहलाता तो रेवन्यू कलेक्शन जो हमारे देश का टोटल रेवन्यू कलेक्शन है एक साल का वो लगबग एक लाग चालीस हजार करोर के आसपास है और ये एक लाग चालीस हजार करोर जो सरकार की आमंदनी है हम देश के लोग चाहें कि ये एक लाग चालीस हजार करोर दो लाग दस हजार करोर हो सकता है अगर हम परदेशी कंपनी का माल ना करीब है तो हर साल सत्तर हजार करोर रुपया बच सकता है और अगर हर साल सक्तर हजार करोल रुप्या बचे तो कभी भी हमारे देश को परदेशी करज लेने की जरूरत नहीं है और परदेशी करज लेने की जरूरत नहीं है तो परदेशी करजे के व्याज के दुश्चक्र में फसने की भी जरूरत नहीं है इतना बड़ा काम हम इस देश का कर सकते हैं और आपको मैं एक बहुत गंभी महतुपूर बात बताना चाहता हूँ आज के दुनिया के अर्थशास्त्र में एक बहुत महतुपूर बात कही जाती है कि किसी भी देश में पैसा जो कमाया जा रहा है नहीं किसी देश के लिए अगर आप गरेलों बचत कर रहे हैं तो आप इस देश को बहुत आगे ले जा सकते हैं तो मेरा आपसे दूसरा निवेदन है कि एक तो परदेशी कमपणियों का वहिश्कार करेए दूसरा हमारे देश की आर्थी किस्तिकी को मजबूत लगातार बनाना है अमरीका के प्रतिबंदों का अगर हमको जवाब देना है तो एक काम और करिए अपने जीवन में दो सिध्धांत अपना लीजिए अपरिग्रह और संयम की हमारे यहां ईशा वाश्य उपनिशद का एक श्लोक है जिसमें कहा गया है इशा वाश्यम इदम सर्बं यदकिंच जगत त्याम जगत तेन त्यक्तेन भुंजी था मावर्द है कस्य सिध्धनम इस पूरे श्लोक में जो सबसे महत्वी चीज मुझे लगती है वो तेन त्यक्तेन भुंजी था त्याग पूरवग भूग यह बहुत गहरी फिलोसफी है भारतिय संस्कृती की भूग करो लेकिन त्याग के साथ और यह त्याग पूरवग भूग की फिलोसफी को अगर एक शब्द में कहना हो तो अपरिग्र है और दूसरा कोई शब्द इसके लिए इस्तेमाल करना हो तो संयम तो अपरिग्र है और संयम आप अपने जीवन में लाईए और इस राश्ट को हम बहुत आगे ले जा सकते तो वो कैसे होगा हम हमारे जीवन में ऐसी बहुत सारी चीज़ें इस्तेमाल करते हैं जिनको हम ना भी इस्तेमाल करें तो हमारा जीवन चल सकता हमारे अपने जीवन में कंजम्शन का रेट हमने इतना जादा बढ़ा दिया भोग करना इतना जादा बढ़ा दिया इस्तेमाल करना इतना ज़्यादा बड़ा दिया है कि आने वाली संस्कृती के लिए फत्रा पैदा हो गया है सारी दुनिया में एक खास तरह की आर्थिक पद्धिती चलती है यॉरप के देशों में, अमरीका के देशों में जो आर्थिक पद्धिती चलती है उस आर्थिक पद्धिती में ये कहा जाता है कि जो जितना भोग करेगा, वो उतना ही विक्सित है हमारे याँ भारतिय संस्कृती में इसका ठीक उल्टा है जो जितना त्याग करेगा, वो उतना ही विक्सित है हमारे याँ भोगी लोगों की पूजा नहीं होती त्यागियों की पूजा होती है हम भगवान महावीर स्वामी की पूजा करते हैं कौन से महावीर स्वामी की करते हैं जो राजकुमार की तरह से महल में रहते थे या महल छोड़कर साधना की रास्ते पर गए त्याग की रास्ते पर गए कौन से महात्मा बुद्ध की पूजा करते हैं थुपी सूप पहनता था और 15,000 रुपए महीने की तंका कमाई करता था उस महात्मा गांदी की या जिसमें लंगोटी धारन की थी उस महात्मा गांदी की हमारे ही देश में एक ऐसी विशेष्टा है कि हम उनी को मानते हैं उनी को पूजते हैं जो जीवन में जितने बड़े प्यादी हैं भगवान राम को मर्यादा पुर्शोत्तम तब कहा गया जब उन्होंने महल छोड़ा और 14 वर्ष का बनवास हिला गली गली जंगल जंगल भटके तपीफ उठाई कस्ट शहे तब हम मानते हैं कि वो मर्यादा पुर्शोत्तम हुए माने भारतिय संस्क्ती की सबसे बड़ी विशेष्टा है त्याग और हमारे देश में माना भी यही जाता है कि त्यागने में जो आनंद है वो भूगने में कभी ने सुख अगर महसूस करना है तो वो आपको त्याग के लिए ही सात महसूस होता है दोग करते हैं तो दुख महसूस होता है उधारन के लिए सबेरे सबेरे आप जब उठते हैं और टॉइलेट में जाते हैं तो क्या करने के लिए जाते हैं त्याद करने के लिए तो भोग करने के लिए इस पर हसे बिना थोड़ी देर गंबीरता से सोची उधारन मैंने इसलिए ये चुना कि आपको तुरंत बैठेगा दिमात्मा नहीं तो नहीं कोई दूसरा उधारण भी चुन सकता था आपके दिमात्मा में बिठाना चाहते हूँ एक चूची दिबा कि हम सबेरे इसबेरे उठते हैं टॉयलेट में क्या करने के लिए जाते हैं और मान लीजिए आप इसका उल्टा सिध्धानत अपनाए के हम त्याग नहीं करेंगे भोग करेंगे माने संचे करेंगे और संचे करेंगे तो माने साथ दिल तक हम टॉयलेट में जाएंगे संचे करेंगे हाँ तो करके देखेंगे आप आप मरने की हालत में पहुच जाएंगे मतलब बहुत साफ है जीवन का हर सिधान तापको त्याज करना सिखाता है भोग करना नहीं सिखाता है और सुख आपको उसी में महसूश होता है और इसके विपरी पे एक दूसरा कोई उधारं उठा के देख लीजे कि जब कोई बहुत गरीब आदमी को आप अपनी जेवन से निकाल कर कुछ दान कर देतें तो आपकी आत्मा वो जो शांती मिलती है वो शांती आपको किसी दूसरे क्या में नहीं मिलने माई तो हमारे जीवन का भी सिध्धान्त है हमारी संस्कृती का भी सिद्धान्त है कि हम त्याग संस्कृती वाले देश हैं हम तेन त्यक्तेन भुंजीथा वाले देश हैं तो मैं आपसे आज यही निवेदन करने आया हूँ कि आज इस राश्ट के सामने जो बड़ा संकत ख़़ा हुआ है इस संकट को दूर करने का एक और रास्ता हमारे पास है हम हमारे जीवन में अपरिग्र है और सैयम के रास्ते पर चले माने जितनी चीजों में हमारा जीवन चल सकता है उतनी ही चीजें हम लें बाकी चीजें आने वाली प्यूनी के लिए छोड़े तो एक ऐसे विकास के रास्ते पर हम जाएंगे जिसमें देश परावलंडी नहीं होगा हमेशा स्वावलंडी होगा यौरप और अमरीका में इस के ठीक उल्टा सिध्धन अपनाया जाता है कि वहाँ भोग को जीवन का आधर्ष माना जाता है और उसी को विकास का आधर्ष माना जाता है हमारे अत्याग को जीवन का आधर्ष माना जाता है और उसी को विकास का आधर्ष मी माना जाता तो आज इस देश के विकास की दशा और दिशा अपरिग्रे और संयम के सिध्धान पर अगलारे दारे थुई तो कोई अमरीका क्या, अमरीका जैसे सौधेश हमारा कुछ नहीं विगाल सकते। जापान क्या, जापान जैसे हजार देश हमारा कुछ नहीं विगाल सकते। और अगर राश्र के जीवन ने ये बातें आनी चाहिए, तो हमारे समाज में ये बातें परिलक्षित होने ही चाहिए और समाज में अगर ये बातें परिलक्षित होंगी तो सरकारों को भी इन बातों पर नीती बनाने में सुविदा होगी और देश को आगे ले जाने में सुविदा होगी तो एक बाजू में मैंने आपसे एक छोटा सा सुझाओ दिया कि अपने जीवन में विदेशी कंपनियों का वहिशकार करिये दूसरे बाजू में मैं आपको एक छोटा सा और सुझाओ दे रहा हूँ लेने की हमको जरूरत ही नहीं पड़ेगी एक साल के अंदर दो लास करोड रुपई की घरेलू बचत होती है रिजर्बेंक ऑफ इंडिया के आखों के अनुसार हमारे देश का एक साल का जो जीडीपी है जो ग्रॉस डॉमेस्टिक प्राड़क्ट है जो सकल रास्टिय उत्पाद है उसमें करीब 8 लाक करोड का है हमारे देश का सकल रास्टिय उत्पाद है और इसका 24 तका 24 परसंट हम डॉमेस्टिक सेविंग्स करते हैं हर साथ तो 2 लाक करोड की हमारी घरेलू बचत है और यह जो 2 लाक करोड की घरेलू बचत इसमें अगर हम और एक लाख करोर जोड़ दे तो हर साल तीन लाख करोर रुपया हम राश्ट के इस तरपर खुद बचत के रूप में सरकार को दे सकते हैं और भारत सरकार को किसी के सामने कटोड़ा लेकर हाथ पहनाने की ज़रूरत दे हैं आज हमारे देश के कुछ अर्थशाक्ति अफा मानते हैं विदेशी पूजी की बहुत जरूरत है हमारे देश का जो कोर सेक्टर का डवलपमेंट है इंफराइस्ट्रक्चर का डवलपमेंट है वहां पे हमको बहुत जादा पूजी चाहिए तो दिल्ली में एक बार एक बड़ी कॉन्फरेंस में गया था जिसमें यही सब बाते हो रही थी मैंने एक अर्थशाक्ति में से पूछा कि एक सान में कितना रुप्या चाहिए हमको कोर सेक्टर के लिए तो नहीं का राजी भाई कम से कम 2,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 राष्ट का विकास बहुत तेजी से हो सकता है तो मेरा आपसे एक और निवेदन है कि आप अपने जीवन में अपरिग्रह और संयम के सिद्धान को अपनाईए उससे बचत बढ़ेगी इस तेश की और वो घरेलू बचत हमारे देश के राष्ट के विकास के काम में लग सकेग और ऐसी ही कुछ दूसरी तरह की बाते हैं और कहकर खतम करूँगा कि एक बाजी में इन अमरीकी कमपनियों का बहिशकार हमको इसलिए करना है कि अमरीका ने हमारे उपर चुनोंती लगाई है आर्थिपाबंदी की रूप में दूसरे बाजी में इन अमरीकी कमपनियों का इसलिए भी जरूरी है कि हमारे देश में अभी Research and Analysis Wing का एक बहुत बड़ा Officer है, Joint Director के पदपर है, मैं उसका नाम नहीं ले सकता क्योंकि ये जाहिर व्याक्यान है उसकी नौकरी पर चोटा सकती है उसने एक Report दी है भारत सरकार को बना के हमारे देश की खुफिया एजेंसी सबसे वड़ी खुफिया एजेंसी है CBI, उससे भी उपर है RAW Research and Analysis में तो Research and Analysis में के खुफिया विवाग का हमारे देश का एक Joint Director भारत सरकार को रिपोर्ट दे रहा है, गलती से वो रिपोर्ट लीख हुई और कुछ अख़वारों में चब दो उस रिपोर्ट में उसने क्या लिखा है उसने ये लिखा है कि अमरीकी कमपनिया भारत में सिर्फ व्यापार करने ही नहीं आ रही है इन अमरीकी कमपनियों के साथ सबसे ज़्यादा मात्रा में C.I.A. के एजेंट्स आ रहे हैं भारत ले और ये C.I.A. के एजेंट्स यो भारत में वेजे जा रहे हैं उनका मूल उद्देश क्या है तो ये मूल उद्देश अगर समझना हो तो आप समझिए जब बिल क्लिंटन दूसरी बार राश्रुपती बना तो उसने सैनेट के अंदर एक वक्तव दिया था विल क्लिंटन ने कहा था कि भारत अब हमारी हिट लिस्ट में नमबर एक पर है आप समझते इसका मतलब क्या उसने कहा था कि सोवियत संग को खतम कर देने के बाद अब भारत हमारी हिटलिस्ट में नमबर एक है और चीन हमारी हिटलिस्ट में नमबर दो है तो माने भारत को खलास करना है उसी तरह से जैसे इनों ने सोवियत संग को खलास किया था और ये अमरीका के राश्ट्रपती बिल क्लेंटन ने सैनेट में कहा इसलिए मैं इसको बहुत महतु कुम मनता हूँ एक पुराना राश्चुपती और था अमरीका का उसका नाम था रोनाल्ड रीगन रोनाल्ड रीगन जिस दिन रिटायर हुआ माने जिस दिन उसका टर्म पूरा हुआ था और वो गया था अपना समय पूरा करके तो उस दिन जो उसने आखरी भाषण दिया है सेनेट में उसकी भी नीती वही थी उसने भी कहा था कि सोवियत संग के खतम हो जाने के बाद अब हमारे लिए जो चुनवती है वो या तो भारत है या तो चीन है मने हम उनकी चुनवती पर है और इसलिए वो हमारे देश को खतम करने के लिए कोई भी नीती बनाईगी सोवियत संग को जिस तरह से उन्होंने खतम किया उसी तरह से भारत को खतम करने की योजना भी उन्होंने बनाई है सोवियत संग कैसे खतम हुआ था उसका किस्ता अगर आपको समझ में आ जाए तो भारत के खात्मे का किस्ता भी आपको समझ में आना शुम हो जाएगा सोवियत संग को अमरीका ने कैसे खतम किया बहुत दिनों के बाद अब सोवियत संग में ये पता चला है कि एक बार अमरीकी CIA का आदमी सोवियत संग का राष्टुपती बना उसका नाम था मिखाइल गौरवाचोब बहुत बार ऐसा होता है और किसी को घोश नहीं होता कि उनके देश में क्या हो रहा मिखाइल गौरवाचोब जब सोवियत संग का राष्टुपती बना तो किसी को इस बात का अंदाजा नहीं था कि ये अमरीकी एजेंट है लेकिन मिखायल गौरवाचोब राश्रपती बना और राश्रपती बनने के तुरंस बाद मिखायल गौरवाचोब ने क्या किया 1986 में मिखायल गॉर्वाचोग ने सोवियत संग में दो नीतियां चलाई एक डीपी का नाम था ग्लास नौस्ट और दूसरी थी पैरश्ट्रोयका ये दोनों रशियन भाषा के शब्द हैं ग्लास नौस्ट रशियन भाषा का शब्द है इसका मतलब होता है ग्लोबलाइजेशन और पैरश्ट्रोयका का मतलब होता है लिब्रलाइजेशन तो मिखायल गॉर्वाचोग सोवियत संग का राश्चुपती बना और उसमें दो नीतियां चलाई ग्लोबलाइजेशन और लिब्रलाइजेशन जागति करण उदारी करण क्या किया उसमें दर्वाजा खोल दिया अपने पूरे देश का और अमरीकी कमपनियों को बुलाना शुरू कर दिया तो सोवियत संग के बाजार में खुल कर अमरीकी कमपनियों को मौका दिया गर्वा चोबले और अमरीकी कमपनिया जब सोवियत संग के बाजार में पहुंची तो एक एक करके उन्होंने सोवियत संग की सारी कमपनियों को खरीदना शुरू कर दिया और अमरीका की कमपनियों ने जब सोवियत संग की कमपनियों को खरीदना शुरू किया तो एक दिन ऐसा भी आया कि सोवियत संग के जो बड़े बड़े पब्लिक सेक्टर थे वो भी बिखना शुरू हो गए और जब बड़े बड़े पब्लिक सेक्टर बिख गए प्राइवेट सेक्टर भी बिख गए और उनका क्या चलता था सिद्धान? अमरीकी कमपनियां सोवियत संग की कमपनियों को खरीदती थी उनने ताला डालती थी लोगों की छट्टी करती थी बेरोजगारी तो लाखों लोगों को बेरोजगार करती है तो पूरे के पूरे आर्थिक उत्पादन के तंथ पर अमरीकी कमपणियों ने कबजा करके सोवियत संग का सत्यानाश कर रही फिर उसके बाद सोवियत संग के किसानों को बरबाद किया अमरीका की एक कमपणिय उसका नाम है कारगिल इसमें क्या तमाशा किया अमरीका से गेहु लेकर कारगिल कमपनी सोवियत संग में बेचने के लिए गई और सोवियत संग जो गेहु का दाम होता था उससे बहुत सस्ते दाम पर इस कमपनी में गेहु बेचना शुरू कर दिया मिखाई गौरवाचोग ने क्या किया था globalization के नाम पर सोवियत संग में पहले जो anti-dumping law लगता था वो हटा दिया उसे तो सोवियत संग की company sorry, अमरीका की company बहुत सस्ते दाम पर सोवियत संग में गेहू बेचने लगी, चावल बेचने लगी, दूसरे सामन बेचने लगी तो एक बार सोवियत संग के किसानों को बहुत घाटा हुआ, गेहू की फसल करने ने, तो सोवियत संग के किसानों ने तेह किया कि अब हम गेहू पैदा ही नहीं करेंगे, क्योंकि अमरीका से बहुत सस्ता गेहू आता था तो जिस साल सोवियत संग के डबल रोटी के लिए लडाईयां होना शुरू हो गए युद्ध होना शुरू हो गए रोटी के लिए मार होनी शुरू हो गए तो जब रोटी के लडाईयां शुरू हुई उस देश में और एक ऐसा भी समय आया कि धाई धाई घंटे तीन तीन घंटे लाइन में लगना पड़ता था तब डबल रोटी का एक पैकेट मिलता था मासको जैसे शेहर में तो लोगों में गुस्टा पैदा हुआ और उससे हिंसा हुई और हिंसा बढ़कती गई बढ़कती गई बढ़कती गई और एक दिन अमरीका के राश्टा पती ने मिखाईल गौरवाचोग को एक कहा कि हम आपके देश में ये जो रोग मर रहे हैं रोटी के बिना भूग से मर रहे हैं इन लोगों के लिए हम फूड पैकेट्स गिराना चाहते हैं आप इसकी पर्मिशन दे दो तो सोवियत संग के मिखाईल गौरवाचोग ने पर्मिशन दे दी तो अमरीक आके जहाज आते थे वो फूड पैकेट्स गिराते थे तो इन जहाजों के पाइलेट ओफिसर्स को ये इंस्ट्रक्शन दिये हुए थे कि जहाँ कहीं एक हजार लोग खड़े हो वहाँ सिर्फ दस पैकेट्स गिराना हूँ ताकि कोई खा न सके उसको और आपस में लड़के एक दूसरे को मार दे कतम करते हैं तो फूड पैकेट्स के माध्यम से अमरी की लोगों ने अमरी की सेनाओं के पैलेट्स ओफीसर्स ने सोवियत संग में फूड रॉइट्स करा दिये और इतनी मारा मारी हुई इतनी घमासान मारा मारी हुई कि एक राश्व सत्रह टुकड़ों में खंड खंड बच गया एक जमाना था जब कभी सोवियत संग नाम का एक राश्व था आज दुनिया में ऐसा कनी राश्व नहीं है अभी सत्रह टुकड़े हो गए है और जिस दिन सोवियत संग के सत्रह टुकड़े हुए उसी के बाद मिखाईल गवरवाचोब अपना देश छोड़ कर भाग दिया और अमरीका में रहना शुरू कर दिया उसमें और आप जानते हैं आजकर मिखाईल गवरवाचोब अमरीका की एक कमपनी का चीफ एग्जोकुटिव आफीसर है और अब सोवियत संग के लोगों को पता चला है कि वो अमरीकी एजेंट था जिसको सोवियत संग का राश्टपती बनाया गया जिसके माध्यम से ग्लोबलाइजेशन कराया गया लिबरलाइजेशन कराया गया और पूरे देश का सत्यानाश कर दिया उसने और जब अमरीका में भाग कर चला गया मिखाईल गवरवाचोब तो अमरीकी सरकार ने उस मिखायल गौरवाचोब को नोबल पीस प्राइज दिलवाया शांती का सबसे बड़ा इनाम मिखायल गौरवाचोब को मिला क्यों? क्योंकि उसने अपने देश का सब्क्यानाश किया अमरीका के सुआर्थों की पूर्ती की मैं आपको कहना ये चाहता हूँ कि जो आदमी अमरीका के सुआर्थों की जितनी ज़्यादा पूर्ती करता है उसी आदमी को उतना बड़ा इनाम मिलता है तो मिखायल गौरवाचोब को इनाम मिला नोबल पीस प्राइज और आज विखायल गरवाचोग अमरीका में रहता है, सोवियत संग में नहीं रहता अब सोवियत संग के लोगों को पता चल रहा है कि वो अमरीकी एजेंट था जिसने उनके देश का सत्यानाश किया और इस कहानी के माध्यम से मैं आपको एक दूसरा उधारण और जोनना चाहता हूँ इसी कहानी में कि इसी अमरीका ने एक और देश बरबाद किया है, उसका नाम है इंडोनेशिया और उस इंडोनेशिया को अमरीका ने कैसे बरबाद किया है उसका भी किस्सा आप सुनेजी इंडोनेशिया में एक राश्ट्रपती होता था अब नहीं है सुहार्तो 1991 के साल में सुहार्तो ने वही किया जो मिखाईल गौरवाचोग ने 1986 में किया सुहार्तो ने भी अपने देश में ग्लोबलाइजेशन किया लिबरलाइजेशन किया उदारी करन किया जागतिक करन किया इंडोनेशिया का दरवाजा कोल दिया अमरीकी कमपनियों को बुला लिया और अमरीकी कमपनियों को लूट की खुली छूट दे लिया इंडोनेशिया का जो शेयर बजार है वो पूरी तरह से अमरीकी कमपनियों के कब्जे में चला जया अमरीका की एक कमपनी है स्टेली मॉर्गन और दूसरी कमपनी है मेरे लिंच इन सब ने जाके इंडोनेशिया के पूरे पूरे शेयर मार्केट को कंट्रोल कर लिया और एक तरह से वो शेयर मार्केट को उठाते गए उठाते गए उठाते गए इंडोनेशिया के लोगों ने ऐसा माना कि ये शेयर बजार उठ रहा है तो इंडोनेशिया की कोई बली बारी तरक्की हो रही है तो इंडोनेशिया के लोगों ने अपने खून पसीने की कमाई शेयर बजार में लगाना शुरू कर दिया और एक दिन इन कमपनियों को समझ में आया कि अब इंडोनेशिया के लोगों के पास कुछ भी पैसा नहीं है तो उन्होंने जितना पैसा लगाया था वो सब विड्रो कर लिया तो धरान से शेयर बजार इंडोनेशिया का जमी पे गिरा और जैसे ही इंडोनेशिया का शेयर बजार गिरा जकारता का शेयर बजार गिरा लाखों लाखों इन्वेस्टर्स वहां के बरबाद हो गए जिनका हजारों करूर रुपया डूब गया उश्यर बजार पे फिर वहां के कारखाने बंदोना शुरू हो गए मंदी आ गई बाजार में मंदी इतनी भयंकर आई कि व्यापारियों के सामने संकट पैदा हुआ फिर व्यापारियों के बाद वो संकट बरता बरता किसानों के सामने गया और किसानों के सामने इतना संकट पैदा हुआ कि उत्पादन खतम हो गया उत्पादन खतम हो गया तो वहां भी भुखमरी आ गई भुखमरी आ गई लाखों लाखों लोग बेरोजगार हो गए तो फिर लाखों लोगों को जब ये समझ में आया कि ये सब कुछ हुआ है ग्लोबलाइजेशन के कारण लिबरलाइजेशन के कारण तो अभी पिछले कुछ महीनों से इंडोनेशिया में आंदोनन चल रहा था जिस आंदोनन की मुख्यमान थी कि जिस राष्टपती में हमारे देश में ग्लोबलाइजेशन किया लिबरलाइजेशन किया हमारे देश का फत्यानाश किया अब उस राष्टपती को फासी की सजा मिलने चाहिए तो फासी की सजा तो नहीं मिली लेकिन सुहारतों को स्थीफा देना पड़ा और मैं आपको एक इसी के साथ दूसरी जानकार यह और देना चाता हूँ कि सुहारतों की सरकार में एक आदमी था जो वित्यमंत्री था 1991 के साल से आज वो आदमी इंडोनेशिया छोड़कर भाग गया है अमरीका में और अब इंडोनेशिया के लोगों को समझ में आ रहा है कि 1991 के साल में जिस आदमी को वित्यमंत्री बनाय गया था इंडोनेशिया में अभी सुहारतों का बेंक बैलेंस टेस्ट किया गया है 400 करोड डॉलर उसमें जमा है पूरे देश का सत्यानाश कर दिया उस प्रेसिडेंट के अमरीकी कमपनियों को लूट की खुली छूट दे दी ग्लोबलाइजेशन लिबरलाइजेशन के नाम पर सारे धंडे कतम कर दिये उसमें और आज उस इंडोनेशिया को बीच मजधार में छोड़कर सुहारतों किसी भी छण भाग सकता है और इंडोनेशिया में आग लगी हुई है कैसी आग लगी हुई है अभी हफ़ते भर पहले की ख़वर थी कि जकारता की एक दुकान में डबल रोटी के कुछ पैकेट रखे हुए थे सो नौजवान भूक से तड़प रहे थे तीन दिन से खाया नहीं था वो सो नौजवानों को पता चला कि दुकान में डबल रोटी के पैकेट थे बूस गए बाहर दूसरे सो नौजवान ख़ड़े हुए थे उनको पता चला कि अंदर वाले सब खा जाएंगे तो बाहर वाले लड़कों ने दुकान में भी आग लगा दी तो सो के सो लड़के उसी में जलकर मरते तो भूक के लिए इतनी जवरजस्त लड़ाई इस समय इंडोनेशिया में चल रही है और ये बिल्कुल आश्यर नहीं होगा आपको कि कन इंडोनेशिया भी ऐसे ही न तूट जाए जैसे सोवियत संग तूटा था तो ये अमरी की कमपनिया क्या सत्यानाश करती है किसी भी देश का उसका एक उधारन सोवियत संग दूसरा उधारन इंडोनेशिया और तीसरा उधारन है साउथ कोरिया दक्षुनी कोरिया एक जमाने में ये दक्षुनी कोरिया नाम का देश एशियन टाइगर कहलाता था और आज वो देश पूरी तरह से भिकारी हो गया है, बेंकरब्ट हो गया दक्षुनी कोरिया की सरकार ने भी वही गलती की, जो सोवियत संद ने की, जो इंडोनेशिया ने की उन्होंने भी गलोबलाइडेशन चलाया, लिबरलाइडेशन चलाया और गलोबलाइडेशन और लिबरलाइडेशन चलाके अमरीकी कमपनियों को दरवाजा खोल के बुला लिया اور अमरीकी कमपणियों نے पूरा का पूरा दक्षिणी कोरिया का बिजनस चोपट करा दिया सियोल का शेर मरकेट ऐसेगी गिराया अमरीकी कमपणियों ने जैसे इंडोनेशिया का गिराया और उसके बाद फिनिचियल क्राइसिस खड़ी होगई पूरे के पूरे साउथ कोरिया में और नतीजे उसके ये निकले है कि साउथ कोरिया की बड़ी बड़ी कमपनियां विकी कौरी के दाम में उनकी सबसे बड़ी कमपनिय हुंड़ी मोटर्स विकी बाजार में उसकी जो कीमत होनी चाहिए उसकी एक बटे तीन कीमत पर हुंड़ाई मोटर्स लूग गए अमरीकी कमपनियों उसको खरी दी पूरा का पूरा साउथ कोरिया वरबाद हो गया और वहां के राश्वती महोदे ने अब ये कहना शुरू किया है कि हमने तो किया था ग्लोबलाइजेशन हमने तो किया था लिप्रलाइजेशन लेकिन हो गया है री कॉलोनाइजेशन मने एक जमाने में दक्षुनी कोरिया अमरीका का गुलाम था आज फिर दक्षुनी कोरिया अमरीका का गुलाम हो गया तो अब वहां के नوجवानों ने आंदोलन चलाया है वहां के नوجवान कह रहे हैं Be Korean and by Korean इंडोनेशिया के नوجवान जो आंडोलन चला रहे हैं वो भी यही कह रहे हैं Be Indonesian and by Indonesian सोवियत संगना बोरिस यहलस्तिन नाम का प्रेसिडेंट खुदी आंडोलन चला रहा Be Russian and by Russian तो यह सारे के सारे उधारन में आपको इसलिये दे रहा हूँ कि इन सभी देशों की बरबादी हुई है अमरीकी कमपनियों के कारण क्योंकि अमरीकी कमपनिया गोसी Globalization हुआ, Liberalization हुआ और सत्याना शोग जया इन देशों का और मैं आम तुमें यही कहना चाहता हूँ कि हमारे देश में भी ऐसा हो रहा है 1991 के ताल से हमारे देश में भी Globalization चल रहा है Liberalization चल रहा है और हमारे देश में जिन लोगों ने ये Globalization चलाया जिन लोगों ने Liberalization चलाया उनमें दो सबसे महत्वपूर लोग डॉक्टर मन्महान सींग और पी चिदंबरम और दोनों को अमरीका में बेस्ट फाइनेंस मिनिस्टर का अबॉर्ड मिला माने मिखाइल गौरवाचोप को नोबल पीस प्राइस दिया गया क्योंकि उसने अपने देश की बरबादी की इंडोनेशिया की एक फाइनेंस मिनिस्टर को बेस्ट फाइनेंस मिनिस्टर का अबॉर्ड दिया गया क्योंकि उसने इंडोनेशिया भी बरबादी की हमारे देश की भी बरबादी करने वाले दो आदमियों को best finance minister का award निला और इन दोनों लोगों ने जो globalization चलाया जो liberalization चलाया उसका क्या सत्या नाच हुआ है हमारे देश में भी दरवाजा खोल कर परदेशी कमपनियों को लूट की खुली चूट मिली है हमारे देश में भी ये विदेशी कमपनियों को खुली चूट मिली है आने थी और विदेशी कमपनियों को जो भी सुविधाय दी गई है इस देश में वो सारी की सारी सुविधाय इस वदेशी लोगों से उपर परदेशी कमपनियों के माल पर टेक्स में कटोती हुई है परदेशी कमपोनियों के माल को भारत में बहुत आसानी के साथ घुजा दिया गया और परदेशी कमपोनियों के माल पर कितनी टेक्स में कटोती की गई है आपको मालूम है जिन सामानों पर 400 टका टेक्स लगता था, 400 टका कस्टम ड्यूटी लगती थी, अब उन सामानों पर सिर्फ 40 टका कस्टम ड्यूटी जिन सामानों पर साड़े 300 टका कस्टम ड्यूटी लगती थी अब उन सामानों पर सिर्फ 30 टका कस्टम ड्यूटी जिन सामानों पर 200 टका तक की कस्टम ड्यूटी लगती थी अब उन सामानों पर सिर्फ 20 टका कस्टम ड्यूटी और बहुत सारे ऐसे सामाने जिन पर 80-100 टका तक की कस्टम ड्यूटी लगती थी अब उन सामानों पर कुछ भी ड्यूटी ही नहीं लगती वो सब ड्यूटी फ्री हो गए तो परदेशी कमपनियों के सामान पर टेक्स में भयंकर कटो थी और बारतीय कमपनियों पर टेक्स जसकातस बारतीय कमपनियों को एकसाइस जूटी भी देनी है सेल्स टेक्स भी देना है, इंकम टेक्स भी देना है औक्ट्रो टेक्स भी देना है, टोरी टेक्स भी देना है, सर्विस टेक्स भी देना है कमाम तरह के डिपार्टमेंट का आपको बंधन जेलना है और परदेशी कमपणियों को टेक्स में लगातार कटोथी की जा रही है उसके नतीजे क्या निकल रहा है भारत में परदेशी माल बहुत सस्ता भिक रहा है और स्वदेशी माल बहुत महंगा हो गया और परदेशी माल जब बहुत सस्ता है और स्वदेशी माल महना है तो स्वदेशी कारखाने बंद होते चले जा रहे हैं परदेशी दंदे जादा बन रहा है इस देश कैसे कैसे हमारे स्वदेशी कारखाने बंद हुए है अभी मैंने आपको बता है मैं चंद्रपूर गया था वहाँ स्टील अथॉरिटी ओफ इंडिया लिमिटेट का एक कारखाना है जो बंदोने वाला उस कारखाने के अधिकारी मेरा व्याख्यान सुनने आये ते मैंने वही से पूछा कि आपकी क्या हालत है तो कहने लगे राजी भाई परदेशी स्टील आ रहा है हमारे देश में आठ हजार रुपए में एक तन और हम स्वधेशी स्टील बना रहे हैं तेरे हजार रुपए में एक तन स्वदेशी स्टील बहुत महंगा है परदेशी स्टील सस्ता आपके मन में प्रशन आएगा कि स्वदेशी स्टील इतना महंगा क्यों है परदेशी स्टील इतना सस्ता क्यों है परदेशी स्टील पर टेक्स में भेंकर कटोती की गई और स्वदेशी स्टील पर टेक्स में कोई कटोती नहीं तो स्वदेशी स्टील मेंगा परदेशी स्टील सस्ता तो स्टील बनाने वाले सारे कारखाने देरे देरे बंदोने के लिए तैया है यही हालत हमारे देश के कागज उद्योग की है पेपर इंडस्टी की बल्लारपुर में महाराज्ट की सबसे बड़ी पेपर मिल है बल्लारपुर पेपर इंडस्ट्री थापर ग्रुप की प्राइवेट सेक्टर की अभी साथ तका उत्पादन उनका पूरी तरह से डम पूरा है लिक नहीं रहा है बचाए और जब बल्लारपुर में गया था व्य चेपाद काजज बनाने वाले 40 मिल्स बंद हुए है पिछले एक वर्शक अंदर इसकी यह हालक हमारे देश की इलेक्रोनिक स्थे की इलेक्रोनिक इंडस्ट्री में क्या हुआ हुआ है प्रधेशीलेक्रोनिक्स सामान बेचने वाली तो आपको बताएगा कि यह तो बनना ही बन्द हो गया कभी एक जमाने में E.C. टेलिविजन नाम की पबलिक सेक्टर की बहुत बड़ी कमपनी थी जो अब बन्द हो चुकी टेलिविजन की दुकान पर जाकर पूछिए कि अप्ट्रोन नाम का टेलिविजन है तो वो कहेगा यह कमपनी ही बन्द हो गया उत्तर प्रदेश सरकार की यह बहुत बड़ी कमपनी थी जो अभी बन्द हो चुकी आप बादार मेजाईये में आपको चुनोती देता हूँ मेल ट्रोन टीवी खरीद के दिखा दिये हुए कहीं से यह महरास्ट सरकार की बहुत बड़ी कमपनी थी टेलिविजन बनाने वाली जो पूरी तरह से बन्द हो चुकी बादार मेजाईये आपको कहीं भी कोनार्क टेलिविजन नहीं मिलेगा यह करनाटेक सरकार की बहुत बड़ी कमपनी थी जो अभी बन्द हो चुकी बादार में जाईए आपको टेले रामा नाम का टेलिविजन नहीं मिलेगा ये तमिलाडू सरकार की बहुत बड़ी कमपनी थी जो बंदो चुकी ऐसी हमारे देश की छोटी बड़ी हजारों इलक्रोनिक्स की कमपनियां बंदो गए क्योंकि परदेशी इलक्रोनिक्स का सामान आया सस्ता किया गया उसको बादार में टेक्स में कटोटी करके और भारती इलक्रोनिक्स के सामान बहने होते गए कमपनियां बंदोती चली यही इस्थिए हमारे देश के केमिकल इंडस्टी की है ड्रग्स और फार्मसोटीकल इंडस्टी की बाहर से आने वाले केमिकल सब इतने सब्के हो गए है क्योंकि सरकार में टेक्स में कटोटी है उनकी तो रॉमिटीरियल जो आ रहा है बाहर से कच्चा माल आ रहा है उस पर उतनी ही कस्टम इंडस्टी है जितने पक्के माल पर है हमेशा से कच्चे माल पर कस्टम इंडस्टी कम रखी जाती है पक्के माल पर जादा रखी जाती है लेकिन अब कच्चे माल पर भी उतनी ही कस्टम इंडस्टी है जितनी पक्के माल पर है तो दीरे दीरे सारे के सारे केमिकल इंडस्पी के कारखाने बंदोते चले जा रहे ये हालत हमारे देश की पिछले 7 साल में क्या हुआ है लगबग 36 से जादा औद्यों की छेत्र हैं हमारे देश के जो बरबाद हुए है और दो लाख बासेट हजार कारखाने हमारे पूरी तरह से बंद हो गए ये दो लाख बासेट हजार कारखाने जो बंद हुए इनमे करोड़ों लोग काम करते थे जो बेरोजगार हो गए भारत सरकार उसको इस तरह से कहती है कि सन 1991 के साल में हमारे देश में गरीबों की संख्याती 32 करोड अब 1998 में गरीबों की संख्या हो गए ये 40 करोड मने 8 करोड गरीब पिछले 7 साल में और जादा पैदा हुए तो ये आठ करोड गरीब कहां से आए पहले ये लोग कहीं काम करते थे इनको कोई रोजगार था इनके पास कोई धंडा था अब इनके कारखाने बंदो गए इनके रोजगार खतम होगे इनके धंडे खतम होगे इसलिए इनके पास कुछ भी नहीं है काम करने की और आठ करोन लोग जब बेरोजगार हो जाते हैं किसी बाजार में और उनके खरीदने की शक्ती खतम हो जाती है च्छमता खतम हो जाती है पर्चेजिंग करशिटी खतम हो जाती है कभी बाजार में मंदी आती है और हमारे देश के बाजार में पिछले दो साल से जो मंदी चल रही है वैसी मंदी पिछले 40 साल में कभी नहीं आई और इस मंदी का भुगतान कौन कर रहा है या तो व्यापारी कर रहा है या तो उद्योगपती कर रहा है और आपको मानू में एक बार जब मंदी का दुश्चक्र पैदा होता तो बढ़ता ही चला जाता है, बढ़ता ही चला जाता है, बढ़ता ही चला जाता है, मान लीजे कोई एक कार खाना बंद हुआ, तो एक कार खाने के बंद होने के कारण उस कार खाने के लिए जोब बर्त कर हागते थे चोटे-चोटे कार खाने, वह सब बंड हो जाएंगे। उस कार खाने के ही सप्लाई करता था, कोई आदमी अपना माल तो वह सब खत्ब हो जाएगगा। इस तरह से हमारे देश का पूरा का पूरा small scale industry खत्म हो रहा है, medium scale industry की भी बर्बादी हो रही है, ये globalization में हो रहा है globalization और ये सारी नीतियां बनाई गई है मन्मोहंसिंग और चिदंबरम जैसे लोगों के दुआरा और आज उनका हमारे देश में सत्यानाश हमारी आँखों के सामने एक और भयंकर नुकसान हमारे देश को किया इन दोनों लोगों ने मन्मोहंसिंग जब वित्यमंतुरी बना तो उसमें हमारे देश के रुपए का अवमुलियन करना शुरू किया और डिवैल्यूएशन शुरू किया तो उसके पीछे तर्क क्या था उसका उसमें ये कहा कि हम भारत का निर्याद बढ़ना चाहते हैं एक्सपोर्ट औरियंटेड हम इस देश का डवलप्मेंट करना चाहते हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा मेरी आद कब होगा जब इस देश की मुद्रा का अवमुलियन करेंगे तो माल सस्ता हो जाएगा इसलिए ज़्यादा बिकेगा तो अवमुलियन करते गए कितना किया 1991 के साल में एक डॉलर में 18 रुपया होता था आज एक डॉलर में 40 रुपया है 120 टका अवमुलियन हो गया इसका नुकसान क्या हुआ 1991 के साल में जब हम अंतराश्पी बजार में 18 रुपय का माल बेचते थे तो हमको एक डॉलर मिलता था अब अंतराश्वी बजार में हमको 40 रुपए का माल बेचना पड़ता तब एक डॉलर मिलता माने 22 रुपए का माल हमारा खड़े न जा रहा है उसकी कोई कीमत हमको नहीं मिल रही दूसरा नुक्सान क्या हुआ कि पहले अंतराश्वी बजार में से हम लोग कोई सामन खरीद के लाते थे आयात करके लाते थे तो 18 रुपए का माल जब हम खरीद कर लाते थे अब वही माल हमको 40 रुपए का खरीदना पड़ता तो हमारे आयात के खर्चे बढ़ गए निर्यात की आमंदनी कम हुई निर्यात की आमंदनी कम आयात के खर्चे जब बढ़ जाते हैं तो व्यापार में घाटा पैदा होता है और इस साल भारत सरकार का व्यापार घाटा लगभग 20,000 करोन रुपए के आसपास होने वाला है अभी बजट आएगा एक जून को बजट आएगा तो आपको पता चलेगा कि इस साल का व्यापार घाटा पिछले 40 साल में सबसे ज़ादा है ये सब कुछ हुआ है हमारे देश में उन आर्थिक नीतियों के कारण जो चलाई गई है सनुनी सुच्यानवे से और इसका एक नुकसान और हुआ है कि जब जब व्यापार घाटा ज़ादा बढ़ता है हमारे देश में एक ऐसी परंपरा डाल दी है ये मन्मोंसी और चिदंबरम जैसे लोगों ने कि पहले मीतियां ऐसी बनाओ कि व्यापार घाटा पैदा हो फिर उसमें अपार घाटे की पूर्ती करने के लिए परदेशी कर्ज लेकिया 1947 में हम आदाद हुए थे हमारे देश के ऊपर एक भी परदेशी कर्ज नहीं था एक भी पैसे आज इस देश के ऊपर 140 अरब डॉलर का परदेशी कर्ज हो गया इसको अगर रुपए में हिसाब लगाएंगे तो एक अरब में 100 करोर होता है और एक डॉलर में 40 रुपया होता है लगबग तो 5,60,000 करोर रुपए का परदेशी कर्ज है हमारे देश और इसको हिसाब लगाएंगे तो हिंदुस्तान के एक-एक व्यक्ति के ऊपर लगबग 5,000 रुपए का परदेशी कर्ज है एक परिवार में अगर 5 सदस्य है तो लगबग 30,000 रुपए का परदेशी कर्जदार है हर एक परिवार तो आप पहेंगे राजी भाई हमने तो कभी लिया नहीं हमारे उपर कहां से चाला तो ये अदुबत कर्जा है जो आपने कभी लिया नहीं लेकिन चढ़ा है आपके सिर पर और इसका भुगतान भी आपको करना परता है इस परदेशी कर्जदे का जब ब्याद चुकाना परता है सरकार को तो उसका भुगतान आप करते हैं आप कैसे करते हैं आप सरकार को जो टेक्स देते हैं सरकार आपसे जो टेक्स बसूलती है उस टेक्स की बसूली का एक बला हिस्सा परदेशी करजे का ब्याद चुकाने में खर्चोता और इस साल आप जब बजट आएगा एक जून को तो आप एक ही चीज समझने की कोशिश करिए बजट में कि इस साल भारत सरकार का सबसे ज़्यादा पैसा कहां खर्चो रहा है हमारे देश के गरीब किसानों के ऊपर खर्चा नहीं होगा बेरोजगारों पर खर्चा नहीं होगा हमारे देश में जो लोग भूख से मर रहे हैं उनके ऊपर नहीं होगा पानी के लिए नहीं होगा भारत सरकार का सबसे ज़ादा पैसा खर्च होगा इस साल परदेशी करजे का ब्याच चुकाने में और लगबग अभी बजट नहीं आया लेकिन मैं अप्रॉक्सिमेशन आपको दे रहा हूँ लगबग इस साल भारत सरकार का 80,000 करोर रुपए परदेशी करजे का ब्याच चुकाने में चला जायाएगा ये ग्लोबलाइजेशन का दुश्परिनाव और ये 80,000 करोर रुपया कितना होगा ये भारत सरकार के पिछले साल की जो आमंदनी है टेक्स की उसका सत्तर ठका है पिछले साल टेक्स की आमंदनी बहुत कम हुई ये सरकार क्योंकि उतपादन कम हुआ है तो एकसाइस जूटी का कलेक्शन कम हुए क्योंकि उत्पादन कम हुआ है तो इंकम टेक्स भी कम कलेक्ट हुआ क्योंकि मंदी आई है बाजार में इसलिए सेल्स टेक्स भी कम कलेक्ट हुआ विक्री नहीं है बाजार में तो सेल्स टेक्स कहां से आएगा उत्पादन नहीं है तो एक्साइज यूपी कहां से आएगी इंकम नहीं है तो इंकम टैक्स कहां से आएगा तो सभी तरह के टैक्स में कमी आई है क्योंकि हमारे देश में मंदी चल रही है उत्पादन में कमी आई तो टेक्स में कमी आई है, सरकार की आमंदनी में कमी आई है तो पिछले साल की जो आमंदनी हुई है उसका 70 तका परदेशी करजे का ब्याद चुकाने में चला जाए और बचे हुए 30 टके में क्या होगा बचे हुए 30 टके में से लगबग 15 टका चला जाएगा बारत सरकार के केंडर सरकार की करमचारियों की तंखा देने पांचवे वेतनायों की रपट लागू हो गई और पांचवे वेतनायों की जो रपट लागू हुई है उसके अनुसार क्या होगा जिन सेक्रेटरीज को अब तक 10-12 हजार रुपई की तंखा मिलती थी अब उनको 40-45 अजार रुपई की तंखा बढ़ा है इतने भयंकर खर्चे बढ़ाए हैं सरकार और ये सरकारी अधिकारियों की कर्मचारियों की तंखाएं बढ़ी हैं सिर्फ इतना ही नहीं है अभी तो एक नया नोटिफिकेशन आ गया है हमारे देश के राष्टुपती महोदे की भी तंखा बढ़ गए कितनी बढ़ी है जानते हैं अब तक हमारे देश के राष्टुपती महोदे को 20,000 रुपई की बेसिक सेलरी मिलती थी परमंद अब वो मिलेगी 70,000 रुपई महीने बेसिक सेलरी मैं अब की बार दिल्ली गया था अपरेल के महीने में तो मैंने जॉइंट सेक्रेटरी से पूछा कि रास्टपती महोदे को 70 हजार रुपए तो बेसिक सेलरी मिलेगी अभी इस पर डी है कितना तो कहले लगा कम से कम साड़े 300 तका तो मैंने लगा टी है कितना है तो कहले लगा फिर अलग लग क्यों पूछ तो एक साथ पूछ लो फिर पूछो गए आचारे कितना तो मैंने का भाई एक साथ ही बता दे तो कहले लगा राजी भाई इतना समझ लीगी है कि अब राश्टपती महोदे को एक महीने में कम से कम तीन से साथे तीन लाग रुपए की तनका मिलेगी तो अब राश्टपती महोदे की तनका बढ़ी तो प्रधान मंतरी कैसे पीछे रह जाएंगे और प्रधान मंतरी की बढ़ेगी तो मुक्य मंतरी पीछे कैसे रह जाएंगे और मुक्ति मंत्रियों की बढ़ेगी तो मंत्री पीछे कैसे रह जाएंगे और मंत्रियों की बढ़ेगी तो MPs कैसे पीछे रह जाएंगे MLS कैसे पीछे रह जाएंगे तो सरकारी करमचारियों की तंका बढ़ गई है तो MPs, MLS, मंत्री, मुक्री मंत्रों की भी तनकाएं बढ़ेंगी है और दूसरी तरफ हमारे देश का किसान इस साल भूखे मर रहा है आपको मालूम है विधर्व में अभी 4-5 दिन पहले चार किसान परिवारों ने आत्म हत्या करनी, भूख से तंगा कर, गरीवी से तंगा कर विधर्व में अब तक साड़े 300 से जादा किसान हैं जो आत्म हत्या कर चुके है पिछले साल आंदर परिदेश में 100 किसान परिवारों ने आत्म हत्या की थी गरीवी और भूखमरी से तंगा कर इस साल किसानों के सामने आत्मत्या करने की नौबत क्यों आई है क्योंकि पिछले साथ-ाथ साल के ग्लोबलाइजेशन लिबरलाइजेशन का दुश्परिणाम ये हुआ है कि खेती के लिए जो इन्वेस्टमेंट होता था सरकारी केंडर के इस तर पर वो लगातार कम करते चले गए और परदेशी कमपनियों के लिए खुली छूब भी गए लिबरलाइजेशन ग्लोबलाइजेशन किसानों के लिए नहीं किया गया परदेशी कमपनियों के लिए किया तो लगातार खेती के उत्पादन में कमी आई और खेती के उत्पादन में इस ताल बयंकर कमी इसली अभी आई कि बे मौसम बारिश होई ओले पड़ गए बे मौसम की तो बे मौसम की बारिश और बे मौसम के ओले का दुश्परिणाम ये है कि बादार में जाईए आम है नहीं रत्मागिरी में जितना आम पैदा होता था उसका मुश्किल से 20 टका इस साल पैदा होने वाला बलसाग में जितना आम पैदा होता था घुजरात का उसका मुश्किल से 10-15 टका पैदा होने वाला तो खेती का उत्वादन बुरी तरह से गिरा है और किसानों की आमननी बुरी तरह से कम हुई है जिन किसानों ने करजा लेकर खेती की थी वो सारे किसान अब असहाए है इसलिए उनके सामने आत्मत्या करने के अलावा अब कोई दूसरा चारा नहीं है तो किसान आत्मत्या कर रहा है भूट से और हमारे राष्टपती महोदे को साड़े तीन से चारलाख रुपई की थंखा मिलेगी प्रतिमा कैसा देश है? कौन सी आजादी? क्या इसी आजादी के लिए हमने इस देश में कुर्बानिया दी है एक जमाने में दादा भाई नहरोजी ने एक चिप्ठी लिखी थी वो अख्वार में छपी थी 1890 की बात है दादा भाई नहरोजी लिख रहे थे अवसमें अंग्रेज सरकार का जो बजट बनता था उसके बारे में उन्होंने लिखा था कि अंग्रेजी सरकार कितनी अप्याचारी है कि अंग्रेजी सरकार का एक साल का जो बजट है उस बजट का दो तिहाई हिस्सा तो तंत्र पर खर्चोता है एक बटे तीन हिस्सा लोगों के उपर खर्चोता है अभी दादाबाई ग्रो जी की वोई बात मुझे फिर से याद आ रही है कि आदादी के 50 साल की अंदर फिर ऐसी ही नौवत पैदा हूगई है कि दो तीहाई हिस्सा तंत्र पे खर्चोगा एक त्यहाई हिस्सा लोग पर खर्चोगा तो लोग पीछे है तंत्र आगे है कैसा ल आर्थिक संकट पैदा हुआ था सोवियत संग में वैसा ही आर्थिक संकट हमारे देश में हैं तो इसलिए भी हमको बहुत जल्दी इन सब चीजों के बारे में सूचना चाहिए और क्या करना चाहिए मैंने आपको पहले ही कहा कि ये सारा का सारा तंत्र जो इस समय चल रहा है परदेशी कंपणियों के लिए नीतियां चल रहे हैं परदेशी कंपणियों के लिए इसलिए भी हमको अपनी पूरी ताकत लगा के इन परदेशी कंपणियों का बहिशकार करना एक कारण तो ये अमरीकी कमपनिया है दूसरा कारण हमारे रौ के आफिसर की रिपोर्ट के इनके साथ CIA के एजेंट भी आ रहे हैं और तीसरा कारण के हमारे देश में इन कमपनियों के लिए जो ग्लोबलाइजेशन लिब्रलाइजेशन चल रहा है उसका नुकसान हमारी देश की अर्थ व्यवस्ता को रहा है तो इसलिए हमको ये परदेशी का वहिशकार विदेशी कमपनियों का वहिशकार और स्वदेशी को स्विकार करने का नारा लगाना ही पड़ेगा और गाउं गाउं गली-गली ये आंदोलं चलाना ही पड़ेगा इसके अलावा अब कोई रास्ता है भी नहीं हमारे पास सारे रास्ते बंदों चुकों अब यही एक रास्ता बचा हुआ है तो इस रास्ते पर चलें तो शायद ये देश बचेगा तो चलने के लिए आप पूछेंगे क्या है अभी जो बरबादी आई है आर्ची क्रूप से उसमें से बाहर निकलने का रास्ता क्या है मैंने आपको बताया पहला रास्ता तो परदेशी कंपोनियों के बहिशकार का है जो आप उपने जीवन में अपनाएंगे एक रास्ता और है हम भारत सरकार को मजबूर करें कि वो इस ग्लोबलाइजेशन लिप्रलाइजेशन की नीखियों को बंद करें और रोकें और इसके लिए मैंने भारत सरकार को एक चिठी भेजी है एक ड्रास्त भेजा है जिसमें मैंने 40 सुझाओ दिये हैं और मेरे सुझाओ वहां पहुचे भी हैं उनकी चिठी भी आई है और उनके साथ डिसकेशन भी हो चुका है मंतरी महोदे से मैं मिला था उद्द्योग मंतरी से मेरी दिल्ली में मुलाका थू थी मैंने उसे कहा है कि अगर अर्थी जवस्था को बचाना चाहते हैं तो कुछ चीजें तद्कालिक रूप से आप करिए तो मैंने उनको क्या सुझाओ दिये हैं वो मैं आपसे कहकर खतम करूंगा आपके मन में यह आ सकता है कि इस अर्थी जवस्का को बचाने का रास्ता क्या हमने विशलेशन तो किया ठीक है यह बरबादी है लेकिन इसमें बाहर निकलने का रास्ता क्या तो सरकार को जो करना चाहिए सबसे पहला काम बाहर से आने वाले सामानों पर कस्टम ड्यूटी बढ़ानी चाहिए और जितनी ज़्यादा से ज़्यादा कस्टम ड्यूटी बढ़ा सके बाहर से आने वाले सामानों पर उतना ही हमारे उद्योगों को बचाने के लिए अच्छा होगा तो बाहर से आने वाले सामारों पर कस्टिम्जी बढ़ानी चाहिए और भारत के अंदर जो टेक्स लगे हुए हैं डॉमेस्टिक लेवल पर इन में कटोती होनी चाहिए एक्साइज में कटोती होनी चाहिए इंकम टेक्स में कटोती होनी चाहिए सेल्स टेक्स में कटोती होनी चाहिए आक्टर टेक्स में कटोती होनी चाहिए और सारे टोल टेक्स वगरा सभी टेक्स में कटोती तो अंदर जितने टेक्स लगे हैं देश में उन सब में कटोती और बाहर से आने वाले सामानों पर टेक्स जादा से जादा तो इससे क्या होगा मंदी कुछ दूर होगी मैंने एक दूसरा सुझाओ और दिया है कि जैसे किसानों के उपर लगान माफ किया जाता है जब उनके उपर बहुत संकट आता है वैसे ही हम इस देश में अगर चाहें तो दो-तीन साल के लिए या संबब वो तो पाँच साल के लिए इंकम टेक्स लेना बंद कर दे और भारत सरकार पाँच साल के लिए इंकम टेक्स डिपार्टमेंट बंद कर दे मेरा अपना बिल्कुल इस पश्ट मालना इससे क्या फाइदा होगा अगर 5 साल के लिए इस देश का Income Tax Department बंद हो जाए तो हमारे देश में दो चीज़ें हो सकती है पहली चीज़ ये कि Income Tax Department का एक साल का कलेक्शन कि उतना है हमारे देश के Income Tax Department का एक साल का कुल कलेक्शन मुश्किल से 25,000 करोल रुपया उस 25,000 करोल रुपय में से 15,000 करोल रुपया सरकारी कमपनियों का BHEL का है, CEL का है, Electronics Limited का है जितनी पब्लिक सेक्टर की कमपनियां उनका 15,000 करोल रुपया प्राइवेट कलेक्शन सिर्फ 10,000 करोल का और वो 10,000 करोल का प्राइवेट कलेक्शन करने के लिए Income Tax Department हर साल 3,000 करोल रुपय खरच कर देता तो सिर्फ 7,000 करोल का कलेक्शन आता तो मैंने सरकार को सुझाओ दिया है कि ये जो 7,000 करोल का कलेक्शन है इसको हम सबसिडी नहीं दे सकते कि और 7,000 करोल के Income Tax में हम मानली के सबसिडी दे दे तो क्या होगा तो होगा ये कि 7,000 करोल के कलेक्शन करने के लिए खुद सरकार कहती है कि हर साल हमारे देश में 1,5 से 2,000 करोल का Black Money जनरेट होता तो ये 1,5 से 2,000 करोल का जो काला धने अगर Income Tax Department बंद हो जाए तो ये सबका सब सफेद हो जाएगा माने 1,5 लाग करोल का Black Money वाइट बंद हो जाएगा और मैं मानता हूँ Money मनी होता है Black and White नहीं गुआ करता कभी भी ये Income Tax Department और इसके कारण कुछ Money Black है कुछ Money वाइट है ये Department बंद हुआ तो 1,5 लाग करोल का Black Money वाइट होगा और वो वाइट मनी होगा तो क्या होगा? मार्केट में आएगा सर्कुलेशन में आएगा अगर मान लीजिए आपके पास 1 करोर रुपया है किसी दूसरे के पास 1 करोर रुपया है तो आप करेंगे क्या एक करोल रुपय का चाटेंगे थोड़ी शेयद में गाती आप उस रुपय को कुछ न कुछ तरीके से बाजार में लाएंगे चाहे तो कार खाना चलाएंगे चाहे तो कोई धंडा करेंगे चाहे तो कोई रोजगार कुछ न कुछ आप करेंगे तो वो पैसा मार्केट में आएगा तो अभी महतुपूर यह है कि अगर साल वर के अंदर डिर दो लाक करोर का पैसा मार्केट में आ जाए तो हमारी मंदी तो हम दो-तीन साल के अंदर खतम कर लिए तो जब यह सुझाओ मैंने दिया था तो हमारी बंबई में कुछ MPs लोगों के साथ मीटिं होई थी तो उसमें से एक बाई ने का राजी बाई आपकी बात तो समझ में आ रहा है यह आईडिया भी बहुत ब्रीलियन्ट है लेकिन यह होगा कैसे मैंने का बहुत आसाने Income Tax Department को बंकरने का नोटिविकेशन कर दीजी तो उसने का मुश्किल यह है कि यह Income Tax Department के आफिसर्स का क्या होगा तो मैंने का उनके लिए भी काम है आमारे पास सबको हल दे देंगे और बेल की जोड़ी दे देंगे जाएं खेत में जोते क्योंकि उनको मालूम नहीं है कि कैपिकल फॉर्मेशन कैसे होता महनद कैसे की जाती और उन भाई को मैंने एक और दूसरी बात बताई कि अगर इंकम टेक्स रिपार्टमेंट बंद हुआ तो देडला करोन का ब्लेक मनी वाइट हो जाएगा मार्केट में सर्कुलेशन में आएगा मन भी दूर हो जाएगी उससे भी बड़ा एक काम और हो जाएगा कि हमारे देश में 32,000 चार्टेड एकाउंटेंट हैं जो टॉप ब्रेंड वाले हैं वो विचारे क्या कर रहे हैं इस इंकम टेक्स डिपार्टमेंट के कारण वो एक रुपया इस जेव से उस जेव में उस जेव से इस जेव में इसी कैल्कुलेशन में लगे हो 32,000 चार्टेड एकाउंटेंट है इस देश एक रुपया इस जेव से उस जेव में उस जेव से इस जेव में तो अगर इंकम टेक्स डिपार्टमेंटी बंद हो जाए तो ये 32,000 लोगों को हम इस राश्ट के किसी दूसरे काम में लगा सकते और जो ज़्यादा उतपादक काम दो सकते और ये 32,000 टॉप ब्रेन अगर इस देश्ट के विकास के काम में लग गया तो हिंदुस्तान को सोने की चड़िया हम बना सकते तो एक MP भाई ने और एक सवाल पूछ लिया थै राजी भाई अगर ये टेक्स में हमने कटोती की मान लीजिए इन डाइरेक्ट टेक्स भी कम कर दिये डाइरेक्ट टेक्स भी कम कर दिये मान लीजिए टेक्स में कटोती आ गई रेवन्यू कलेक्शन कम हुआ तो सरकार का कर्च कैसे चलेगा मैंने का इमानदारी की बात तो यह है को सरकार को अपने खर्चे कम करने चाहिए जब खेती आमन्धनी कम है व्यापारियों की आमन्धनी कम है उत्पाधन कम है तो सरकार को भी अपने खर्चे कम करने चुप पाफे ख़र्चे कम करे एक्सपेंडीचर है इसमें आपका टौती लाईए कमी करिए और दूसरा तरीका मैंने उनको और बताया कि आप इसकी बिल्कुल चिंता मत करिये मैंने तो उनको कहा था कि अगर आप में हम्मत हो तो पांच साल के लिए पूरी एकॉनमी को जीरो टैक्स बना दीजी पांच साल के लिए कोई टैक्स ही नहीं लिया जाए और आप देखिए हिंदुस्तान सोने की चुलिया बनता है कि नहीं बनता है तो उनको पांच साल के लिए जीरो टैक्स बना तो देंगे लेकिन खर्चा कैसे चलेगा सरकार का मैंने का उसका बहुत अच्छा तरीका है हमारे देश के गोटाले बाज नेताओं का हमारे देश के गोटाले बाज नेताओं 140 बिलियन डॉलर ये उतना ही पैसा है जितना हमारे उपर परदेशी करजा है तो उनकों नेका ये कैसे संभवा नेका बहुत आसान काम है कि ये गोटालों के माध्यम से जो पैसा देश के बाहर गया है इसको आप कानून बनाकर पारलिमेंट से ये गोशित करा दीजे कि ये राश्ट्री ये संपत्ती है और जैसे ही परदेशी बैंकों में पढ़ा हुआ पैसा राश्ट्री ये संपत्ती गोशित आप करेंगे वैसे ही परदेशी बैंकों में वो रह नहीं सकेगा क्योंकि Swiss bank के कानुन है कि वहाँ पर personal property रख सकते हैं वो सिर्फ personal property रखते हैं, private property रखते हैं तो जैसे हम उसको national property डेकलियर कराएंगे, राश्च्रिय संपत्ती गोछित कराएंगे वैसे ही वो सारा पैसा देश के अंदर आएगा और 140 सरफ डॉलर उतना है जितना भारत सरकार पाँच साल में टेक्स के माध्यम से एकठा करती है तो पाँच साल के लिए पूरी एकॉनमी को जीरो टेक्स बनाया जा सकता है तो कहला कि हाँ बात तो तुम्हारी सही है लेकिन होगा कैसे इसका करना भी बहुत आसान है कि आप एक बिल लाईये पार्लिमेंट में और दोशित कराईये कि ये फ्वारा पैसा रास्ट्री समपत्ति है और मैंने उनको कहा है कि जब आप पार्लिमेंट में ये बिल लाईने तो कोई माई का लालनेता इसका विरोध नहीं कर सकेगा सब का सब पैसा देश में आजाए तो फिर एक MP ने मुझसे ये भी पूछा था कि ऐसा कभी हुआ है दुनिया में तो मैंने उनका ताजा ताजा हुदारन अफ्रीका में एक देश है उसका नाम है जाइरे जाइरे देश का एक प्रेसीडेंट था उसका नाम था मोबुटू बहुत करब ताजिए सारा देश उट के पैसा विदेशी बैंक में जमा कर दिया अब मोबुटू की सत्ता पलटी अभी नई सरकार आई ये तीर महीना हुआ है जाइरे में सत्ता परिवर्दन हो गया तो अभी नई सरकार जो आई उसने क्या किया कि मोबुटू का जितना प आईसा मोबुटू का था वो सबका सब जाइरे सरकार को उन्होंने सौंग दिया तो अभी जाइरे एक ऐसा देश हो जो अपना सारा परदेशी कर्ज चुका देगा उस पैसे ऐसा एक बार और हुआ है ब्राजीन और ऐसा एक बार और हुआ है फिलिपिन्स में तो जाइरे कर सकता है ब्राजीन कर सकता है फिलिपिन्स कर सकता है तो भारत क्यों नहीं कर सकता है बस संकल्प शक्ती की जरूरत है और सारे देश की जनता को इस बात के लिए जागरत करने की ज़रूरत और ऐसे ही एक सुझाओ मैंने और भी आया भारत सरकार को कि अमरीकी संसद्ने अभी एक कानून पारित किया है उस कानून का नाम है बाए अमेरिकन एक्ट आप समझते हैं इसका मतला अमरीकी माल खरीदो इसके यह कानून बन गयाँ अम्रीका तो अम्रीका ने ये कानून तो पारिद किया है अम्री का में 50 सेर्ट सुलों में तो सभी राज्य सरकारों को कि कानून के बाद जिन्मेदारी दे दी गई है कि वह जितनी सरकारी खरीद करेंगे वह और सिर्फ अमरीकी कंपणियों से ही करेंगे कोई परदेशी कंपणि का माल अमरीका कि कोई राज्य सरकार अब नहीं करीदे जी कानून बना दिया तो मैंने भाजीं सरकार कोको सुझाओ दिया कि अगर अमेरिकट पार्लेमेंट में बाई अमेरिकन एक्ट बन सकता है तो हमारी संसद में बाई इंडियन एक्ट क्यों नहीं बन सकता बिल्कुल संबाव है यह और अगर अमरीका अपनी डॉमस्टिक इंदस्पीज को घरेली उद्योगों कोई रच्छा करने के लिए एक कानून बना सकता है तो हम भी हमारी संसत से बना सकते हैं और कोई हम को नहीं रोपने बादा ऐसे करकर के कुछ चाली से एक सुझाओ दिये हैं मुझे उमीद है कि उनमें से कुछ फुझाओ अगर ये लागू करेंगे तो इस साल बजट के बाद कुछ इस्तती बदलेगी और अगर नहीं किये तो हमारा देश इंडोनेशिया साउट कोडिया वाले रास्ते पर और दो कदम आगे चला जाएगा इसलिए मेरा आपसे निवेदन है कि भारत सरकार के ऊपर भी ये सतत दवाओ बने उसके लिए भी आपको ये सब बातें विचार के रूप में बहस के रूप में पूरे समाज में चलानी पड़ेंगी और इन सब बातों को सुत रूप में चलाने का एक ही तरीका है स्वदेशी और स्वदेशी की बात स्वदेशी का प्रचार स्वदेशी का अंदोर उसके माध्यम से ये सब बातें आप कह सकते हैं प्रचारित कर सकते हैं तो यही मैं आपसे कहने आया था और ये सब बातें हमारे समाज में जाएं इन पर बहस हो, विचार हो, चिंतन हो और ये सब चिंतन बहस विचार के बात कोई रास्ता निकले तो इस समाज को आजे भी हम ले जा सकते हैं क्योंकि हमारा समाज तो विचारशील समाज रहा है शास्त्रार्च करने वाला समाज रहा, बहस करने वाला समाज रहा इसलिए मेरा आपसे एक आखरी दिवे में नुमर है कि आपका दिमाच इन सब चीजों पर सोचे चिंतन करे, बहस करे इसके लिए एक छोटा सा काम करिए कि टेलिविजन का सुच आफ कर दीजे अपने अपने घर का टीवी बन कर दीजे क्योंकि जब से टीवी चल रहा है आपने चिंतन करना छोड़ दिया है इस टेलिविजन का सबसे ज़्यादा नुकसान अगर कोई हो रहा है समाज को तो हमारी विचार शीलता खतम हुई है बहस करने की शक्ति खतम हो गई है विश्येशन करने की शक्ति खतम हो गई है देश और समाज और राष्ट के बारे में सोचने की बाते हमने बहुत पीछे चोड़ दी है क्योंकि टेलिविजन ने फस गए और होता क्या है दिन बर मान लीजे हवारे मन में कोई विचार आता भी है कोई चिंतन हम करते भी है राष्ट के लिए देश के लिए और घंटे बर का चित्रहार देख लेते हैं तो सब साफ हो जाता है देमाग में से क्योंकि जब आप चित्रहार देख रहे हैं और आपको गीप सुनाया जा रहा है चोली के पीछे क्या है और चीज बढ़ी है मस्त मस्त तो आप राष्ट की बात सोचेंगे उस सब समाज की बात सोचेंगे कि देश की बात सोचेंगे इसलिए मेरा आप से बहुत विनम्र निवेदन है कि आज आपके चिंतन की आपके विचार की इस राष्ट को जरूरत है तो वो चिंतन और विचारा आप तब कर सकेंगे जब टेलिविजन देखना बंद करें तो मेरा आप से आखरी निवेदन है कि आप टीवी बंद करिए और टीवी इसलिए भी बंद करिए कि ये देखने लायक ने जिससे भी मैं पूछता हूँ कि भाई टीवी क्यों देखते हो हर वेक्ती एक ही जवाब देता राजी भाई मनोरेंजन करने की अब वो मनोरेंजन में क्या होता है गर के चोटे-चोटे बच्चे उनके साथ उनके मम्मी पपा उनके साथ उनके दादा दादी सब आँखें फाड़ फाड़ के चित्रहार देखते हैं जो देखने लायक ने और दादा दादी तीन-तीन प्यूणियां एक साथ बैठके साथ साथ साल के बुड़े चित्रहार देखते हैं पता नहीं क्या मजा आता है शरम नहीं आती किसी को ती आखो में कि क्या देख रहे उनके बच्चे भी देख रहे हैं वो भी देख रहे हैं इडियासिटी कितनी जबरजस्थ है उसका एक उधारन मैं आपको जूँ हर एक टेलेवीजन पर एक छोटा सा बच्चा कहता आए मैं कॉम्पलॉन बोई तो फिर एक छोटी सी बच्ची कहते आए मैं कॉम्पलॉन गर इसका माने क्या है मैं कॉम्पलॉन का बेटा हूँ और मैं कॉम्पलॉन की बेटी हूँ और कॉम्पलॉन क्या है तिन का डिब्बा अब आप बताईए तिन के डिबा के बेटा बेटी हो सकते हैं और अगर तिन के डिबा के बेटा बेटी हो रहे हैं तो ये आपके पुर्शत्त को सबसे बड़ी चुनूती है बेटा बेटी मम्मी पपा के हैं कि कॉंपलोन के फिर आप कैसे हैं आज कल के माबाप से मैं एक ही बात सुनता हूं राजी भाई हमारे बच्चे हमारी सुनते नहीं है हमारी मानते नहीं है वो सुनेंगे मानेंगे कैसे वो आपके हैं का वो तो कॉंप्रॉन के है इसलिए ये टीवी नहीं है इडियक बॉक्स पर इसकी इडियोसिटी का एक दूसरा उधारन टेलिविजन पे जहरात आता है लाइफ बोई है जहां तंदरुस्ती है वहाँ अभी अब बताईए कि तंदरुस्ती है अगर लाइफ बोई से आती है तो भोजन क्यों करते है आज की बाद सब भोजन करना बन करिये एक एक लाइफ बोई खरीद लीचे और दिन में दद्दस बार रगड़ी है सब की तंदरुस्ती बोई ऐसे ही इडियोसिटी दिखाते है टेलीविजन पे कहता है लाइफ बोई मेल में छुपे कीटानों को धो डालता है कभी टीवी नहीं कहता कि मेल में छुपे कीटानों को मार देता हमेशा कहता है दो डालता इसका मतलब जानते हैं जो कीटानों मेल में छुप गए हैं इनको धो पोंचके और तंदरुस्त बन नहीं लोगता तो मुझे लगता भाई लाइफ बोई लगाने से इतना अच्छा कोई खिलाडी बनता है तो पूरी की पूरी को दो तीन पैकेट लाइफ बोई के मिले होते तो दस बारे गोल्ड मेडल तो आई गाते हैं कि टीवी नहीं है इडियाट बॉक्स है क्या इडियोसिटी दिखाते हैं टेलिविजन पे एक जाहराता था फेरन लवनी क्या है गोरेपन की क्रीब अभी आप बताईए फेरन लवनी लगाने से सब गोरे हो जाते हैं तो दक्षों भारत वो तो कोई काला नहीं रहना चाहिए आप एक नहीं सौ फेरन लवनी लगाईए आप जैसे हैं वैसी रहने वाले हैं कोई फरक नहीं कोड़े ऐसे ही टेलिविजन की यूडियोसिटी है उस पे एक जाहरा आता है रौटो मैक एक पैन है क्या होता है उससे लिखते लिखते हाँ जरा बताईए कि ऐसा भी कोई पैन आता है जिससे लिखते ही लिखते सब हो जाए और आपके देश के बच्चे स्कूल पर पढ़ने के लिए जा रहा है कि लिखते लिखते सब करने के लिए जा रहा है इसलिए ये टीवी नहीं है इडियट बॉक्स है और इसकी इडियोसिटी का नमूना देखिए एक विग्यापन आता है कॉल गेट का उसमें क्या दिखाते हैं दो पती पत्मी साथ साथ चल रहा है थोड़ी देर के बाद पत्मी भूख हो लिखते है और अपनी सहली से कहती है कैसे कहूं उनकी सांस में बद्बू आता है तो उसकी सहली कहती है सांस में बद्बू चल मेरे साथ दोनों डॉक्टर के पास जाते हैं डॉक्टर साथ कहते हैं अरे कॉल गेट का सुरक्षा चक्र तो अपनाया नहीं सास में बद्बू तो आएगी तो उनके घर में कॉल गेट आजाता उनके मिस्टर जिनकी सास में बद्बू आती वो कॉल गेट रगलते कॉल गेट रगलने के बाद दिखाते हैं उनकी पत्वियों उनके नजदी का जाती और नीची एक लाइन लिखते हैं जानते हैं किhã नहीं यह दो पत्रDet कि अगर नहीं करेंगे तो दूर दूर रहेंगे कॉल जट करेंगे तभी नस्थी खाएंगे भी है back that कि बाठी संस्क्रोटी कहती है जिमत्री का रश्टा परज्पर प्रेंग परस पर विश्वास परस पर kurvaव प्र का होता ये इडियट बाक्स कहरा है कि कॉल गेक पेस्ट पे टिका हो और ये टेलिविजन की इडियосिती इतनी बढ़गे ही है अभी टेलिविजन पे एफ जायर हाता था चिकलेट्स की गोलियां तो चिकलेट्स की गोलियों का क्या विज्यापन आता है एक भाई आता है कोई नौजवान वो एक लड़की को चिकलेट्स की गोलियां देता लड़की उसके पीछे पीछे चंग देती मैं इस देश की लड़कियां इतनी सस्ती है कि चिकलेट्स की गोलिक और किसी के भी पीछे चंग दे इसलिए मैं आपसे कह रहा हूँ कि ये टेलिविजन नहीं है इडियट बॉक्स है और आप क्या करते हैं कि बार बार लगाता है ये इडियोसिटी देखते हैं बेवकुफी देखते हैं और आप फिर वही बेवकुफी करते हैं मादार बजाते हैं तो सामन करीद खिलाते हैं। इसलिए मैं आपसे मना कर रहा हूं कि ये टीवी बंद करीए। और ये टीवी इसलिए भी बंद कर दीजे कि बच्चों पर इसका बहुत बुरा आसर पढ़ रहा है। अभी वह पूना में था मेरा जाहिर व्याख्यान हुआ। एक डॉक्टर आया मेरे पास व्याख्यान के बाद उसने बताया राजी भाई पूना के मेंटल हॉस्पिटल में वो डॉक्टर नौकरी करता। उसने बताया कि एक बच्ची है बारे साल की जी हॉरर शो देखकर पागन हो गई। उसका इलाज चल रहा अभी पूना। अभी चanडरपुर पर यदम में गया था तो मेरे जाहिर व्याख्यान के बाद एक बहुती गरीब मजबूर आया, रोता हुआ, relax and आया कहने लéगा, राजीब भाई, मेरे घर का तो सत्या नाश हुआ, मैंने क्या हुआ तेरे अगर में। तो कहने लगा मैं बहुत गरीब मजदूर हूँ मेरे पास बिल्कुर पैसा नहीं लेकिन मेरा एक 11 साल का बेटा वो रोज मुझको कहता था कि टीवी लाओ टीवी लाओ टीवी लाओ मेरे पास पैसा नहीं था मैंने बेंग से करजा लेकर टीवी खरीद दिया और टीवी खरी उसके दोनों पैरकूट गए उसको हस्पिटल में भरती कर आया डॉक्टरों ने एक्जामिन किया उसके बाद उसको पैरलेसिस कार्टेक आया उसकी दोनों ठांगों बेकार हो गए हमेशा तो गरीब मजदूर कह रहा था कि राजी भाई मेरे पास तो कुछ भी नहीं है यही 11 साल का बेटा मेरी संपत्ति थी चला गया मेरे हाथ से अब क्या करें है टेलेविजन का क्या अफर होता है बच्चों पर यह एहंदाबाद शहर की गुर्गटना में आपको बता रहा हूं एक साथ साल की बच्ची ने अपने डिर साल के भाई को वाशिंग मशीन में डाल दि से खून ही खून और बच्चा मर गया अब वो साथ साल की बच्ची का कसूर क्या क्योंकि रोज तो टीवी पर यहीं देखती थी मेरे लहबाद शहर के बाज़ू में लखनव एक शहर है वहाँ क्या हुआ पिछले साल एक साड़े चार साल का बच्चा था वो क्या करता था टेलिवीजन पे विग्यापन देखता था धमसपका एक विग्यापन आता था उसमें एक नौजवान पैर में रस्सी बांद के उ और अमरीका में भी यही हालत है हमारे यहां ऐसा ऐसा नहीं अमरीका में भी यही हालत है अमरीका में अभी दो बच्चों ने प्राइमरी स्कूल के दो बच्चों ने अपनी क्लास के पांच बच्चों का मरडर कर दिया राइफल्स एक बच्चे की उमर 11 साल दूसरे की उमर पूर्ट साथ, और उन दोनों बच्चों को फुलिस पकड़के ले गई, फुलिस ने उनसे पूछा कि तुम ने ये क्यों किया, क्योंकि 14 साल से कमूमनों के बच्चों को अमरीका में सजा नहीं दी जा सकती, तो फुलिस ने पूछ था जो ने कहा कि हम 15 दिन से एक सीरियल दे टेकसोस के एक सबर में गोलियां चलाते हुए बजार में से निकल गए 34 लोगों को मारते हैं पुलिस ने उनको पकड़ा उन नौजवानों से पूछा गया तो उन्होंने का कि हमने एक फिल्म देखी टेलिवीजन पे उसमें इसी तरह से गोलियां चलाई गई थी तो हमने चल चैनल बंद होंगे लेकिन दुर्बाद ये मेरे देश का है कि जो कुछ वहां बंद हुथा हो भारत में चलू हुए इस्टार थी वी बंद हुआ, यॉप में यहां चलू हो गया CNN बंद हुआ यॉउरप में बहिंशकार हुआ, वो यहां चलू हो गया जी और इस तरह के बेवकूफी के सीरियल कोई में वहाँ चलते वो यहाँ चालू है बोल्ड और ब्यूटिफुल नामका टीवी सीरियल पूरे यौरत में बैन है सिर्फ बृतेन को छोड़कर बाकी दुनिया के किसी की देश में नहीं चलता फ्रांस की सरकार में सबसे पहले बैन किया था बोल्ड और बूटिफुल लेकिन हमारे देश में ब्रवन में से चलता ऐसे तमाँ उल्टे सीधे टीवी सीरियल आपके बच्चे देख रहे हैं जिसका बहुत बुरा सर उन बच्चों के मन पर पलगा है और आप जानते हैं बच्चे बहुत बुले होते हैं जो देखते हैं वही करते हैं अपने जीवन में जो सुनते हैं वही करते हैं अपने जीवन में तो हमारे देश के बच्चे क्या सुन रहे हैं, क्या देख रहे हैं, इस देश के बच्चों को देखना चाहिए, सुनना चाहिए, गाना चाहिए, मेरा रंग दे बसंती चोला, और ये गा रहे हैं चोली के पीछे क्या, कितनी गिरावट आई है संस्कृति में इस टैली विजन से उसका यह नमोना इसलिए मेरा आप से निवेदन है कि जितनी जल्दी संबब हो यह TV चैनल बंद करिए और इसलिए भी बंद करिए कि बहुत सारे TV चैनल अमरीका के है Star TV अमरीका का है, ESPN अमरीका का है, CNN अमरीका का है और ये सारे के सारे TV चैनल जब चलते हैं हमारे घर में तो इन TV चैनलों का पैसा हिंदुस्तान से बाहर जाता है एक साल में Zee Cinema, Star Movies और ESPN इन तीन चैनलों का सवाँ 200 करों रुपया भारत से चला जाता है तो पैसा भी हमारा जा रहा है, बरबादी आ रही है हमारी और देश के बच्चों के संसकार भी खराब हो रहा है तो ये संसकार खराब हो गए और बच्चों का चरित्र बरबाद हुआ तो आने वाली नौजवान पूड़ी को क्या नसीहत देंगे इसलिए मेरा आपसे ये आखरी निमेदन है कि इस देश की नौजवान पूड़ी बचे और इसके संसकार बचे भारतिये संसकर्ती बचे इसके लिए जितनी जल्दी हो अपने घर का टीवी बंड कर दीजे आप पूछेंगे फिर क्या करें मनुरंजन के ये बच्चों को अच्छी अच्छी किताबे पढ़ने को दीजिए साहित की पढ़ाई करिए और आप करेंगे बच्चों को संगीत की सिख्षा दीजिए और आप खुछ सीखिए कला की सिख्षा दीजिए और सिखाईए साहित संगीत कला इन तीन चीजों में जो बच्चों को सिक्षा मिलेगी और मनोरंजन होगा वो किसी भी दूसरे चीज में नहीं है तो मेरा आपसे ये आखरी लेधन है कि घर से टी-वी निकालिए साहित ते संधीत कला के मार्धिम से बच्चों में परिशकार डालिए संसकार डालिए हमारे देश के छोटे उद्योग जो बनाते हैं, वो सामान करीदिये, तो इस देश की अर्थविवस्था को बचा सकते हैं, स्वदेशी ला सकते हैं, तो अर्थविवस्था बचेगी, टैली दिदन बंद होगा, केवल कनेक्षन का बैश्कार होगा, तो संस्कृती बचेगी और इसी सब काम के लिए आपसे कुछ दान मांगने आया वोट मांगने आया नहीं कभी आऊँगा नहीं किसी पार्टी से कोई रिष्टा नहीं ना आपसे नोट मांगने आया आपसे वोट नहीं चाहिए आपसे नोट नहीं चाहिए आपके पूछेंगे क्या चाहिए हमको मुझे आपसे क्या चाहिए आपका एक तो संकल्ब चाहिए जो आप अपने जीवन में धारं करेंगे स्वदेशी का और दूसरा आपसे समयदान चाहिए एक दिन में आपके पास 24 गंते का समय है इसमें से 23 गंते आप अपने लिए रखिए एक गंते का समयदान करें तो एक गंते में आप क्या करेंगे जो कुछ मैंने आपसे कहा यही बात आप रोज कम से कम दो तीन पाँच लोगों को कहीए कम से कम और रोज अगर एक व्यक्ति को भी आप ये बात कहें तो साल में 365 परिवारों तक ये संदेश पहुचेगा और जो भी व्यक्ति यहां है अगर एक एक व्यक्ति साल में 365 परिवारों तक ये संदेश पहुचाएगा तो एक बहुत बड़ी क्रांती इस देश में हो जाएगी तो घरगर गाउं गाउं गली गली इस विचार का प्रचार करना है और घरगर गाउं गाउं गली गली इस विचार के प्रचार के लिए आपका संकल्प चाहिए, आपका समयदान चाहिए इस काम में जो भी लोग समयदान देना चाहते हो जिनको भी लगता हो कि राजी भाई हम इस काम में लग सकते हैं कुछ कर सकते हैं वो अपना नाम पता वहां एक स्टॉल लगा हुआ है जिस पर कुछ पुस्तके और कैसिट मिल रही है वो आप दे कर जाईएगा आपका नाम पता हमारे पास रहेगा हम सारे देश में इस आंदोलन को चला रहे हैं और इसके माध्यम से एक बड़ा संगठन बना रहे हैं क्योंकि बिना संगठन के कोई भी बड़ा काम लंबे समय तक इस देश में नहीं किया जा सकता अगर आप दे सकें तो आपका बहुत-बहुत शुक्रिया बहुत-बहुत भनेवाद बहुत-बहुत आवाद